हेलो दोस्तों चलिए तो हम लोग बात कर रहे हैं लूसेंट सामान लियान के बारे में इससे पहले हम लोग भारती सम्मिधान देखें इससे पहले आपको बता दें कि हम लोग इतियास देख चुके उसमें भारत का इतियास देख चुके विस्व का इतियास देख चुके भार भारतिय सम्मिधान के बारे को सम्मिधान को देखते हैं ठीक है भारतिय सम्मिधान के विकास का संचिप्त इतिहास जानते हैं सबसे पहले सत्रे सो संताओन की पिलासी की लडाई और सत्रे सो चौहँशट के वकसर की युद्ध को अंग्रेजों द्वारा जीत लिये जाने के बाद बंगाल पर इस्ट इंडिया कंपनी ने अपना सासन का सिकंजा कसा इसी सातन को अपने अनकूल बनाए रखने के लिए अंग्रेजों ने समय समय पर कई एक वारित किये जो भारतिय सम्मिधान के विकास की सीडियां बनी तो यहां दो बात ने याद रखी है पिलासी की लड अब बात करते हैं हम लोग 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के बारे में इस एक्ट के अंतर के कलकत्ता प्रेसीडेंट में प्रेसीडेंसी में एक ऐसी सरकार इस्तावित की गई जिसमें गवर्नर जनर और उसकी परिशत के चार दस्तित जो अपनी सत्ता के उप्योग सेग कंपनी के सासर पर संसदी ये नियंतर इस्थापित किया गया 1773 इस वीका रेगुलेटिंग एक्ट में कंपनी के सासर पर संसदी ये नियंतर इस्थापित किया गया बंगाल के गवर्नर को तीन प्रेसीडेंसियों का गवर्नर जनरल नियुक्त किया गया कलकत्ता में एक सुप्रीम कोट की स्थापना की गई याद रखना है तीन बाते में इसमें मुख कंपनी के सासन पर संसदीय नेंतर निस्थापित किया गया बंगाल के गवर्नर को तीन प्रेसिडेंसियों का गवर्नर जनरल निक्त किया गया और कलकत्ता में ये सुप्रीम कोट की स्थाफना की गई फिर आता है 1784 का फीट्स इंडिया एक्ट इस एक्ट के द्वारा दोहरे विशासन का प्यारम हुआ कोट और डारेक्टर्स व्यापारिक मामलों के लिए और बोर्ड और कंट्रोलर राजनेतिक मामलों के लिए इस एक्ट द्वारा दोहरे विशासन का प्यारम हुआ जिसमें कोट और डारेक्टर्स व्यापारिक मामलों के लिए बनाएगे बोर्ड और कंट्रोलर इस राजनेतिक मामलों के लिए राया 1793 का चार्टर एक्ट इसके द्वारा नेंतर गोर्ड के सदस्वों तथा करमचारियों के बेतनादी को भारतिय राजस्य से देने की विवस्ता की गई फिर आया 1813 का इसवी का चार्टर एद्नियम इसके द्वारा कंपनी के अधिकार छित को 20 वरक्षों के लिए बढ़ा दिया गया कम्पनी के भारत के साथ व्यापार कने के एक अधिकार को चिन लिया गया किंदू से चीन के साथ व्यापार और पुर्वी देश्तों के साथ चाए के व्यापार के सम्मद में 20 वरक्षों विप राप्त रहा कुछ सीमा के अधीन सभी ब्रेटिश नागी रुखों के लिए भारत के व्यापार खोल दिया गया तो इसमें याद रखे हैं 1823 HB के चार्टर अधनियम के द्वारा तीन वाते में कंपनी के अधिकारपत को 20 वर्सों के लिए बढ़ा दिया है कंपनी के भारत के व्यापार साथ व्यापार करने के अधिकार को छिल लिया गया किन्तु से चीन के साथ याद रखे चीन 1813 है चीन के साथ व्यापार एवन पूर भी देशों के साथ चाय के व्यापार के सुम्द में 20 वरकुर्सों के लिए एक अधिकार राफ्त रहा, बाकी में छिल लिए गया दिया, कुछ सीमाओ के दिया, सभी बेटेश नागरेखों के लिए भारत के साथ व्यापार खुल दिया, फिराया 1833 इसभी का चार्टर अधिलिया, इसमें इसे छोड़ दिया गया, तो 1833 के चार्टर अधिनीव में इसे भी खतम कर दिया गया, इसके दोरा कंपिनी का व्यापार के अधिकार उनता समात हो गया, अब कंपिनी का कार, बेटिक सरकार, बेटिक सरकार की ओर से मात भारत का सासन करना रह गया, बंगाल की गवर्नर जनर को भारत का गवर्नर जनर कहा जाने रहा, भारतिय कानूनों का बर्गीकन किया गया, तथा इसकार के लिए बिदी आयो की नियुक्ति की विवस्था की गई, फिर आया 1833 का चार्टर अधिनीव, इस अधिनीव के द्वारा सेवाओं में नाम जद्गी, नाम जद्गी का कितियोगी परीच्छाओं के आधार पर भरने की विवस्था की गई, फिर आया 1888 का चार्टर अधिनीव, इसमें भारत का सासन कंपनी से लेकर वेटिस किराउन के हातों सौप दिया गया, भारत में मंत्री फरिशत की विवस्था की गई, फंद्रह सदस्थों की भारत भार भारत सासन अधिनिया, इसमें गवर्नर जनरल की कारिकारणी परिशत का विस्थाल किया गया, विभागी ये प्रणाली का पहरम हुगा, गवर्नर जनरल को पहली बार अध्यादेश जारी करने की सक्ति बिदान की गई, गवर्नर जनरल को बंगाल ओत्तर पश्चमी सीमा प पंजाब में विधान परिश्य दिस्थापित करने की जक्ती विधान की गई फिर आया उन्नीस सो अठारे सो बाउन्ड बेट दीश्वी का भारसासन अधिनियां इसमें आपत्यक्ष चनाव परणाली की सुरुआ तुई इसके द्वारा राजस इवंबे अत्वा बजट अधिनियों फिरह मारा 1919 का भारसासन अधिनियों इसे मालले मेंटू स्तार भी होला जाता है हो है एफ पहली बार मोश्रीम समद आय खलित पिथन इपथक पितीने तिका अबंद किया णिप भारतियों को भारस चे एभानाँ जनरर्न की कोडारी परिषद में न्युक्ति की गई कैंद्रीय और प्रांतिय विधान परिषदओं को पहली तर बजट पर बाद विवाद करने, सार्व जनिक हिद के विश्याओं पर पिस्ताव पेश करने, पूरक फिसन पूचने और मत देने का अधिक्यार मिला, प्रांतिय विधान परिश्यतों की संख्या में विद्धी की गिली, 1919 का भारत साथन अधिनियम में, टेर, इसे मारले मिन्टु 1919 का भारत सासन अधिनियों, इसे मांटगियों, चैम्सपोर, सधारवी बोलते हैं, इसके तायत केंद में दोई सधानात्मक विधायका की स्थापना की गई, पिथम राज्य परिशत, वो दूसरी थी केंदिय विधान सभा, राज्य परिशत की सदस्यों की संख्यात साथ थ जिसमें 34 निर्वाचित होते थे, और उनका काऱकाल 5 बरसं का होता था, कि अधिय है विधान सभा के सदस्यों क कि संख्या एक सो पैंतारीस थी, जिनमें 104 निर्वाचित तथा एकता actual बारत संख्यात साहिए, इनका कारीकाल 3 बरस का होता था, दोनों सधनों के अधिकार सम इन्हें में तरफ एक अंतर था कि बजट पर सुईकिती फिदान करने का अधिकार निचली सदन कुछ था प्रांतों में दोएद शासन फिडाली का प्रवर्तन किया गया इस योजना के अनुसार प्रांती ये विसें को दो उबावों में बिवाजित किया गया आरक्षित तथ यहां चापा काना समाच्चारपत सिचाई जल जलमाग खान कार खाने विजली गैस देलर सेमिक कल्यांड और दोगिक बिवाद मोटर गाडियां छोटे बंदरगाय और सार्वजनिक सिवाएं हस्तांत्रित पिसें में सिक्षा पुस्तकाले संग्राले इस्थानिये स्वायत सासन चिकितसा सहयता सारवजनिक निर्माड विभाग आवकारी उद्दियो तॉल तथा माब सारवजनिक मनुरंवजन पर नेंते तो है दार्मिक तथा अग्यहार कि दान आदी आरट्स्त विष्यों का पिसाथ्न गवरनर अपनी कारिकारी फृषत के मत्रहित हमें से करता मंदल के पिते उत्तरदाई भारतिये मंत्रियों के द्वारा किया जागा दोएदि शासन पडाली को 1935 के द्वारा समाप्त कर दिया गया भारत सचिक को अधिकार दिया गया कि वह भारत में महलेखा परिक्चप की नुप्ति कर सकता है और इस अधिनियम ने भारत में एक लोग से वायू के गठन का प्रावधन किया ठीक है पिराया 1935 का भारत सासन अधिनियम 1935 के अधिनियम में 499 धाराय और 15 फरीशिष्ट थे इस अधिनियम की मुक्वेसिष्था इस वेकार है अखिल भारती है संग यह संग 11 वेटिस प्रांतों और 6 चीफ कमीर नर्गे चित्रों और देशी रियास्तों से मिलकर बना था जो स्वेक्षा से संग में समलित हो प्रा देशी रियास्तों में संग में समलित नहीं हुई और प्रिस्तावित संग की स्थापना संबंदी गोश्णापत जारी करने का आउसा ही नहीं आ रहे तर इसी के तहट 1935 इस भी कि भारत सासन अधिनियम के तहट प्रांतिय स्वायत्ता इस अधिनियम के तवारा प्रांतों म कि देश आसन विवस्ता का अंतिक उने 143 और स्वाथ सुछाशित सम्य धानिक आधार कितान किया गया केंद में द्रीकारचित प्रांतों इसका अधिकारचित प्रांतों रियासतों तक विस्तित था इस नियाले में एक मुख नयाजीश और दो अन्द नयाजीश की विवस्ता की गई थी नियाले से सम्मंदित अंतिम सकती द्रवी काउंसल लंदन को प्राथ थी जो धें के वेटरी संसत्त की सर्वोचता उन prizes 35 दी आंधिनियम में इसीनल किसी बिखार की परिवर्द estás के पासथ फ्रांतिये विद्र प्रफदल उद्शंगीए विवस्ता इसमें कुसी बखर का परिवर्दन नहीं कर सकते थी भारत परिसस्त का अंट कर दिया गया संपदायक निर्वाचन पदिति का विस्तार संगीज तह प्रांतिय विवस्था विवस्था विविंन paradox संपदाय का विव दिने देत देने में rich कि अधिनियम में पिस्तावना का अभाव था इसके द्वारा बर्मा को भारत से अलग कर दिया गया अधन को इंग्लेंड के उपनिवेश्य सिक्ट कारयाले के अधीन कर दिया और बरार को मत ब्रांत में सामिल कर दिया गया 1947 को भारत एवं पाकिस्तान नामक दो अधिराज बना दी जाएंगे और उतका बेटिस सरकाल सत्ता संति सत्ता का उत्तरदायत दोनों अधिराज्यों की सम्मिधान सभा को समपी जाएंगी याद रखना है है यह भी 1947 इसवी के भारत सतंता अधिनियम को बेटिस संसर में 4 जुलाई को पास चार जुलाई को पिस्ताव रखा गया था पिस्तावित किया गया था वो 18 जुलाई 1947 को सोईकिती मिली थी आँगे बात पर भारत एवं पाकिस्तान दो अधिराज्यों में एक एक गवर्नर जनल होंगे जिनकी निव्कति उनके मंत्री मंदल की सलाय से की जाएगे समिधान सभा का बिधान मंदल की रूम में कार करना जब तक समिधान सभाएं समिधान का निर्मान नहीं कर लेती हैं तब तक बेश बिधान मंदल की रूम में कार करती हैं रहेंगे भारत मंत्री के पाद समाप्त कर दिये जाएगे 1935 के भारत सासन अधिनियम द्वारा सासन जव तक सम्मिधान सभा द्वारा नया सम्मिधान बना कर तेयार नहीं किया जाता है तब तक उस समय उन्निस व पैंति सी सम्मिध में के भारतिय सासन अधिनियम द्वारा ही सासन होगा देशी रियासतों पर बेटिन की सर्वो परिताव का अंत कर दिया उनको भारत या पाकिस्तान किसी भी अधिराज में समलित होने और अपने भावी संबंदों का निश्चे करने की सुतलता पिदान की गई अब बात करते हैं हम लोग भारत का भारतिय समिधान सभा के बारे में बात करते हैं कैबिनेट में संस्तिंढीं की आधर पर भारतिय समीधान की निर्वाद करने वाली समीधान सबा करण जुलाईë उनšसोचयालीस में किया गया ठीक समीधान सबाए सदस्दसों की कोज़ाँ कर संका तीन सो नवासी निश्चत की गही जिन के दोसो भाउनवे वेटेस प्रांटों के प्ती नीदी चार चीब कमिश्णर चित्रों के प्ती है और टेहरानवे देशी रियासतों के प्तीर नीदी साम्रृत है मिसल रहत को सब्सक्रास के चुनाव हुए इसमें कांग्रेस को 208 मुसलिम लिंग को 33 इस्थान और 15 अन्द लोग के तथा सुतंत उम्मिद्वार निर्वाचित हुए तो याद रखिए कितने सदस्वों का चुनाव हुए निड़र कुल तीन सो नवासी सदस्वों में से प्रांतों के लिए निर्दार थे 206 जिन में से कॉंग्रेस को 208 मुसलिम लिंग को तेहतर और 15 अन्द लोग को मिले अब बात करते हैं आगे 9 देसंबर 1946 को सम्मिदान सभा की पिथम बैठक नई दिल्ली इस्तित काउंसल चेंबर के फुस्त कालय भवन में भूई सभा के सबसे वजोग सदस्ते डॉक्टर सचिदानंद सिंगा को सभा का आइस्थाई अद्यक्ष चुना गया तो याद रखिए ये आइस्थाई अद अद्यक्ष थे 9 देसंबर 1946 को जब बैठक कोई पितम नई दिल्ली है उसमें आठ्थाई अद्यक्ष डॉक्टर सचिदानंद सिंगा को चुना गया मुसलिम लीग ने इस बैठक का वरिस्कार किया पाकिस्तान के लिए बिल्कुल अलग समिदान सभा की मांग प्यारम कर दिए उस्था हैदरावाद एक पड़ोसी देसी रियासत थी जिसके पिती निदी समिदान सभा में समलिद नहीं हुए थी फुरांतों या देसी रियासतों को उनीकी अनुपात जनसंख्या के अनुपात में समिदान सभा में पिति निदेत दिया गये था साधान तथ 10 लाग की आवादी पर एक रिस्थान का अवन्टन किया गया था प्रांतों का पिति नित्मुखतार, तीन संग्या की आधार पर विभाजन संप्धाय की आधार पर विदाराय है संग्या संग्याची 6, 59 फिर्वाज़ संग्या की आधारह, 189 चार आधारे समिधान सभा के सदस्तों में अनुसूच जन जाती के सदस्तों की संख्या कितनी थी 33 समिधान सभा में महिलाओं की संख्या कितनी थी 12 12 11 दिसंबर 1946 को डॉक्टर राजन पिसाथ समिधान सभा की इस्थाई अध्यक्ष निर्वातिश कुए याद रखिए 9 दिसंबर 1940 को जो पिथम बैठा कुई उसमें आइस्थाई अध्यक्ष कौन चुने गए डॉक्टर सचिदानन सिंग्हा और जो 11 दिसंबर 1946 को बैठा कुई इसमें डॉक्टर राजन पिसाथ समिधान सभा की इस्थाई सदेख्ष के इस्थाई अध्यक्ष वो आयस्थाई थी ठीक है सजदानन सिंग्हा समिधान सभा की कारवाही 13 दिसंबर 1946 इसके को जब हर लाज नहरूद वारक पेस किये गए उद्धेश विस्ताओं के साथ फ्यारम हुई तह पूचा जा सकता है जब हर लाज नहरूद ने उद्धेश विस्ताओं का पर प्षिताओं रखा तो तो ये 11 दिसंबर और 1926 को 22 जन्मरी 1947 को ओद देश विस्ताओ कि स्विकिती के बाद सम्मिधान सवा ने सम्मिधान निर्मार रप्पेतु अनेच संतिया निफ्त की इनमें प्रमुक्ति वारता समिथी संग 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 समिधान समिथी प्रांतिय समिधान संधी संग सक्ति शमुथ को प्यारूप संधी वी एन राओब द्वारा दियर किये संजान के फ्यारूप पर विशार विभmäß करने के लिए संजान सभा द्वारा उंंतीस एगस्त उन personalized 1947 को एक संकलव फारिद करके फ्यारूप सम्मीटी का गठन किया गया इसके अध्यक्ष जो इसके सदस्ट अल्लादी किश्ण स्वामीं सदस्ट कनहिया लाल, मडिक लाल मुंसी, सियद मुहम्मद सादुल्ला, एन माधोराव, बी एल मित्र के स्थान परतेजे, डी पी खेतान, 1940 में की मित्री विवार, टीटी कृष्णम माचारी को सदस बना गया, समिधान सवा में अम्बेडकर का निर्वाचन पश्चिम मंगाल से हुगा था, याद रखिए, क्या रूप समिधी के अध्यक्षोन बने, डॉक्टर भीमराव मेड़कर, और साथ सदस थे, ठीक, एक ठीक, तीन जून 1947 को, तीन जून 1947 की योजनागत के अनुसार देश का बटवारा हो जाने पर, भारतिये समिधान सवा की कुल सदसन क्या 324 नियत की गई, इमें 235 इस्थान प्रांतों के लिए, और नवासी इस्थान देशी राज्यों के लिए, देश विवाजन के बाद सम समिधान सवा का पौनर अगठां 31 अक्टूबर 1947 को किया गया, 31 दिसंबर 1927 को, समिधान सवा के सदस्थाजों की कुल संख्या 299 जिसमें 238 सिथां की संख्या 239 और देशी रियासतों की संख्या 7 तीच, प्यारूप संभिती ने समिधान के प्यारूप पर विचार विमिश करने के बाद 21 फरवरी 1938 तो सम्मिधान सभा को अपनी रेपोर्ट पेस की सम्मिधान सभा में सम्मिधान का पित्थम बाचन 4 नवंबर से 9 नवंबर 1948 तक चला याद रखना सम्मिधान सभा में सम्मिधान का पित्थम बाचन तक चला कब से कब तक 4 नवंबर से 9 नवंबर 1948 तक सम्मिधान पर दूसरा वाचन कब तक चला 15 नवंबर 1948 को प्यारम हुआ जो 17 अक्तूबर 1949 तक चला सम्मिधान सबापर तीसरा वाचन कब तक चला कब से कब तक तो इस 14 नवंबर 1949 को प्यारम हुआ तो भी 24 नवंबर 1949 तक चला समिधान सभा द्वारा समिधान पारिक कर दियो गया इस समिधान सभा की सदसों की संगा 284 थी यहीं हम लोग बात कर लेते हैं समिधान सभा की फिर्मों समितियों के बारे में उनके अध्यक्षों के बारे में संचालन समिति इसके अध्यक्ष कों थे संचालन समिति के डॉक्टर राजिन फिरसाद संग समिधान समिति इसके अध्यक्ष कों थे पंडिक जवाहलाल नहरू प्रांतिय समिधान समिति इसके अध्यक्ष कों थे डॉक्टर शर्दार वल्ला भाई पटेल सहाँ प्यारूप संती इसके अध्यक्ष कौन थे डॉक्टर भीम्राव मेड का साथ संग सकती समिती इसके अध्यक्ष के पंदे जवाहलाल नायरू तो याद रखिए संचालन समिती के अध्यक्ष कौन थे डॉक्टर राजन फिसाद संग समिध समिधार दाट समिध्गार ड़ा को frames निर्माड में कितना समय लगा था है दिन इस तरह पूछा जा सकता है कि सम्मिध्यान निर्मान में कितना समय लगा था तो आप लोगों को बताना है दो मा दो वर्स 11 महीना 18 दिन कि सम्मिध्यान के फ्यारूप में कुल कितने दिन लगी 114 दिन ठीक है कि सम्मिध्यान निर्मान में कुल लागत कितनी आई थी तो यह थी 63,96,729 रुपे कितनी सम्मिध्यान निर्मान के कार में कुल मिलाकर लागत कितनी हुई खर्च कितना हुगा 63,96,729 ठीक है सम्मिधान को जब 26 नवमबर 1949 को सम्मिध्यान सबाद वारा फारित किया गया तब इसमें कुल 22 भाग थे 395 अनुछे थे और 8 अनुसूचियां थी तो इस तरह पूछा जा सकता है किस मूल समिधान में कितने भाग और कितनी अनुच्छे तो 22 भाग ते 395 अनुच्छे थी आठ अनुच्छियां थी वर्तमान समय में समिधान में 22 भाग तीन सो 395 अनुच्छे 12 अनुच्छियां माप करिए लेकिन अभी बरतमान में 25 भाग हो गया अनुच्छे 400 कुछ करीब हो गया और अनुच्छियां 12 ठीक है आंगे बात करते हैं समिधान के इकोल अनुच्छियां में 15, 8, 5, 6, 7, 8, 9 उसके बाद 60, 324, 366, 366, 378, 392, 396 अनुच्छियां को 26 नवंबर 1989 को पिवर्दित कर दिया गया जबकि सेस अनुच्छियां को 26 जनवरी 1950 को लाग किया गया तो याद रखिए समिधान 26 नवंबर 1989 को 15 जोड़े गए थी कौन कौन से थी 5, 6, 7, 8, 9, 6, 324, 366, 366, 378, 392, 392, 392, 393 पिवर्दित किये गए 26 नवंबर 1989 को जबकि सेस अनुच्छिद 36 जनवरी 1950 को लाग किये ति अब यहीं बात कर लेगे हम लोग केविडिट मिसन 1945 में फिस्ताव पर गठित अंत्रेम मंति मंदल में तो मंत्री बात करते हैं बेभाग जबहाल लाल लहरू कायरकारी परिशत के अध्य उपात्यक्ष विदेशी मामलों के तथा राष्ट मंदल इनके अंडर में थी बल्ला भाई पटल ग्रह मंत्री थे सूचना एवं पिसारन बल्लेव सीं रक्षा मंत्री जान मत्थाई उद्देव एवं तथा आपूर्ती मंत्री स्री राज गोपालाचारी सिच्छा मंत्री सी एच भाबा कार एवं खनन खान एवं बंदरगार राजन पिसाथ खाद एवं तिरसी आसापली रेलवे जग जीगन राम सरम मंत्री वंडल में सामिल पुलिस लीग के सदसों की बात करें तो लियाकत अली वित्र विभाग समाल लाए थे आई आई चुंड रीगर पिशार विभाग जोगेंदनात मंडले विधी विभाग समाल रहे थे गयांतर अली खान ये स्वास्त विभाग समाल रहे थे आँगे देखते हैं समीधान सभा की अंतिम बैठक 24 जन्वरी 1950 को भी और उसी दिन समीधान सभा के द्वारा डॉक्टर राजिन पिसाथ को भार और डॉक्टर राजिन पिसाथ को इसी में पिथम राष्पती चुना गया ठीके तो पूंचा जा सकता है डॉक्टर राजिन पिसाथ को कपिदा राष्पती चुना गया 24 जन्वरी 1950 को केबिनीट मिसन के सदस इस्टेट इस्टेफोर किस लॉर्ड पैंतिक लॉरेंस और लॉर्ड पैंतिंग लॉरेंस लारेंस ए भी अलेंगजेंडर 26 जुलाई 1947 को गवर्नर जन्रल है पाकिस्तान के लिए पिथक समिधान सभा की स्थापना की गोश्णा की अब बात करते हैं लोग भारती है समिधान की उद्देश क्या अक्त्वा पिस्तावना के बारे में समि अबरू द्वारा पिस्तुत उद्देश संकल्प में जो आदर पिस्तुत किया गया है उन्हें ही समिधान की उद्देश क्या में सामिल किया गया समिधान के 42 पे समिधान संसोधन 1976 द्वारा यह था संसोधित संसोधित उद्देश क्या नियम्ले पिकार है तो याद रखिए तरह भी बार इसमें समिधान संसोधन किया हिए 42 सोधन द्वारा विद्देश क्या इस संसोधन में लोक अंतरात्मक गड़राज बनाने के लिए तथा उसमें उसके समस्त नाग्रेकों को सामाजिक, आर्थिक, राजनेतिक, न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धरम, उपासना की सुतंता, फितिष्ठा, आउसर की समानता, फिराप्त करने के लिए तथा उन सम्मे बेक्ति की गरिमा और राष्ट की एकता और अखंडता सुनिष्टित करने वाली बंधुता बढ़ाने के लिए दिर्ड संकल्प होकर, अपने इस समिधान सभा में आज तारीख 26 नवंबर 1999 इसमी को, मिती मार्क्स सीज सुल्ग सप्तमी संबत 2006 बर्दक्रमी को, ए तद्र द द्वारा इस समिधान को अंगी करत अधीनेमित और आत्म आत्मा पृत्तित करते हैं, अब बात करने दें हैं प्रिस्तावना की मुख बात्मों के बादे, समिधान की प्रिस्तावना को समिधान की कुंजी कहा जाता है, सबसे पहली बात यहीं रखिए, या समिधान की प्रि मिधान के अधीर अधी शमस्ष्तप्तियों का क्यान्दी मिन्दू या शुर्ण भ्वारत के लोग ह multic में haram $rip यह था हम भारत के लोग जिस सम्मझान को अंगी कछ अधिनिमित और आत्मा स्ध करते हिं भारतिये लोगों की सर्वोचता सम्प्रभूता का उद्देश करती है, फिस्तावना, कुन्यालाय में प्रिवर्थिक नहीं किया जा सकता है, यह नेडर यूनियन ओप इंडिया बना मदन्द गोपाल, 1967 के नेडर में खुशित किया गया था, थर बेरुबाडी यूनियन बाद, 1960 में, सर्वोच नियाले नेडर दिया कि जहां सम्प्रभूता की भासा संदित हो, वह पिस्तावना विदिक निर्वाचन में सहायता करती हो, बेरुबाड में, बेरुबाडी में, बाद में ही सर्वोच नियाले ने पिस्तावना को संभिधान का अंग नहीं माना, इसलिए विदाई का पिस्तावना में संसोधन नहीं कर सकती हो, इसलिए विदाय का उसमें संसोधन कर सकती हो, बाद में ही सर्वोच नियाले ने मूल नहीं कर सकती हो, इसके मूल नहाचे का विस्तार बमजबूती करण होता हूँ 42 संभिधान संसोधन दिनियम 2000 42 संभिधान संसोधन अधियम 1976 के द्वारा इसमें समाजवादी फंत निरपेक्ष और राष्ट की अखंडता सब्द जुड़े है वियाद लखिए विस्तावना में 42 संभिधान संसोधन द्वारा कौन-कौन से सब्द जुड़े गए समाजवादी फंत निरपेक्ष और राष्ट की अखंडता तो पूशा जाता है कि 42 संभिधान संसोधन द्वारा इसमें कौन-कौन से सब्द जुड़े गए थी समाजवादी, अंतने रपेट और राष्ट की अखेंड़ता है अब बात करते हैं लोग भारती है सम्मिदान के विदेशी सुरूतों की बात भारत के सम्मिदान के निर्माड में निमने देशों के सम्मिदान से सहायता लिएगे सबसे पहले देखते हैं सयुक्तुराज अमेरिका तो सयुक्तुराज अमेरिका मौलेक अधिकार नियाएक पुनरावलोकन, सम्मिदान की सरवुच्चिता नियाएपालका की सुतनता निर्वाच्चित राष्टपती ओस्परमाहवियों उपर राष्टपती उच्चितम एवं पुछ नयालायों कि न्यायदीसों को हटाने की बिधी और वित्रिये आपात्पार बेटेन की बात करें तो बेटेन से साथमक्त सासन पिडाली एकल लांग रिखता और विधी निर्मार पिक्रिया आयरलेंड की बात करें तो आयरलेंड से नीती ने दे सकता तो राष्टपती के निर्वाचक मंडल की व्यवस्ता राष्टपती द्वारा राजसभा में साहित क अला विज्ञान, समाज सेवा, इत्यादी के छित में ख्याती प्राप्त व्यक्तियों का अत्मनुनें, ओस्टेलिया की बात करें, तो पिस्तावना की भासा, संबल्ती सूची का प्रावदान, कैंद एवा मुलाजी के भी संबंद, सक्तियों का विभाजन, संसदिये विसेश अधिकार, ओस्टेलिया से, के समीदान से लिए गए, जर्बनी की बात करें, तो आपात्काल के पिबलतन के दौरान, राध्पति को मौलिक का अधिकार संबंदी सक्तियां लिए गई, कनाडा की बात करें, तो संघात्मक्त विसेश्ता, आउसेश्ट्रक्तियां, कैंद के बात, राजपाल की न्युक्ति, वेसे एक पिक्क्रिया, दच्छड अफिका की बात करें, तो समीदान संसुधन की पिक्क्रिया का प्रावदान लिए गए, रोस की बात करें, तो मौलिक करतबों का प्रावदान, जापान की बात करें, तो बिधी द्वारा इस्थाफित प 295 अनुच्छेदों में से लगवाख 250 अनुच्छेद ऐसे हैं जो 1935 इसवी के अधिनियम से या तुस सासब दल ले लिए गये या फिर उनमें बहुत थोड़ा परीवातन के बात लिया गया अब बात करने हैं भारतिय समिधान की अनसूचियों के बारे में पितम अनसूचिय इसमें भारतिय संग के गटक्स राज्यों 28 राज्यों संग साथ नौ राज्यों छेत्रों का उल्लेक है याद रखिए 2019 की बात करना हूँ कि तो 28 राज्यों बचे हुई है और नो केंदसासित पर दिया गया है जमू कश्मीर में बात दिया गया है कि यहने कंदसासित पिदिस बनाए करे ऑड़ गयार ऑर 28 राज्योंAB 2000 समिधान part 29 समिधान संसुधन द्वारा दिल्ली को राष्टी राध्वानी चित का दर्जा दिया गया कि थे दुधियर अनुसुची तो इसमें भारती है राज विवस्ता के विभिन पदादिक्यारियों जैसे राठपती राजपाल लोगसभा के अध्यक्ष उपाद्यक्ष राजपा के सवापत परिशत के सवापती और उपसवापती उच्टम नयालय के न्याधीस और भारत के नियंतक और महले का परिश्चत आदी को प्राप्त होने वाले बेतन भत्ते पैंसन आदी का उल्लेक किया गया है तो याद रखिये तुदीर है निसूची में बारती है राज विवस्ता के बिवहन पतादीकारियों के बेतन भत्ते पैंसन का अधिकाउल लेक किया गया है तितीय अनुसूची की बात करें हम लोग तितीय अनुसूची तो इस इसमें बिवहन पतादीकारियों जैसे राठ्वती को पराती मंत्री उच्टम नयालय तो याद रखे पिथम अन्सूची में भारत के संग के घटक राज्यों और संदु सासुत पिदेशन उच्छेत्रों का उलेख है दुतिया अन्सूची में विभिन अधिकारियों के बेतन भत्ते और पैंसन अधिकारियों के सपत का उलेख है अब बात करते हैं चौत्री अन्सूची में विभिन अन्सूची में विभिन अन्सूची चेत्रों और अन्सूची जंजातियों के पिसासन और नैंतन के बारे में उलेख है छटी अन्सूची की बात करें तो इसमें असम मेगालय तिपुरा मिजोरम राज्यों के जन्जाती छेत्रों के पिसासन की बारी प्रावदान है तो याद रखे 5 वी अन सूची में इसमें विभेता सूची छेत्रों पन उन सुची जन्जातियों के पिसासन के नियंदन के बारे मैं हुद लेक है असम मेगाले तिफुरा मिजुरम को छोड़ कर ठीक है और छटी अनसूची में इन चार राज्यों को असम मेगाले तिफुरा मिजुरम A T M M, याद रखना, A T M M, A से असम, मेगाले, A T, A से असम, T से तिर्पुरा, M से मेगाले, और मेजुगा, राज्यों के जंजाती, चित्रों के पिसासन के बारे में प्राउधान है, साथ भी है न सूची की बात तो इसमें कैन और राज्यों की बीच सक्तियों के बटवारे के बारे में दिया गया है, इसके अंतर का तीन सूची है, संग सूची, राज्य सूची, संबर्ती सूची, ठ केंध सरकार कानून बनाती हैं समिद्दान के लागु होने केसमें सन्तावण दिसे criticism thrive राज सूचि इस सूचि केमें दिए गए विसरा राज सरकार कानून बनाती हैं राष्टी से सम्मंदित होने इपर कैंध सरकार कानून बना सकती हैं परन्तु कानून के विशय समान होने पर केंद सरकार द्वारा बनाया गया कानून ही मान लोगा यानि की केंद सरकार को जानता सकती प्राप्ते हैं राज सरकार द्वारा बनाया गया कानून केंद सरकार के कानून बनाने के साथ समाप्त हो जाएगा समिंधान के लागु होने के समर्ती सूची में 47 से विसाय थी अभी 52 समर्ती सूची का प्रावदान जम्मू कस्मी राज्य के समन्ध में नहीं है लेकर याद रखें 2019 के बात करता हूं जब जम्मू कस्मी से 370 और 35 से हटा दिया गया है और जम्मू कस्मी से विसे राज्य का दर्जा कितम कर दिया गया तो अब सभी प्रावदान जम्मू कस्मी में लागू होंगे अब कोई भी प्रावदान कोई बेदबाव नहीं रहेगा ठीक है आठवी अन्सूची की बात करते हैं तो इसमें 22 भासां का उलेट किया गया मुर्लूप से आठवी अन्सूची में 14 भास आये थी 1967 में सिंधी को और 1992 में कॉंकडी मडीपुरी तथा नेपाली को आठवी अन्सूची में सामिल किया गया 2004 में मैथिली, संथाली और नौंगरी बोडो को आठवी अन्सूची में सामिल किया गया अब 22 भास आये खुल ठीक है अब बात करते हैं लोग नवी अन्सूची में अब इसके त्वारा राज्य के संपत्ती के अधियर की बिधियों का उले किया गया है कि इस अन्सूची में संभी विश्यों को नियाले में चुनावती नहीं दी जा सकती है बरत्मान में इस अनुची में 284 अधियम है अब यह मानता थी कि संभी अन्सूची में संभी कानून की नयाएक समिच्चा नहीं की जा सकती है 11.07 के संभी अन्सूची में संभी किसी भी कानून को इस आधार पर चुनावती दी जा सकती है मौलिक अधिकारों का उलगन करता है तत्मा उस्चितम नयाला यह कानून की समिच्चा कर सकता है दस्वी अन्सूची की बात करें तो इसे बाउन समिधान बाउन में समिधान संसुदन 1985-52 1980 में जोड़ा गया है इसमें दल बदन से संभन्दित रावधानों का उल लेकर 11 पंचवरची यह पंचवरची 11 अनसुची या अनसुची समिनान में 73 समिनान संसुदन 1993 के द्वारा जोड़ी इसमें 35 संस्थाओं को कारे करने के लिए 39 विषय प्रदान किये गये तरहे बाहरवी फंचिवर्ची या अनसूची या अनसूची समिधान के 54 वे समिधान संसुधन द्वारा 1973 के द्वारा जोड़ी इसमें सहरी छेत्ट को स्थानिये सोसाथन संस्थाओं को कार करने के लिए विश्द प्रिदान किये गए ठीक एक बार बात कर लेते हैं हम लोग पिथम अनसूची में भारत का छित दिया गया है लगो गया है दुतिये अनसूची में पता दी क्यारियों के बेतन भत्ते ओ पैंसन तितिये में सबत काउल लेक है पता दी क्यारियों क्यों चतुर्थ में राजसवा में पिती ने दित्त का विबरन किया गया है छेत्रों का माच भी अलसूची में अनुसूचित छेत्रों के अनुसूचित जनजातियों की पिसास नेंतर के बारे में छटी अलसूची में असंत मियालाय तिप्पुरा मेजुरम राजियों की जनजातियों के बारे में साथी वी में सकतियों के भटवाला आठी में साथी भाष बाइश भासाओं कर लेकर नौ भी में इसमें समपत्ति के अधीगेन की सय हो विधियों का लेकर weißümüz्ते तो 12 में डğimiz दर वद से संब्रीय की पछैति राध्र से संब्लेल čार। हम वारे करने के लिए सरदार वनलबाइब बटल की में रियासिबी मतराला में बना जा ऐती जुनागर रियासत को जन्मत् संग्रवाई edwara और जम्मु पस्मी रियासत को बिलाए पत्त पर तक्षर करकी भारत में बिलाए गया चलिए अब हम बात करते हैं संग और उसका राजिश्चेत के बारे में भारत राजियों का संग है जिसमें सत्प्रिती 28 राज 9 के निसासित फिदेश है ठीक है याद रखिए 2019 में जम्मु कस्मीर को केंदस दो भागों में बाजित कर दिया गया है दो केंदसासित फिदेश बना दिये गये जम्मु कस्मीर और लग्जार और इस तरह नौ हो गया केंदसासित फिदेश और 28 राजवची अगर आप उसको भी देखना चाहते हैं जम्मु कस्मीर वाले मेंटर तो इस पेशल वीडियो और इस पीसी एस प्लिलिस्ट सूची वनी हुई है उसी में जाकर वहां से देख सकते हैं अब चलिए बात करते हैं अनुछे देख की तो भारत अर्थात इंडिया राज्यों का संग होगा राज और उनके राजचित्रों में होगे बे होगे जो पहली अनसूची में बी निर्देश्ट हैं भारत के राजचित्र में अर्जित किये गए अन्न राजचित्र समाविष्ट होगे अनुछे दो की बात करें तो भारत की संसदी संसद को विधी द्वारा ऐसे निर्वंदों और सत्मों पर योग ठीक समझे संग में नए राज्यों का प्रवेश और उनकी इस्थापना की सकती तिदान की गई है अनुछे तीन में नए राज्यों के निर्माण वर्पमार राज्यों के छेत्रों और सीमाओं या नामों में परीवर्तं संसद की विधी द्वारा इस्थापित कर सकती अब बात करते हैं राज्यों का पुनर अगठन भासा की अधार पर राज्यों का पुनर अगठन उच्छ थे या नहीं इसकी जांस के लिए समिधान सवा की अध्यक्ष डॉक्टर राजिन पिसाथ ने इलावाद उच्छ नियाले की आव कास प्राक्त नियादीज एसके धर की ज्यद्रिक्षता में एक- 4 सद hari आयओं की नियपि की इस आयओं ने आसा के यह अधार पर राज्यों के पूणर अगठन का भे रूद किया उपसासनिक सुपदा के यहार पर राज्यों के पूणर अगठन का समर्थन किया धर आयोग कि नेडियों की समिच्छा करने के जवाहला लहरू बल्लबाई पटल पटावी सीता रमिया इस समिती ने भासाई आदार पर राजियों का कुनरगठन की मांग कुखाजित कर दिया नहरू पटल नहरू पटल सीता रमिया जिसे जेवी पी समिती पहा जाता है समिती रिबोट के बाद मंद्रास राजि में कि तेलगु भासियों ने पोट्टी स्री रामूलू के नेतत में आंदोल किया 56 दिन के आमरा नंसन के बाद 15 दिसंबर 1952 को रमल्लू की मित्ती हो गए, रमल्लू की मित्ती के बाद पिधानमंतरी नहरू ने तेलगु भासाईयों के लिए पितक आंद प्रदेश के गठन की गोशना की, एक अक्टूबर 1903 को खांद देश राज्य का गठन किया गया, यह राजभास सुतन भारत में भासा के आदार पर गठन होने वाला पहला राज़िता उस समय आंद प्रदेश की राध्धानी करनूल थी, राजपुटनर गठन आयू के अध्यक्ष फजल अली थी, इस में अनस सरस्ते हिदैनाद कुंजरू और सरदार के एस के एम पड़िक कर, राज़िगे फुनर गठन अधिनियम जुलाई 1956 में पास किया गया, इसके अनसार भारत में 14 राज़िचे के निसासित विजेश इस्थापित किया गया, नवंबर 1905न में को फ्रांस की सरकार ने अपनी सभ अभी वस्तियों पॉन्डिचेरी, बनाम, चंदनगर, केरीकल वो भारत को सौप दिया, 28 माई 1956 को इस संभी में संधी पहस्ताक्षक हो गए, इसके बाद इन सभी को मिलाकर पॉन्डिचेरी, संग, राज़िचेत अगठन किया गया, भारत सरकार ने 18 दिसमबर 1961 को गवा, द दवन, दुई की मुप्ती के लिए पुर्दगालियों की विरोध कारवाही की और उन पर पूर्ण अधिकार कर लिया, बारेवे संमीधान संसुदन द्वारा, गवा, दमंदुई को कितम परिशिष्ट में सामिल करने के भारत का अभिन अंग बना दिया, याद रखिए, भ सबसे पहले इनिने महारत में आया थी, पुर्दगाली कंपनी, सबसे बाद में, आगे बात करते हैं, एक माई 1960 को महराथी एवं गुजराती भासाई के वीज़ों, संध्यर्ष्ट के कारण बंबई राज्य का बटबारा करके, महराष्ट एवं गुजरात नामा दो राज् करके, एक दिसंबर 1963 को नागालेंड को अलग राज्य बनाए गया, एक नमबर 1966 को पंजाब को बिवाज़त करके, पंजाब और हर्याणा दो राज्य बनाए गया, 25 जन्वरी 1973 को हिमाचल प्विदेश को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया, 21 जन्वरी 1972 को मड़ीपु तिप्पुरा मेल गालेंड को, आँगे बात करते हैं, 26 अप्रेल 1975 को सिक्किम भारत का 22 बाराज्य बनाए, 20 फरवरी 1987 को मेजोरम एबं अरुनाचल प्विदेश को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया, 30 मई 1987 को गौआ को 25 बाराज्य का दर्जा दिया गया, 1 नमबर 2000 क 26 बाराज बनाए, 9 नमबर 2000 को उत्तरान चलो, अब उत्तरा खंड 27 बाराज बना उत्तर बिदेश से अलग करके, और 15 नमबर 2000 को जार खंड 28 बाराज बना बिहार से अलग कर, वरत्मान समय में 28 राज, 9 कैंद सासे बिदेश में, ठीक है, 2019 में, क्योंकि जम्मूग और कर्ष्पिये को, दो कैंद सासे बिदेश बना दिये गए, तो 28 राज बचे हुए, और 7 कैंद सासे बिदेश, इन्हाई समिन्हार की इप्तम अनसूची में सामिल किया गया, छेती ये परिश्दों की बात करें, तो भारत में 5 छेती ये परिश्दे हैं, इनका गटन राष्पती की द्वारा किया जाता है, और कैंदी ये ग्रह मंत्री, या राष्पती द्वारा मनूनीत कैंदी ये मंत्री, थी चेट्रीों mom educ होता है। समंदित राज्जियों की मुखमंत्री उपात्यक्ष होते हैं कर जो पिति वर्स बदलते रहते हैं। भारत में वे घाठेت कुछ पांच से ट्री परिशंदों की बात परें और राज्यों में तो त्री छित्रीय परिशत्त्य पंजाब हर्याणा राजिस्थान जमुकस्मीर हिमाचल पिदेश राज तथर चट्डीगड दिल्दी संग राजियों के लिए मज्यो मद्य च्यत्रीय परिशत्त की तो अतर्पिदेश मतपिदेश उत्राखं सित्रा इसके अंडर में पूर्भी च्यत्रीय परिशत्त की बात में तो भीहार–पस्ट्य-मंगाल उडिशा ज्यार्पन असम्तिक्यम तिक्पुरा मेगाले नागालें अरोना चल्पिदेश मेजोरा मेहस में पष्टमीगी बात छेत्रीय परिशत्की बात उने गुजरात महराष्ट गुआ दमंदुई दादर तथन नागर होएली संगराज छे सामिलें अब यहां नई राजियों का भेठन की बात कर लें तो पांदपिदेश का बना 1903 में भासाई आधार पर पिथम राजी थाए तिक महराष्ट 1960 में गुजरात 1960 में नागालेंड 1963 में अर्याडा 1906 में इमाचन पिदेश 1971 में मेघाले 1902 में मडीपुर्ट तिपुरा 1902 में सिक्क्यम 1975 में मिजूरम अवणाचन पिदेश गुआथ 1987 में शत्तिशकर उत्त्राकंड ज्यारकंड 2000 में याद रखिए आंध्रप्दे से अलग करके तेलंगान बनाया गया था दो जून 2014 कि अब बात कर लेड़ें भारतिय समीधान की प्रमों भागों के बारे में तो भाग एक संग एवं रा उसका राजचेद इसमें अनुष्यद है एट सुए चाय चार भाग दो नागरिकता से सम्भंदित है अनुचेद 5 से 11 भाग 3 मौलिक अधिकार्व सम्भंदित है अनुच चती से इंक्याउन भाग चार का में मूल करतव में अन्चेत इंक्याउन का भाग संग से संब्दे थे इसमें बाउन से एक सो इंक्याउन तर भाग चार राजिस से संब्दे थे अन्चेत एक सो माउन से 237 तर भाग चा आठ संग राज चेत से संब्दे थे अन्चेत 249 से 222 तक भाग 11 संग और राज्यों की भी संबंदे से संबंदे थे अनुचित 245 से 263 भाग 14 संग और राज्यों के दिन सेवाऊं थे अनुचित 308 से 3023 तक भाग 15 निर्वाचल से सम्बंदे थे अनुचित 324 से 339 भाग 17 राजवासा से सम्बंदे थे 316 से 309 अनुचित भाग 18 आपातकाल से सम्बंदे थे अनुचित 312 से 360 भाग 20 समिनाल संसुदन से सम्बंदे थे अनुचित 368 ठीट अब बात करते हैं हम लोग भारतिय नागरिक्ता के बारे में भाग दो अनुछे 5 से 11 भारत में एकल नागरिक्ता का प्राप्त की जा सकती है जनम से पितेग ब्यक्ती जिसका जनम सम्मिधान लागू होने अर्थाद 26 जनवरी 1950 को या उसके पश्चाद भारत में हुआ है तो जनम से भारत का नागरिक्ता होगा अपबाल राजनेकों के बच्चे और विदेशियों के बच्चे ठीक है राजनेकों के बच्चे और विदेशियों के बच्चे भारत के जनम से नागरिक्त नहीं माने जाएगे अगर उनका जनम भारत में भी होता है तो दूसरा है बन्स परंपरा द्वारा नागरिक्ता भारत के बाहर अन देश में 26 जनवरी 1950 के पश्चाद जनम लेने वाला वेक्ती भारत का नागरिक बाना जाएगा यदि उनके जनम के समय उनके माता प्रिता में से कोई भारत का नागरिक हो माता की नागरिक्ता के अधर पर विदेश में जनम लेने वाले बच्चे को नागरिक्ता प्रदान करने का प्रावधान नागरिक्ता संसुदन अधिनिया उननीस सो बाउन के द्वारा किया गया है तरह देशी करण द्वारा नागरिक्ता भारत सरकार ने देशी करण का प् पंजी करन के द्वाराइं भारत की नागरिक्ता प्राप्त कर सकती हूं। बेवैक्ति जो सवावेवाखत्य हैं तक और किसी देस में नुवास करने का हैं। भारतिय नागरेकों के नावाली बच्चे राष्टमंडल देशों के नागरेक जो भारत में रहते हों या भारत सरकार की नौपी ख़लायों आवेधन पत्त दे कर भारत की नागरेकता प्राप्त कर सकते हों फ्रह भूमी विस्तार द्वारां यदि किसी नए भूबात को भारत में सामिल किया जाता है तो उस छेत्त में निवास करने वाले ब्यक्तियों को सुता भारत की नागरेकता प्राप्त हो जाएगी भारतिय नागरेकता संसुदन अधिनियम 1986 इस अधिनियम के आदार पर भारतिय नागरेकता संसुदन अधिनिय गये अब भारत में जनम जनमे किवल उस ब्यक्ति को यह नागरिकत्त करना चाढ़त excel कि जाएगी जिसके माता पिता मेंसे एक भारत गार बरसों तक भारत में रहर चुका हो पहले यह अब दी तीन पांच बरस थी लेकिन अब दस बरस हो गए नागरेक्ता संसोधन अधिनियां 1986 जमू पस्मीर वा असमसायद भारत की सभी राज्यों में लागू हुगा भारती नागरेक्ता का अंध तो भारती नागरेक्ता का अंध के बारे में बात करें तो नागरेक्ता का परित्या करने से किसी अन्यदेश की नागरेक्ता स्विकार करने से जरकार द्वानर नागरेक्ता चीनने से जम्मू कस्मीराज के विधन मंदल को निम्मनेविसयों के संबन्ध में राज में इस्ताई बीज़ों से निवास करनेवाले व्यक्तियों को अगले तत्त हम बाड़े से अधिकार पिदान करने कि सकती पिदान की गई थी याद रखना की गई थी क्योंकि 2019 में पांच अगर्ष्ट से पांच अगर्ष्ट को जो नेडर आया तीन सो सत्तर हटा किया गया और 35 से और 31 अक्टूबर 2019 से सभी वो प्रावधान जो पूरे इंडिया पूरे भारत में लागू होते हैं वही जम्मु कश्मीर में ला और जम्मु कश्मीर में नहीं राज कम लें हो खोते हैं नहीं बखनिन इसे सयुप्त राज अमेरिका की समिधान से लिया गया है。 इसका वाड़न समिधान के भाग तीन में अनुचित 12 से 35 अतारeeee संमिधान के भाग टीन मुह भारत का अधिकार पत्रत भखारत का अधिकार पर कहा जाता है, इसे मूलिक अधिकारों का जनमदाता भी कहा जाता है, मौलीक अधिकारों में सनसुधन हो सकता है, एक राष्टी एहाफात के दोरान तीन सो बाउन, जीवन एवं व्यक्ति का सुतंता के अधिकार को छोड़ कर अन्न मौली का अधिकारों को इस्तिकित किया जा सकता है मूल अधिकार में साथ मौली का अधिकार थी लेकिन चवाली सबें संसुधन अधिनियम द्वार उननीस सो उननागतर 1978 के द्वारा संपत्ती के अधिकार को अन्चेद 31 एवं अन्चेद 19 खार के कुमोल एक अधिकार की सोची से अठा कर इसे समिधान के अन्चेद 301 के अंतरगत कानून एक अधिकार की रूम में रखा गया मूल अधिकार की बात कर लेती है तो समता या समानता का अधिकार अन्चेद 14 से 18 तक दिये गए इसमें समता या समानता का अधिकार 1922 तक दिये गए उच्छिद में सोचन के विरोगत अधिकार तो थेईश चौविस में इसका बाडन है धार्मिक सुतनता का अधिकार तो पचीश से 18 में संस्क्रिटी और सिक्छा समन्दी अधिकार तो उन्टीश से तीस में समीधाने कुप्चारों का अधिकार इसका बाडन अन्चेद 32 में दिया गए अधिक्षितेश में सरदार वल्लबाई पटेल में कांग्रेस ने गोश्णा पत्र में मूल अधिकारों की मांग की थी मूल अधिकारों को प्यारू जिवाहालाल नहरू ने मनाया थे अब बात कर लेते हैं सम्ता या समानता का अधिकार तो अनुछेद 14 देखें विधी के समक्षित सम्ता इसका अधिया है कि सभी व्यक्तियों के लिए एक समान कानूर बनाएगा तथा उन पर एक समान लागू करेगा ठीक है तो याद रखे अनुछेद 14 में क्या है विधी क के समक संता नुचेट 15 धरम नसल जाती लिंग्य। या जनम इस्थान के अधार पर भेदभाव का निष्एूरृ राज के द्वारत धरम्राब मूलबन्स जाती लिंग्य। oxidic इस्थान खादी के आधार पर नाग्रेकों के पितें जीवन के किसी भी छेत में बेदभाव नहीं किया जाएगा अनुछेत 16 की बात में तो लोग नेवजन के विशय में आउसर की समानता राज के दिन किसी भी पत्पन नेवजन या नेपती से संबने विशयों में सभी के लिए इसे दंडिये अपराद भूसित किया गए तरह अनुचेद 18 तो अप उपादियों का अंत सेना या विदा संबंदी सम्मान के सिवाए अन कोई उपादिया राज द्वाद अपिदा नहीं की जाएगी बारत का कोई नाग्रिक किसी अन देश से बिना राष्ट्पत करते हैं आग्रा के कोई उपादि स्रीकार नहीं कर सकता ठीए उपादियों का अंत चौदर में क्या है विदी के समध समता पंद्रह में क्या है धरम नसल जाती लेंक या जन्विस्थान के आदारप भेवाव निशिद शुला में क्या है लोग नियोजन की विश्यन में 18 में उपादियों का अब बात करते हैं स्वतन्तता का अधिकार दूतरा अनुचेद 19 मूल समिधान में साथ रहे की स्वतन्तताना काउलेक है अब सरेफ 6 बचीन कि संपत्ती की हथा जो से 1978 द्वाना हटा दिया गया हो कि 44 में समिधान संस्वतना नहीं ऑननीसद में नीच ए बोलने की सतंत्ता अननीसद वि सान्तिपूर्ण बिना तिया के पेकत्थफोने और सभा करने की सवतन्तंता 19 स संघ बनाने की सतंत्ता 19 कAd देशख के किसी भी छेत में आवागान की स्वतन्ता 19E देश के किसी भी छेत में निवास करने वसने की स्वतन्ता 19E संपत्ति का अधिकार कि याद रखिए चावालीस बासमिधान संसुदन 1978 की द्वारा हटा दिया गया से 19 जी है कोई भी ब्यापार या जीविकार चलाने की स्वतन्ता स्वतन्ता का स्वतन्ता का वर्डन अनुचेद 19E में ही है 19E में ही है याद रखिए यह अपवाद जमू कस्मीर लगा है अब सब जगहें लागू होंगे सब कोई बेदभाव नहीं है जमू कस्मीर से विशिव सुराज्य का दर्ज्या हट चुका है और 31 अक्टूबर 2019 से यह लागू भी हो चुका है अब बात करते हैं अनुचेद 20 अपराधों के लिए दो सिद्ध्य व्यक्त के समंद्ध में सरनक्चन इसके ताह तीन प्यकार की सुतन तता कबर रहने किसी भी व्यक्ति को एक अपराध के लिए यह सिर्फ एक बात सजा मिलेगी अपराध करने के सम प्रहनुचेद 21 तो प्राण एवं देग सुतनतता के संद्ध्य किसी भी व्यक्ति को विधी द्वारा इस्थावत पिक्रिया के अत्रेक्त उसके जीवन और व्यक्तिक सुतनतता के अधिकाल से बंचित नहीं किया जा सकता है अनुचेद 21 का राज में राजिसे 6 से राज 6 स 14 वर्स के आयू के समस्त बच्चों को ऐसे ढंसे जैसा कि राज विधी द्वारा और धारित करे निसोल्ग तथा अनिवार सिक्षा का उपबंद करेगा इसे जोड़ा गया 21 का को 26 26 समिधान संसुदन 2002 द्वारा थरे अनुचेद 22 कुछ दसाओं में गरफतारी और निसेद निरोध में संरक्चन अगर किसी भी प्यक्ति को मनमाने टंग से हिरासत में ले लिया गया हो तो उसे तीन पकार की सुतनता फिदान की गया है हिरासत में लेने के कारण बताना होगा 24 गंटे के अदर आने जाने क समय को छोड़कर उसे दंड अधिकारी के समख पेज किया जाएगा उसे अपने पसंद की भकीत से सलाह लेने का अधिकार होगा निवारक निरोध भारतिय समिधान के अनुचित 22 के खंड तीन चार पांच छेवें तत्तो समंदी प्रावधानों का उलेख है निवारक निरो करने से रोपना है वस्तुत्रा यह निवारक निरोध राजी की सुरक्षा लोग वेवस्ता बनाये रखने या भारत की सुरक्षा संबंदी कारणों से हो सकता है जब किसी व्यक्ति को निवारक निरोध की किसी विधी के अधिन गरपतार किया जाता है तब सरकार यासे व्य इस प्रिकार निरोध व्यक्ति को यथा सीग निरोध के आधार पर सूचित किया जाएगे, कि तो जिन तत्थों को निरस्त करना लोखित के विरोध समझा जाएगा, उन्हें बिगट करना अवस्तक नहीं है, निरोध व्यक्ति को निरोध आदेश के विरोध अभिया वेधन क भारत की संसब ने 26 परवई 1950 को फहला निवारत निरोध अधिनियम पारत किया इसका उद्देश राष्ट बिरोधी तत्तों को भारत की पिती रक्षा कि तीकूल कार से रोपना था इसे एक अप्रेल 1991 को समाप्त को जाना था कि तो समय समय पर इसका जीवन काल बढ़ाया जासे ता रहा है अता है यह 31 दिसंबर 1971 को समाप्त हो गया प्रे आंत्रिक सुरक्षा व्यक्तिगत विवस्ता अधिनियम 1971 में साथ 44 समिनाने संसुदन के पिती कूल था इसकारण अप्रेल 1974 में यह समाप्त हो गया विदेशी मुद्रा संरक्षन वक्त तसकरी निरोद अधिनियम 1974 पहले इसमें तसकरों के लिए नजरवन्दी की अबदी एक परस थी जिसे जुलाई तेरे जुलाई 1994 को 84 को एक अध्याधर इसके द्वारा बढ़ा कर दो बार्स कर दिया तरह राष्टिय सुरक्षा कानून उन्डी सो अश्यू सभी राज्यों में लागू होता है पिर आतंगवादी एवं प्रिद्वांसकारी गतिविधिया निरोदा कानून टाड़ा निवारा की रोध विवस्ता के इंदर अक तक जो कानून बने गए उन्में यह सबसे अधिक प्रभावी और सरवादी कठोर कानून में 23 मई 1995 को इसे समप्ट कर दिया गया तरह पोटा इससे 25 अक्टूबर 2001 को लागू किया गया पोटो टाड़ा का ही एक रूप है इसके इंतर अक तेजिस आतंगवादियों गुटों किति वंदित किया गया आतंगवादियों और आतंगवादियों से सम्बंदित सूचना को च तंदित करने का प्रावधन किया गया है, पोलिस सक्के आदार पर किसी को भी गरफ्तार कर सकती है, किन्तु बिना आरोपत्त के तीन माह से अधिक हिरासत में नहीं रख सकती है, पोटा के अंतर लेगा गरफ्तार व्यक्ति हाई कोट या सुप्रीम कोट में अपील कर सकता है, लेकिन यह है फिर भी गिरफतारी के तीन माहे बाद ही हो सकती है, पूट्टो 28 मार्ज 2002 को अधिनियम बनने के बाद पूटा हो गया है, 21 सेफ्टम्बर 2004 को इसको अधिया देश के द्वारा समक्त कर दिया गया, अब बात करते हैं, तीसरा अधिकार हमार, सोचन की बिरोद अनुचे तेज, मानों के दुरव्यापार और बलास्रम का पिति सेदेश में, इसके द्वारा किसी व्यक्ति की खरीति की बेगारी, तथा इसी पिकार का अन्य जवर्जिस्ति लिया हुगा, निसे ठेराया गया, जिसका ओलगन विदी के अनुसा दन्लिये अपराद होगा, जरूरत पढ़ने के राष्टिये सेवा करने के लिए बाद देख किया जा सकता है, अनुचे 24 के दर, बालकों के लिए नियोजन की पिति से, 14 बर से कमाईवाले किसी भी बच्चे को कार खाना, खाना, खानों या अनकिसी जोखें भरे खामों पर निवत नहीं किया जा सकता फिर है हमारी धार में सुतनता का अधिकार, अनुचे 25, अन्ता करन की ओर, धरम के अध, आयाद, रोख से मानने, आचरम और पिचार करने की सुतनता, कोई भी ब्यक्ति किसी भी धरम को मान सकता है, उसका पिचार कर सकता है, अनुचे 26, धार में कार्यों के प्यबंदन की कुई भी व्यक्ति अपने धर्म के लिए संस्थाओं की स्थापना पोशन करने विधी सम्मा संपत्ति के अजन स्वामेत्वा पिसासन का दिकार है अनुचिद 28 के दर्ग राज विधी से पूरता पोशित किसी विश्चा संस्था में की उन्नती या पोशन में बैय करने के लि सिक्षा नहीं दी जाए ऐसे सिक्षण करनस्तान अपने बिल्ध्यार्थियों को किसी धर्म कनुष्ठान में भाग लेने या किसी धर्मा पुदेश के बला सुनने ही तुब बात नहीं कर सकती है तरह है हमारा संस्किति एवन सिक्षा संबंदी अधिका पाश्वा अनुचि अधर्म और संस्कित ही गया था तो उसे किसी भी सरकारी सिक्षण संस्था में प्रवेश से नहीं रोपा जा सकता है अनुच्छे तीस सिक्षा संस्थाओं के स्थापना और पिसासन करने का अल्प संख्यक बरूगों का अधिकार कोई बी अल्प संख्यक बरग अपनी पसं प्चारों के अधिकार को डॉक्टर भीम रावंबेडकर ने सम्मिधान की आत्मा कहा है कई बार पूछा जा चुका है वंडे एकजामों में भी कि डॉक्तर भीम रावंबेडकर ने सम्मिधान की आत्मा की संख्यक को कहा है तो याद रखे सम्मिधाने को प्चार के अधिक कारवाही द्वारा उच्तम नियालय में आवेदन करने का अधिकार पिदान किया गया इस अंदर में सरवुच नियालय को पांच तरह की रिट निकालने की सक्ति पिदान कि गई जो है बंदी पित्यक्षी करण फरमादेश कितीसेद लेग उत्पेशन अधिकार पिद्चा ले अब बात करते हैं बंदी पित्यक्षी करण यह उस ब्यक्ति की प्रातना पर जारी किया जाता है जो यह समझता है कि उसे आवेद रूप से बंदी बनाए गया है और इसके द्वारा नियालय बंदी करने वाले अधिकारी को आधिकारी को आधिकारी को आधिकारी को आधिका आदेश का लेग उसमय जारी किया जाता है जिए कोई अध्याथिकारी अपने साय। नियालयों तथा अर्द नयायक नयालयों को चारी करते हुए आदेश लिया जाता है इस मामले में अपनी कारवाही ना करेट वोग वकिए उसके अदिकार चित के बाहर है उत्पेसन इसके दौरा अधिनस्त न्याला को यह अदिश दिया जाता है कि भी अपने फास लंबित मुकदमों के न्याय न्याय के लिए उसे बरिश्ट न्याला को भेंगे अधिकार फैक्षा जब कोई व्यक्ति ऐसे पदा अधिकारी के रू रहा है और जब उत्त को इस बाद का संतोश जनकतर नहीं देता वकार नहीं कर सकता है कि आगे बात करते हैं मौिक संसोधन मौलिक अदिकार경 में संसोधन की बात करते हिए कब कब हुए तो बात करते हैं गोलगनाथ बना पंजाब राज उननीस सो सरसट में कि नेड़े से पूर्ख दिये गए नेड़ें में यह निर्दारित किया गया था कि समिधान के किसी भी भाग में संसुधन किया जा सकता है जिसमें अनुचे 368 इवा मूल अधिकार को सामिल क बना पंजाब राजब उननीस सरसाट कि 967 में उननुचे 368 में संसुधन किया गया यह निर्दायत किया गया कि लोग नायैद कियाbirds कि के ली गई फिक्रिया दोबारा मूल अधिकारों में संसुदन किया जा सकता है। 42 संबिधान संसुदन 1976 के दवारा, अनुछे 368 में खंड 4 और 5 जोड़े गए, यह विवस्ता की गई कि इस प्रकार के लिए किये गए संसुदन को किसी नियालाय में प्रसन गयत नहीं किया जा सकता है, फिर आया मिनर्वा मिल्स बनाम भारसंग 1980, कि नियालाय दवारा यह नि 42 में संसुदन दवारा की गई विवस्ता को भी तमञब्त कर दिया ल्हया है, छी मलग में लिए लिए अब बात करते हैं थिक्जान के वारे में राज के नीती ने दे सकत सिद्धान्तों का बढ़न, समिधान के भाग चार में अनुचे 36 से इंक्याउं तक किया गया, इसकी फेड़ा आयरलेंड की समिधान से ली गई थी, ठीक, इसे नियाले दोरा लागू नहीं किया जा सकता है, यानि इसे बैदानिक सक्ती प्राप्त न नहीं है, राज के नीती ने दे सकत सिद्धान्त निमने, अनुचे 38, राज लोग कल्याण की अभी बिद्धी के लिए सामाजिक विवस्ता बनाए, जिसमें नागरिक को सामाजिक, आर्थिक एवं राजनिती नियाय मिले, अनुचे 49 का समान नियाय और निसल्ग, बिदिक, सहेता समान कारिक लिए, समान बितन की विवस्ता इसमें है, अनुचे 49 का सारवजनिक धन का स्वामित तथा नियंतर इस पेकार करना चाहिए, ताकि सारवजनिक धन का सर्वोत्तम साधन हो सके, 49, गा में, धन का समान बितरन, 40, अनुचे 40 में, ग्राम पंचयातों का कटन, अनुचे 40 में लिया गए, अनुचुद, अनुचे 41, कुछ दसाओं में काम, सिक्छा और लोग साहता पाने का दिकार, अनुचे 42, काम की निया संगत और मानवोचित, दसाओं का तथा पिसूती साहता को प्लब उपन किया गया, अनुचे 43, करमकारों के लिए निर्वाहर, निर्वाचन मजदूरी, इभन कुटीर और देव को पुर्साहत दिया गया, अनुचे 44, नागरेकों के लिए एक समान सेविल सहता, अनुचे 46, अनुचे जातीयों, अनुचे जन जातीयों और अनुदूर्वल बारगों के लिए और अर्थ संबंदियतों की अभिवेद्दी, अनुचे 47, ओसाहार इस्तर, जीवन इस्तर को उचा करने, तथा लोक स्वास्त का सुधार करने का राजिकर्तव, अनुचे 48, किर्सी एवं पसुबालन का संगठन, अनुचे 48 का परयावान का संगठन, तथा संबर्धन और बन एवं बन जीव की रख्चा, जीवों की रख्चा, अनुचे 59, नदराष्टीय महत्के स्मारकों, इस्थानों और बस्तुओं का संगठन, अनुचे 50, कारीवा अनुचे 59, अंतराष्टीय संगठन, इस्था की अभी बिद्धी, उप्यवक्त अनुचे के अंतरेक्त, कुछ ऐसे अनुचे भी है, जो राज्य के लिए निर्ती निदेसक्त, सिध्धान की रूम मे काल करते हैं, जैसे अनुचे 350 का, फिरा आत्मी किस तर पर मातवासा में सिच्छा देना, अनुचे 300 इंक्या हिंदी को पृत्साय देना, अब बात करते हैं मौलिक अधिकारों और निती निदेसक्त सिध्धान्तों में अंतर क्या है, तो ये निती निदेसक्त सिध्धान्त हो गए, ये मौलिक अधिकार हो गए, यह आयर्लेंड के समिधान से चार में है और मौलिक अधिकारों का बढ़न भाग पांथ भाग तीन में है इसे लागू कराने के लिए नीति निदेशक्त सिद्धानतों को लागू कराने के लिए नहीं जाया जा सकता है और मौलिक अधिकारों को लागू कराने के लिए नियालाय की तरन ले सकते हैं नीति नेदे सक्तंत सिध्धान समाज की भलाई के लिए है और यह व्यक्ति के मौलिक अधिकार व्यक्ति के अधिकार के लिए है नीति नेदे सक्तंत सिध्धान इसके पीछे राजनितिक मानता है और मौलिक अधिकारों के पीछे कानूनी मानता है यह सरकारों के अधिकारों क सरकारों के द्वारा लागू करने के बाद ही नाग्रेकों को प्राप्त होता है मौलिक अदिकार नाग्रेकों को स्तोता प्राप्त हो जाता है है अब बात करते हैं हम लोग मौलिक कल्तब के बारे में ज़ानार सर्दार स्वन सिंग समिति की अनुसंसा पर समिधान के 42 समिधान संसोदान, उनीशो चैत्तर के द्वारा मौलिक करतप्पों को समिधान में जुड़ा गया है, इस रोब में इसे रूस के समिधान से लिया गया है, आपको बता दें, अगर जिस तरह मौलिक अदिच् देख्लों मौलिक अधिकारों में क्या-क्या बात कही गई है तो मौलिक कर तबों को चार का में अनुछेद इंक्याउन का के तह्थ रखा गया है ठीक है? आंगे बात करते हैं लोगा, मौलिक करतब्भों की संख्या 11 है जो इसके कार देखना क्या क्या दिया गया है इसमें, पितेक नागरिक पहला है, पितेक नागरिक का ये करतब होगा कि वैस समिधान का पालन करें और उसके आधरसों, संस्थाओं, राष्ट द्वैज, राश्टगान का आदल करें कितने लोग करते हैं लोग भूल जाते हैं अपना करतब मौली करतब तो दिया गया ना अगर इसे फॉलू करें आदमों इंसान तो खाये का कुछ होगा और दूसरा है सतंता के लिए हमारे राश्टी आंदोलन के लिए को पेज़ित करने वाले वात्रम जैसे गीतों के लिए मतलब कानून लाना पड़ रहा है बोलना पड़ रहा है प्रिवी लोग फॉलू नहीं कर रहा है किया देश हों हमें तो अपने करतब्भों को सबसे पहले फॉलू करना चाहिए अगर देश को आगे बढ़ाना है तो तीसरा है भारत की प्रभ बाक्त की भावना का निर्मार करें। क्या है यह कुष्छ के सामाजीनिक संस्किति की गौरवणा का मत्य समझे उसका प्रिच्छत करें। चटवा सातवाय त्राक्तिक परियावाइन की रक्षा करें और उसका संबर्धन करें आठवाय विज्ञानिक देश्टीकोर और ग्यान अरजन की आउख भावना का विकास करें सारोजनिक संपत्तिक उस रक्षत रखें दसवाय व्यक्तिकत एवं सामुईक कतिविदियों की सभी छेत्रों में उतकरस की ओर बढ़ने का सतत क्यास करें ग्यारवाय माता पिता है कि हुँ सारक्षक द्वारा छे से चौदे वर्स की बच्चों ही तुँ फिरात्मिक सिक्षा पिदान करना चैसीवा समिधन संसुदंच द्वारा जोड़ा गया था तो याद रखिए अपने मौलिक करतबों को भी फोलो करिए जिस तरह मौलिक अदिकारों के लिए रोते हैं इसी तरह इनको भी देखिए मौलिक करतबों को भी फिर बात करते हैं संगिये कारिपालिका के बारे भारती ये संगिये कारिपालिका सकती राश्पती में नहें थे भारत में संस्यदिये विवस्था को अपनाये गया है अतार राश्पती नामात की कारिपालिका है पिधार मंत्री उसका मंती वंडल बास्तविक कारिपालिका हो ठाउन के अनुसार कोई ब्यक्ति राश्पती होने यह कुतब होगा जब भारत का नागरे को 35 वर्ष की आयुपुरी कर चुका हो लोकसभा का सदस निर्वाचित किया जाने यह को चुनाव के समय लाप का पद धाल नहीं करता हो यदि ब्यक्ति राश्पती या उप राश्प सब्सक्राइब के साथ यह रहें 26 जनवरी 1950 से 13 मई 1962 टक डॉक्टर ऐसराधा किष्णन यह रहें 1962 से 1967 तक डॉक्टर जाकिरुखसेंट यह 1967 से उनक्तर तक बीवी गिरी 1989 से चोहतर तक फिर रहें थरू फकरुद्दीन अली अहमत चोहतर से सततर तक नीलम संजीव रेटी सततर से ब्यासी तक ग्यानी जलसीन ब्यासी से सतासी तक आर बैंकट रहन इस सतासी से बाउनवे तक डॉक्टर संकर दयाल सर्मा बाउन से атьсяय संतानवे तक क यार नारहें में यह शंतर दोक्टर रह्लंच डॉजय से दोलरक हि अव्धाय कराण हरती दोचेशारसाहत्तTe 2002 से 2007 से 2010 कि बारेद को तो हजार 12 से रहे थे 2017 तक पेड़ों मुखर जी और 2017 से रामनात कोविंद बने 2017 में और अभी 2019 में रामनात हैं तो याद रखी पितिवार दिन पार्टिल के बाद आए पेड़ों मुखर जी ते उनके बाद आए रामनात खूब बेवी गिरी 3 माई उन्हींसोजनसतर से 20 जुलाई उन्हींनसोजनक्तर तक नियामूर्थी मुहमद हिदायतुल्ला 20 जुलाइ उन्हींसोजन से 24 अगस्त उन्हींनसोजनसतर तक बीडी जत्ती 11 प्रवणी 1970 से 25 जुलाई 1970 तक कारवाहक राश्पती के पत्पर रहे आंगे बात करते हैं राश्पती के निर्वाचन के लिए निर्वाचक मंदल इसमें राजिसवा लोकसवा और राज्यों की विदान सवाओं की निर्वाचिस सदस होते हैं यहां याद रख निर्वाचक जिस राश्पती का निर्वाचन होता है उसमें निर्वाचक मंदल होता है इसमें राजिसवा लोकसवा और राज्यों की विदान सवाओं के निर्वाचिस सदस होते हैं मनोनीत नहीं निर्वाचिस सदस होते हैं कि वक्त नवीन तंग विवस्था के अनुसार पन्टिछेरी बिणाँसवा और दिल्डी की बिणाँसवा के निर्भाचित सदसों को भी समलेत किया गया है। राश्टपति के पति के उम्मीदवार के लिए निर्भाचित मंठल के पचास सदस विस्तावक होते हैं। पचास सदसे अनुमोदख होते ही। एक ही बेक्ति जितनी बार चाहे राश्ष्टपती के पद्खेपर निर्वाचित हो सकता है। कोई पावंदी नहीं है भारत में। राश्ष्पती का निरवाचन समानुपाथिक पिति नेतित पे डाली। और एकल संकमडिये मत पदित्ती के द्वारा होता है राश्पती के निर्वाचन से समंदित विवादों का निफ्टारा उस्तम ने आले सुप्रीम कोड द्वारा किया जाता है निर्वाचन समंदी घोसित अवैद घोसित होने पर इसके द्वारा किये गए कार अवैद नहीं ह तक तक बना रहेगा जब तक उसका उत्रा अदिकारी पद गहन नहीं कर लेता पद धारन करने से पूरू राष्टपती को एक निर्धारित विपत्त पद भारत के मुखने आदीस अत्वा उसकी अनुपस्तिती में उच्छ्टम नियालाय की वरिष्ट नयादीज के सम्मोख सपत लेनी पड़ती है तो याद रखे पद्धारन करने से पूर वराष्टपती को एक निर्धारित पिवत पर भारत के मुख नयादीज यह अत्वा उसकी अनपत्तिती में उच्टम नियालाय की वरिष्टम नियादीज के रूम में के सम्मोख सपत लेनी पड़ती है रख्टपती निमने दसाओं में पांच पर से पहली भी त्यागपत लेख सकता है आधारे जो अन्चे 31 में उल्लेके थे वह समिधान का अतिके मढ़ है रख्टपती पर महावियोग राष्टपती द्वारा समिधान के पईरावदानों के उल्लगन पर संसद के किसी भी सधनमर राजसवा या लोगसवा द्वारा उस पर महावियोग लगाया जा सकता है परन्तु इसके लिए आवस्क राश्ट है कि राश्पती को 14 दिन फहले लेकर सोचना दी जाएगी जिस पर उस सदन के एक चोथाई सदस्मों के हस्ताप्छर होंगी संसद के ऐस सदन जिसमें महावियोग का पिस्ताप फिश है कि दो तिहाई सदस्मों दुखार ने पर पिस्ताप दूसरे सदन में जाएगा जब दूसरा सदन राश्टपती पर लगाए गए आरूपों की जाच करेगा या कराएगा ऐसी जाच में राश्टपती के ऊपर लगाए गए आरूपों को सिद्ध करने वाला है फिस्ता दो तिहाई वहमत से पारित हो जाता है तब राश्टपती पर महाव्यूप की पिक्रि पांच वर्स की समाप्ति से पूर हो तो निर्वाचन पदावदीस की समाप्ति के पहले ही कर दिया जाएगा अनुछित वासाट ठेकित है किन्तों यह उसे पूरा करने में कोई बिलंग हो जाता है तो उसे राज अंतराल ना होने पाई इसके लिए उबंद है कि राश्पति पद की अधी थी समाप्त हो जाने पर पी तक तक पर बना रहेगा जब तक उसका उत्त्राधिकारी पद बतारण नहीं कर लेतां अनुछे 538 कार लें ऐसी दसा में उपर राश्ट्रपती कि रूम में कार नहीं कर सके हैं देटके बेतन बत्लों की बात करें तो राश्ट्रपती का मास्क बेतन पांच लाग विए है ठीक है पहले 1.10 लाग था लेकिन अभी 2019 की इस्तिती बताराओं तो 5 लाग हुए राष्ट्रपती का वेतन आयकर से मुप्त होता है राष्ट्रपती को निशल्ट निवास संस्थान वसंसथ द्वारा सुईक्रत अन्न भत्ति फिराप्त होती है राश्टपती के कारकाल के दौरान उसके उनके बेतन तथा भत्ते में किसी बिखार की कमी नहीं की जाए सकती है राश्टपती के लिए नौ लाक रोपी वार से फैंसन निर्धारित की गई है ठीक है अब राश्टपती के अधिकार या कर्टब्गों की बात करते हैं तो नीकती समय मंदी अधिकार राश्टपती ही निमने की निकती करता है भारत के महने आवादी राज्यों के मद समन वे के लिए अंतराजी ये परीशत के सदस्थों की संगिये लोग सिवायोग के अध्यक्ट और सदस्तों की संगिये छेत्रों के मुक्त आयोगतों की बित्त आयोग के सदस्तों की बासा आयोग के सदस्तों की पिछडा वरक के आयोग के सदस्तों की अल्ब संख्यक आयोग के सदस्तों की भारक के राजदूतों की, अन्न राजनाइकों की, अंसुछिज छित्रों के पिसासन के संबन्द में, रिपोर्ट देने बाले आयोगों के शदस्ञों की निप्ती करता है। विधाई सकतियों की बात करनें। तो राघ्वति शंसुष का अभिन् अंग होता है। इसे निम्ने बिढ़ाई सकती हैं परात्तिती संसत्त की सत्त को आहुद करना सत्तावसान करने लोगसभा भंग करने समंधी अधिकार हैं इसके पास संसत्त के एक सदन में या एक साथ समलेत रूप से दोनों सदनों में अभीवासन करने की सकती हैं इसके पास लोक सभा के लिए पितेग साधार निर्वाचन के पश्चार पिथम सत्त के प्यारम में और पितेग बर्ष के पिततं के आरम में संबलेत रूप से संसद में अभीवासन करने की सकती है संसत् द्वारत बिदयक राष्ट्ति के अनूम इन के बाद कानुन बनता है याद रुकना उसके पहले तक बिदयक रहता है संसत्म में निमने बिदयक को पेंस करने से के लिए राष्ट्ति की पूर अनुवत्ती ज़रूरी रहता है किसी राज्य का निर्वाड और वर्तम राज्य की छित्रों शीमाओं या नामों में परीवर्तन समंदी विद्धान अनछे 10 में 110 में इसका बड़न धनविद्धा संचित निदी से मैं व्याय करने वाला विदियर अंच्छे 173 में ऐसे कराधान पर जिसमें राज जहित जुड़े हैं प्राधान डालने वाला विदियर राज्यों की वीच व्यापार वाड़िज समागम पर निर्वंधन लगाने वाले विदियर संसत सदसों के मनुर्णयन का अधिकार होता है जब राजपती को यह लगे कि लोगसवा में आंगल भारतिय समुदायों के व्यक्तियों का समुचित पिती निदित नहीं है तब वो हुआ है वो समुदाय के दो व्यक्तियों कि दो व्यक्तियों को लोगसवा के सतसों के रूम में नमांकित कर सकता है इसी पिकार होए कला साहित पत्तिकारता विज्ञान या सामाजिक सिवा में परयाप्त अनुबावया अध्यक्षता रखने वाले 12 व्यक्तियों को राजिसवा में नाम मनुनीत कर सकता है तो लोगस जारी कर सकता है जिसका पिरहा और संसत के अतिनियम के समान होता है इसका प्रिवाव संसत कि सत्त सुरूम होने के च्छा सपताय तक रहता है परन्तु राश्ट्पती राज सूची के प्रिसाइब पर अध्यादेश जारी नहीं कर अध्यादेश नहीं जारी कर सकता है जब दो अनितिक सक्ति, दूसरे देशों के साथ कोई भी समझ होता या संधी राष्टपती के नाम से ही उपकी जाती है, राष्टपती विदेशों के लिए भारती ये राजदूतों किनियुक्ती करता है, भारत में विदेशों के राजदूतों किनियुक्ती अनुदन करता है, इसका चमालान की सक्ती की बात करें तो सम्हिधान के अनुचे 203 कि अंतरगर राश्पती को किसी अपरात के दोसी ठराए गए किसी बैक्ति के दंड को च्छमा करना उसका परिलंबन, परिहार या अलगूकरंद की सक्ती राश्पती के पास है राश्पती की आपातकाली सक्ती की वाक्त रहें तो आपातकाल से संबंजेते उबंद भारतिय समिधान की भाग भाठारे में अनुचे 352 से 360 के अंतर गते मंती पंसेत की परामाश से राश्पती 3 प्रकाल की आपात लागू कर सकता है यह दिया बाहे आकमण या ससक्त विद्धो की कारण लगाया गया आपातकाल 352 राज्यों में समिधान की विफल होने से उत्पन आपातकाल अनुचे 356 यानि की राश्पती सासन वित्ती आपातकाल अनुचे तेन सो साथ नियुद्धन अफ़ती दो मार राश्पती किसी सारण निक मात की प्रिशन या उस्तम नहरे से अंचे 143 के अधिन फरामस ले सकता है लेकर वाय या फरामस मानने के लिए बात भी नहीं है कि राश्पती किसी विध्यक पर अनुमती देने या ना देने की नेड़र लेने की सीमा का अवास राश्पती जेवी बिटों का प्यों कर सकता है अब बात करते हैं ंच कि भारत की पहली महळण को राश्पती की दिवा सिंग पात्रली और डक्टर राजन पहसाँ पहले प् sıkक्ता राश्पती नहीं लगाता दो बार बने कि और यृ ट्सटर राधा किस्त्ट लगाता को अज़्यक राश्पती एक बार राश्पती बने कीवल दीक मिक निर्वाचन के समय दूसरे चक्षि की मत गरनना करनी पी थी केवल नीलं संजीब रेटी होते हुए एक बार चुनाव में हार गए फिर बाद में निरगरोद राष्टपती चुने गए थे नीलं संजीब रेटी अब उपराष्टपती की बात करें तो सम्मिधान के 63 के अंसाल बहरत में वर उपराष्टपती होगा जिसका काल काल पांच बर्स होगा सम्मिधान में उपराष्टपती से संबंदित प्रावदान अमेरिका के सम्मिधान से ग्यान किये है भारत का उपराष्टपती राजसभा का पदेन सभापती होता है उपराष्टपती राजसभा का सदस्न ही होता है अता इसे मद्दान का अधिकार नहीं होता है कि तु सभापती के रूम में नेडायक मत देने का अधिकार उसे प्रापत है यह उगता की बात करें राज के लिए तो भारत का नागरे को 35 वास की आयूपुरियों राजसभा का सदस्थन निर्वाचत होने के यह निर्वाचन के समय किसी विकार के लाप के पदपर ना हो वह संतर की किसी सदन या राज के विधानमंडल की किसी सदन का सदस नहीं हो सकता और यदि ऐसा व्यक्ति रूपर आश्ठपती निर्वाचत हो जाता है तो यह समझा जाएगा कि उस सदन का अपना इस्थान पद गेहन करने की तार अरपल दी राधा किष्णा 13 माई 1952 से 14 माई 1907 तक रहे संताउन तक तर दूसरे जाकर उखसें 62 से 67 तक बीवी गिरी 67 से 69 तक गोपाल सरूपाथा ए 59 से 74 तक बीडी जत्ती ए 84 से 89 तक मुहम्मद हिदायत उल्ला उनक्तर से 84 तक राम स्वामी बैंकर ट्रम 84 से 87 तक संकर द्याल सर्मा इस 87 से 92 तक के आर नारायन ए 92 से 97 तक रहे किष्ण कांत ए 97 से 2000 तक बहरो सिंग सिखावत ए 2002 से 2007 तक रहे हमीर अंसारी यह दो हजार साथ से 2017 तह वह वहेंकिया नाइडू 2008 अगस 2017 से अब तक 2019 चल लाए अभी भी हैं बैंकिया नाइड ठीर राष्ट्पती के बद खाली रहने पर उपर राष्ट्पती राष्ट्पती की हैसियत से कार करता है और उपर राष्ट्पती की राष्ट्पती की रूम में कार करने की अधिक तमवदी 6 महीने होती है इस दोरहां राश्ट्पती का चुनाव करा लेना अनिवार होता है, राश्ट्पती की रूम में कार करते समय राश्ट्पती, राश्ट्पती को मिलने वाले बेतन एवं सभी सुपनाय उप्यूग करता है, ठीक, अब बात करते हैं पिधान मंत्री एवं मंत्री परिशनों की केज़या कुरिखक्ते हैं तो समिधान के अंच्छे 74 के अंशार राष्टपती को उसके कारेयों के शंपाधन बाफ सलाय देने ही पैठेसमिधान 45 के मिथम अशार राश्टिक में ere ज़िवार राष्टपती करेगा अन्मन्तियों विन्युक्ति राष्पती पिदान मंत्री की सलाय पर करेगा मंत्री परिचत का सदस नहीं है तो उसे 6 महिने केबाद अन्दर संसत संस बनना अनिवार है नहीं तो उसे उन्हाप छोड़ना होगा तो बिना संसत संस बने च्हेमहिने तक कोई भी पिधानमंत्री या मंत्री रह सकता ठीर आप चाहो तो आप भी बन सकते हैं उसके बाद आपको किसी एक सदन का सदस्वन ना होगा बन जाते हो तो आप आंगे भी आपका कारकल चलता रहेगा और नहीं बनते हो तो उसी दिन आपको पद छोड़ना होगा पद गहरण से फूर्च त्धान मंतरी सायद पितिक मंतरी को राष्टती के सामने पद और गोपिनीता कि सपतलेनी पड़ती है सबी मंतरियों राजमंतरियों और ओं मंतरियों को निस्वरच निवास इस्थान अनिसुपणाय क्राप्त होती ही सब्सक्राइब, विरोत Z GR whether most of a interior to the Dutch group, if think तंदानी सब्हें सब्सक्राइब, आपलद सब्सक्राइब विरोत आविस्वास का विरोत का विस्ताव पारित करें अत्वा उसंवालग से समंठी गुर्दय करें, तो समस्त मंती पर नर्ड को तयाब पर देना होगा अब बात करते हैं वालत की पिधान मंत्रियों के बारे में तो पहले थे बंडे जवाल लाल लेलू ए रहे 1947 से 1964 दूसरे लाल बहादुर सास्क्री जी ए रहे 64 से 1966 तक इंद्रा गांदी जी 1966 से 1970 तक रही है मौरारी जी देशाई 1977 से 89 तक चौत्री चर्ण सींग यह 1989 से 80 तक इंद्रा गांदी जी 1980 से 84 तक राजीव गांदी 84 से 89 तक विसुनात प्रताप सींग ए 89 से 90 चंद सेकर सींग 90 से 91 तक पीवी नरसेंभाराओ 91 से 96 तक अटल भिहारी वाच्पे जी 96 से 96 तक अटल भिहारी वाच्पे दुबारा 95 तरी बने 98 से 99 तक अटल भिहारी वाच्पे तीसरी बार 99 से 2004 तक डॉक्टर मरमुहन से 2004 से 2009 तक डॉक्टर मरमुहन से दोबारा बने 9 से चौदय तक 2009 से 2014 तक वो 2009 चौदय में प्यधान मंत्री नर्द मौदी बने और वो अभी वी 2019 में दो टाइम के लिए वने चौदय से 2019 तक और नर्द मौदी बने 9 मौदी 2019 में भी अभी करेंट में बात कर रहा हूं जो चुना हुए लोकसबा सत्रे भी लोकसबा गे उसमें पीएण मौदी बने प्यधान मौदी बने प्यधान मौदी गुल्यारी लाग नंदा 27 मई 1964 से 9 जून 1964 तक एवं 11 जनवरी 1966 से 24 जनवरी 1966 तक कारवा है प्यधान मंत्री बने थे अब मंत्री थीन प्यकार के होते हैं कैबिनेट मंत्री राज मंत्री और प्रोग मंत्री कैबिनेट मंत्री विवाग के अध्यक्ष होते हैं प्यधान मंत्री एवं कैबिनेट मंत्र को मिला कर मंत्री मंदल का निर्माड होता है पिद्धान मंत्री की सलाय पर ही राष्टपती लोग सभा भंग करता है पिद्धान मंत्री योजनायू का पदेन अध्यक्ष होता था लेकिन सबसे बड़ा कारकाल पिधान मंत्री जवाहला नहिरू करा है बेश सोले साल नो मैने तेरे दिनी तक निकपत पर रहे देश की पिधम महला की पिधान मंत्री विए श्रीर मंति इंद्रा गांदी जी वे ऐसी महली महला रही है जो दो अलग अवदियों में विष्टान मंत्री नहीं है पहली बार गांदी वनी दो वय राज-सभा भी सदस्थी चरत सीन्ग एक मत तैसे पिधान मंत्री रहे जो कभी लोग सभा में उपस्तित नहीं हुए विश्वास मत प्राप्त करने में आसकल होने वाले पितम पिधान मंत्री कों थी विश्वनात कितापसी एक कार काल में सबसे कम समय तक पिधान मंत्री फद पर रहने वाले पिधान मंत्री थी अटल विहारी वाजबे मात 13 दिन केबनीट मंत्रियों में सबसे बड़ा कारिकाल जग जीवन राव करा है जो लगबग 32 बर्स तर केंदिये मंत्री वंडल में रहे जाग जीवन राव ही itu aomay you two Нам है रह संगी ये संसद्स भारत की संसद राश्पती राजशवा लोगसवा से मिलकर बनती है संदर के निमन इसनल को लोगशबह और उस्चय सद्न को राज़बह कहते हैं लोग सवबा को क्या कहते हैं निमन सद्न को किसी करते हैं राज़बत राजसवा की सदस्सों की अधिक से अधिक संख्या 250 होती है, बत्मान समय में 245 है, इसमें 12 सदस्स है, राश्पती द्वारा मनुनित किये जाती है, यह ऐसे बैक्ति होते हैं, जिने कला, साहित, विज्ञान, समासिवा, यह किछित में विसे ज्ञानी या अनुगवी हूँ, राजसवा की सदस्सों के लिए जरूरी है कि उनका नाम उस राज की किसी निर्वाचन चित की सूची में हो, जिस राज से वह राजसवा का चुनाव लड़ना चाहती है, राजसवा का एक इस्थाई सदन है, या रखना, राजसवा एक इस्थाई सदन है, जो कभी भंग नहीं होता है, इसके सदस्सों का कारकाल 6 वर्स का होता है, इसके एक तिहाई सदस्स, पिती 2 वर्स बाद सेवा निवत हो जाती है, भारा का उपराश्थपती राजसवा का पदें सभापती होता है, राजसवा अपने सदस्सों में से किसी एक को 6 वर्स के लिए उपराश्थपती निर्व जाएन नहीं है कि मैं turning वैजसुची कि विश्य को राजसभा में उपस्तित तत्हा Ol Tenemos कि कम से कम दो तिहाई सदस्तों द्वारा समर्फित संकल्व द्वारा राष्तिय अमें नुधित करने का दिख है अनुचित्ती दोसो उननचास किते हैं अब बात कर लेते हैं राजियों एवन संगिये चित्रों में राज सभा के सदस्थों की संक्रा तो उत्तर पिदेश में 31 हैं सबसे जानदा महराश्ट में 19 आंदर पिदेश में 18 तमिलाडू में 18 बिहार में 16 पश्चिंग बंगाल बिहार में 16 पश्चिंग बंगाल में 16 करनाटक में 12 माधपिदेश में 11 गुजरात में 11 उडिशा में 10 उडिशा में 10 उत्तर पिदेश में 31 महराश्ट में 19 आंदर पिदेश में 18 तमिलाडू में 18 बिहार में 16 पश्चिंग बंगाल में 16 करनाटक में 12 मधपिदेश में 11 गुजरात में 11 उडिशा में 10 राजिस्थन 10 केरल में 9 पंजाब में साथ असम में साथ 12 खंड में 6 चछथिस गड में 5 हर्यारा में 5 नमू कसमें में 4 हिमाचल 30 में 3 गोस्त राखन में 3 नागालेंड में एक है Bestuk ऋक्रे में abundi जिनाख्लु ज्वाम में इस और रच्छार में यह संग्रित राचBay चेतरों दस जुपिधान मंत्री बने हैं हिंद्रा गांदी 1966 से 67 तर एच डी देवगोडा 1996 से 97 तर आई के गुज्राल 1997 से 99 डॉक्टर मनमोहन सिंग 2014 से 2004 से 2014 तर ठीव चाल लोग बने ठीव केवल राजसभा को राजसभा में केवल राजसभा को राजसभा में उपस्तित तथा मदान जने वाले सदस्सों के कम से कम दो तिहाई सदस्सों के भूम से अखिल भारतिय सेवाओं का सेजन करने का दिखा रहे अंचित 312 के तर धन विद्याक के समद्ध में राजसभा को कीवल से भारिस करने का दिखा रहे जिसे मानने के लिए लोग सभाब बात नहीं है, इसके लिए राजसभा को 14 दिन का समय मिलता है, यदि इस समय में विध्यक पास नहीं होता तो पारित मान समझा जाता है, राजसभा धन विध्यक को ना तो सुईकार कर सकती है, और ना ही उसमें कोई संसो धन कर सकती है, कोई स प्राजसभा को पहली बार गठन तीन अप्रैल 1902 को उसकी पहली बेटक 13 मई 1902 को यह याद रखियाक पूचले का पूचलिया है दवन एवं दूईब का और लक्षिवीब का राजसभा के पिथम उपराश्क उपसभापती कोंते श्री S.B. किष्णमूर्टी राव अब बात करते हैं लोकसभा लोकसभा संसत का पिथम या निम्न सदन है जिसका सभापती सभापती करने के लिए एक अध्यक्ष होता है लोकसभा अपनी पहली पेटा की पस्चा या था सीख अपने दो सदस्वों को अध्यक्ष एवं और उपात्यक्ष रूब में चुनती है अंचित तहरा में बिता है मूल समिनार में लोकसभा की सदस्वों की संख्या 500 निश्चि सब्सक्राइब निर्वाजित किया जा सकते है यदि राष्पती आंगल भारतिये वर्ट के अधिक्तम दो सदस्वों को मनुनियन कर सकता है बतमार की बात करें तो 545 है इनमें सदस्वों की संख्या 530 सदस 28 राज्ट्यों से और 13 सदस 9 केंदसाचित विदेशों से जमू के इसमेर की बात कर रहा हूं तर्फा दो सदस्वार्ट आंगल भारतिये वर्ट के पितिने दित के रूम में राठ्पती द्वारा मनुनित की जाते हैं अब यहां बात कर लेते हैं हमार रच्षा दस्वों की राज्ट्यों विवब्जांगी ए छेत्रों में तो सब्सक्राइ सब्सक्राइब चाने को शुच्षब करनाटक गुजरात में 26 राजिस्थान में 25 उड़ीशा में 21 के रल में 20 जारकन में 14 पंजाब में 14 36 गड़ में 11 हर्याना में 10 जम्व कशमीर में 6 उत्राकंड में उत्तराकन में केतने हाँच। माचल दिरित में चाह, मेगाले में दो, अरुणाचल अप्पिदेश में दो, गोआ में दो, मडीपर में दो, दो तेख़पुरा, एक सिक्क्यम में एक नागालेट, एक मेजुडा, दिन्ली में साथ, पुडूचेरी में एक, चंडीगर में ना आप लोगों को बता देश से अलग होकर ते लंगाना राज्य बना जिसकी रात्तानी है यद्रावाद जिसमें एक अप्तिस जिले में ठीक है दो जून दोजार चोड़ा को बना था इसमें इसमें साथ सीठें राज्य सीठें है और शत्त्रह सीठें है लोगों तो याद रखना है कि अदिस्सते से forgot सिटें already अमिके स्मीक मूर्याइए ठीक है चेंसा में लोगों कि लोगों कामिंट नमें और अबसावा में साथाून है next आ कि आंग पितिस में कितनी सीटी है बची राजसवा में 11 और लोगसवा में 25 है अब बात करते हैं आगे दिखते हैं कि 2001 में संसत द्वारां पारे 84 वे संविधान संसुधन विद्यक के अन्पार लोगसवा एवं विधान सभाव की सीटों की संख्या लोगसवा के सदस्वों के द्वारां वैस्क मतादिकार 18 वर्ष के आदार पर होता है 18 वर्ष की मत्दा तर इसमें बोट डालते हैं एक सख्वे समिधान संसोधन 1989 के अमसाल भारत में अब 18 वर्ष की आयू प्राप व्यक्ति को वैस्क मताद माना जाएगा पहले 21 वर्ष थी अनुसूचित जातियों लोगसवा में 2010 इसवी तक इस्थानों का सुरक्षत दिया गया कि लोगसवा की सदस्त के लिए अनिवार्व योगतायों की बात करें तो वैव्यक्ति भारत का नागरिक हो उसकी आयू 25 वर्ष को इससे अधिक हो बहारत सरकार अथब किसी राज सरकार के अंतर गतुवह लाप की पतपर ना हो वह पागल या देवालिया नहो लोगसवा का मंत्री परसर लोगसवा के पिती सामुवे ग्रूप से उत्तर दाए होता है अंचित पर चत तर तीन के तरे पिदान मंत्री के परदमास की आदार पराखपती द्वारा लोगसवा को समय से पूर्ण भी भंग किया जा सकता है ऐसा आप तक आट बार हो चका है 1970 में, 1987 में, 1989, 1984, 1989 में, मार्च 1991 में, दिसंबर 1997 में, अपरेल 1999 आपातकाल की गोष्णा लागू होने पर बिदी वारा संसर लोगसवा की कारकाल में बिद्धी कर सकता है जो एक बार में एक बरस के से अधिक नहीं हो सकती है 2016 में, लोगसवा का कारकाल दो बार एक एक बरस के लिए बढ़ाये जाते हैं ठीड लोगसवा विम्राज्यसवा के अधिवेशन राष्पती द्वारा ही बुलाए जाते हैं इस्तिकित किये जाते हैं बुलाए हो इसकिर लोगसवा की दो बैटकोंक में छे माल से दिकंतर न बुलाए जाता है विद्यक एक सदन में से पारित होने के बाद जब दूसरे सदन में जाये तव दूसरे सदन द्वारा विद्यक आसविकार कर दिया जाए वो विद्यक पर किसी किये जाने वाले संसोधन के बारे में दोनों सदन अंते मुरू से आस हैमत हूं दूसरे सदन को विद्यक पराप्त करन होने की तारीख से उसके द्वारा विद्यक पारित की एविना 6 माई से अद्यक्ष बीद गए हूँ तो यह से अनब्यक्ति पीठा सीन होगा जो बेठक में उपस्ती शद्रस्वारा और धारित किया जागी धन विद्यक धन विद्यक के समद्ध में लोगसभा करनेडर अंतिम होता है इस समद्ध में सिवत अडियवेशन की विवस्ता नहीं है समिधान संसोधन विद्यक पर सहिप्ट अडिवेशन की विवस्था नहीं है, समिधान संसोधन विद्यक दोनों सद्रों में अलगलक पारित होने चलिए, लोगसवा के पदादीकारी अद्यक्ष्य एबंग उपाध्यक्ष्य की बात करें, तो समिधान के अंचित 93 गेमसा, ल पहिम ही अपने सदस्तों में से एक अध्यक्ष और एक उपाध्यक्ष का निर्वाशन करती है अध्यक्ष उपाध्यक्ष को और उपाध्यक्ष को तैपकत देता है लोगसवा के अध्यक्ष अध्यक्ष के रूम में सपत नहीं लेता है बलकि सामान सदस्त के रूम में सपत ल लोग सभा कि पहली बैठक होने तक रिक्त नहीं करती लोग सभा में अध्यक्ष की अनुपस्थित्रिमें रात्पति द्वारा बनाएगे वरिष्ट सदस्सों का पैनल में कोई ब्यक्ति पीठा सीन होता है इस पैनल में आम तोर पर छे सुदर सुदे हैं हम बात करते हैं लोकसभा अध्यक्ष की बाद तो पहले गड़ेश वासुदेव मावलंकर थी अंंसें अयंगर दूसरे में अंंसें अयंगर सीन duż मक richtige शाथी में नीलं संजीब रेकली घृवी रवी राय नौभी में दस वी में सवराइसीं पार्टल, ग्यार में पीए संगमा, बारह में में जी एस स्रीबाल योगी, तीरह में GM स्रीबाल योगी, मनुखल Gajananda जोशी, शौदे वी में सोनात थी सेटर जी, पांच वी में थे 100, पंद्रह में में मिराकुमार, और सोले में थी सुमित्रा महाजन और सत्रवी में ओम बिला ठीज़ा तो मेरा कुमार की बाद आई सुमित्रा महाजन और उसके बाद ओम बिला लोकसवाज अध्यक्ष की कार एवं अधिकार की बात करें सदन के सदस्टों के पिसंद को सुईकार करना उन्हें नेमित करना या नियम की विरुद गोसित करना ये विशाइक को लेकर पिस्तुत किया जाना वाला कार इस्तिगन पिस्ताओ अध्यक्ष की अनुर्ती से पेश किया जा सकता है वह विचारा दीन विद्यक पर वहस रुपा सकता है संसर सदस्टों की को भासर देने की अनुर्वती देना और वहसर का क्रम वह समय निर्दायत कर की कि विविन बभी दो कि समानता की स्थति में नईर सवाध्यक्ष क्लिए 600 व राश्ट्पती के मद्द होने वाला पत्ते ह्युमाद्यक्ष कर नहीं, राष्टपती द्वारा विचार नहीं किया जाएगा कि अमीर के राष्टपती भारत संस्थ में बोले डीडी आईजन ओवर 1960 में जीमी काटर के 1970 में दिली विल क्लंटन 2000 में वराकुमामा 2010 में अमेरिकी की राष्टपती जो भारती संस्थ में नहीं बोले अमेरिकी राष्टपती जो भारत आये लेकिन संसर नहीं कहुंची रेचार्ड नेक्षं नेक्षं में और जॉर्ड डव्लू प्रोस 2006 लोकसवाब में विपक्च के नेता को राचकोस से बेतन पराप्त होता है तथाओं से कैमिनीट इस्तर के मंत्री के समान समस्त सुग्दाएं पराप्त होती है फित्थम लोकसवाब का कारकाल 17 अपरेल 1902 से 4 अपरेल 1967 तो रही थी फित्थम लोकसवाब पद्यक्ष्टे जेवी मावलंपन विपक्वाब उपाद्यक्ष्टे अनंत सैनम छित फल की दिरिष्टी से सबसा बड़ा लोकसवाब छित संससर्दस संब्सक्राइब कुछ विषिस बात हैं तो किसी सदस संसर की योगता अत्वयोग आयोगता से सम्मद्स पैशिन काहंति मिनेता है विए निश्चिक चुणा आयोग की सलाय से राश्पति करता है एक समय एक ब्यक्ति के वल एक ही सदन का सदस रह सकता है यधि जीवेशनों से अनुपर्श्तित रहता है तो सदन उसकी सदस्ता समाप्त कल सकता है संसत को संसत की संसत की बैठके पूर या बाद चारीज दिनों की अवधी के द्वरान गिरपतारी से मुप्ति पजान की गई है गिरपतारी से या मुप्ति के वर सिविल मामलों में है अपर आधिक मामलों या निवारक निहूत के विदी के अधीन गिरपतारी से छूड नहीं है ठीड़ अब हम बात करते हैं भारत की संचित निधी के बारे में संचित निधी अनुचे 266 एक में बढ़ थे भारत की संचित निधी पर भारत ब्या निम्ड है इसमें राश्टपती का वेतन बद्दा और अनव्या के सबाप है सर्वच नियाला है यहाय की सियाद़ नशात ब्याय नियाला द्धवारा की घ्कीया 55 है कोई अन्य वै जो सम्भिधान द्वारा या संस्तष्ट विधी द्वारा इस विकार भारत गोश्एक करें यह भारत की संचत नीदी में संचित नीदी में है म συνगैं याद रुखे बारत की संचितनी लिए किसे निदी क्याँ Pendant के की आकस्मिक्ता निदी का 200 सरसर संसद और राज विधार मंडल को यह था इस्तिती भारत या राज की आकस्मिक्ता निदी सरजित करने का करने की सक्ति देता है यह निदी 350 द्वारा गठित की यह निदी कारिपालिका के विवनाधीन है जब तक विधार मंडल अनुपूरक या अत्रिक्त या अधिक अनुदान द्वारा ऐसे वैं को सुराधीक्त नहीं करता तब तक समय समय पर अनवेक्चित व्याय करने की प्योजन के लिए कारिपालिका इस आनुदी में कितनी रकम हो यह समुचित विधान मंडल भी निमित करता है मब करते हैं मारत का महानयाइवादी इसका वर्डनशी 46 में भारत या घं़ानयाइवदी सर पित्व म्धारा भारत का महानयाइवादी स Verf Hammond तो संसत का सदस होता है नहीं मंद्री बंडल का सदस होता है लेके लाक किसी भी सदन में अधपा उसकी सबतियों में बोल सकता है कि उसे मत देने का अधिकार नहीं है अंचित महा नियावादी की नियुकती राश्पती करता है तथा हुआ उसके पिसाद परेंद पल धारन करता है पिसाद परेंद का मतलब जब तक राश्पती चाहे तब तक नियुकती रह सकती है उसकी कभी भी राश्पती अठा सकता महा नियावादी महा नियावादी बनने के लिए वही आरता है योगता होने चाहिए जो उच्छतम नियाल है कि नियायधीस बनने के लिए होती है महा नियायवादी को भारत के राजचेत के सभी नियाले हमें सुनवाई करने का अधिकार होता है आगे बात करते हैं महा भारत का नियंतक एवं महाले का परिप्चक अंचे अड़ताली एक सवहिंक्यां तर बढ़े थे नियंतक महाले का परिप्चक की निवक्ति राष्ट्वती करता है किंदू से पद से संसत के दोनों सदनों के समा वेधन पर ही हटाया जा सकते हैं उसके आधा सावित कदाचार या आस्मर्थ पता होंगे हो सकेंगे तो याद रखिए भारत की नियंतक महाले का परिप्चक की निवक्ति राष्पति करता है लेकिन उसे हटाना संसत के दोनों करने कि 33 से 6 वर्ष तक हो सकी लेकिन यदि इससे पूर्ट 5 वर्ष 65 वर्ष की आयू परात कर लेता है तो यह आवकास ग्याण कर लेता है यह सेवा निवक्ति की कि पस्चाथ भारत सरकार की अधिन कोई पंध धाराण नहीं कर सकता है नियंतक महाले का परिक्चर सारवजने संचित निदी से किये गए सभी वे विधी के अधिन ही उए इस बात की सभी परिच्चा करता है सीएजी महारत का नहींतक महाले का परिच्चर अब बात करते हैं सम्मिधान में संसोधन की बात सम्मिधान में संसोधन तो सम्मिधान के नुच्छे तीन सो और शट में संसोधन की पिक्रिया का उल्लेक है इसमें संसोधन तीन विधियों को अपनाये गया है ताधारन विधी द्वारा संसुधर संसत के विशेष बहुमत से और संसत के विशेष बहुमत फिलस राजी के विधान मंदलों की स्विकिती से तो बात करते हैं सबसे पहले साधारन विधीरवारा संसत के साधारन विधीरवारा संसत के साधारन बहुमत द्वारा पारित तथा उपस्थित और मत्दान में भाग लेने वाले सदस्थों की दोवट्ट दो तिहाई मतों से विद्रियक फारित हो जाए तो राश्पती की स्विक्ति मिलते ही वह संसोधन समिधान कांग बन जाता है नियायपाल का तथा राजी के अधिकारों ततक सक्तियों जैसी कुश्क विस्ष्ट बातों को छड़ कर संमिधान की अर्ण सभी विवस्थाओं में समिधान के अनुच्छेदों में संसोधन के लिए विद्यक को संसद के दोनों सदनों के विस्ष्ट बातों तथा राजी के कोल विद्हान मंदलों में से आधि द्वारा आधे द्वारा सुईकित सुईकिती आवस्ष्ट है इसको द्वारा किये गए संसोधन प्रमों के विस्षाओं इसमें राष्ट्पती का निर्वाचन अनुचित चंगुन किता है राष्ट्पती निर्वाचन की कारपती अनुचित पच्छमन में संगी कारिपालिका सक्ति की का विचार विस्तार राजगी कारिपाल का सक्ति कप्षा के दसासे छेत्रों के लिए इनको उचने आले संगरिय नियाइपाल का राज्यों की के उचने आले संद एवं राज्यों में दिधाई संबन साध्वी अनसुची का कोई विसर संसद में राज्यों का पिती निदित समिधान संसोधन की पिक्रिया से संबंदित उभबन तो रहे नियाई बालका चलिए तो अब बात करते हैं लोग नियाई बालका के बारे में भारत के नियाई बालका तो सबसे पहले देखते हैं सरवुच नियाले भारत की नियाएक विवस्ता एक हरी और एक इकरत है जिसके सर्वोच सिखर पर भारत का उच्छतम नियाला है उच्छतम नियाला है दिल्ली में इस्तित है उच्छतम नियाला है कि इस्थापना गठन अधिकारिता सक्तियों की विनिवय से संबंदत बिनी निर्मार की सक्ति बाहर तीय संसत्य को परापत है, उच्टम नयालाय के गठन संबंदी फिराव था, अनुचे 124 में दिया गया, उच्टम नयालाय में एक नयादीस, एक मुख नयादीस और 30 अनयादीस होते हैं, लेकिन अभी करेंट 2019 की बात करें, तो एक नयादीस पिलास 33 अनयादीस, टोट कुल आठ नयादीसों की विवस्ता समिधान में मूलता की गई थी, तो याद रखना, मूलता कितने की गई थी, एक मुख नयादीस और साथ अननयादीस मिलाकर कुल आठ की, बाद में काम के बढ़ते दवाव को देखते हुए, उच्टम नयाले अधिनियम में संसोधन का न मतलब 1960 में यह संख्या पुना बढ़ाकर 14 कर दी, 1978 में यह 1886 में 26 हो गई थी, और कैंसरकार ने 21 भरवई 2008 को विश्तम नयाले में मुख नयादीसों की अतरिक्त नयादीसों की संख्या 25 से बढ़ाकर 30 कर दी गई थी, इन नयादीसों की निवक्ति कुन करता है, राश्पती उश्तम नयाले के नयादीस बनने के लिए नियुनतम आयू, सीमा निर्धारित नहीं की गई है, एक बार निफ्थ होने के बाद, इनके आवकास ग्याद करने की आयू कितनी है, 65 बरश्तम नयाले के नयादीस सावित, कदाचार, तथा आसमर्थता के आधार पर संसत के पित इस बहुमत से फारे समावेदन की आधार पर लाजपती की द्वारा हटाए जा सकते हैं उच्टम नयाले के मुख नयादीस को याद रखना अभी करेंट में 2019 की बात कर रहा हूं पहले एक लाक रुपे थी पिती माय लेकन अब हो गई है दो लाक असी हजार और अन नयादीसो होगे किसी 70 तक अधीप नयालेमें लगाता कमसे कम पांच वर्स तक नयादीस के रूप में कार कर्शुका हों या किसी उच्च नयालेमें या नयालेमें लगाता अ 10 बर्स अहलब तक वकालत नहीं कर सकते हैं उच्छतम नेया लाएं कि नियादीसों कुपद एवं गोपनियता की सबत कुंत लाता है राष्टपती मुक्ड नियादीस राष्टपती की पूर फ्राइकिती लेकर दिल्ली के अत्रिकते अन्ने किसी इस्तान पर सर्वोच नयालायके की बेठक बूला सकता है अब तक हैंदराबाद और सरी नगर में इस प्रेकार की बेठक आयुजित कीजा चुकी है अब उच्छतव नयालायके चेतरा दिकार्ए की बात करें तक प्यारम में जेत्ता दिकार यह अन्यमिन मवं ब्राप्त है भारसंग तथा एक या एक से अधिक पिज चेरियों के बीच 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 में 2 या 2 थे यदिक राज्यों के मेश पाधिक जिसले उनके बैधानी अधिकार का पिसन नहींत हो फियारमपिक, चित अधिकार के अंद्गत उच्छन आलाय उसी वीबंदों के लिए स्विकार करेगा जिसमें किसी तत्याविदी का पैसे सामिल हो फिर बात करते हैं अपीलिये चित्त अधिकार तो देश के सबसे बड़ा है अपीलिये नियालाय कुन सा है उच्छतम नियालाय इसे भारत के सब कि उच्छ नियालाय के उन्हेड़ेयों की बिरूद अपील सुनने का अधिकार है इसे के अंतर के सम्मिधाने को दीवानी फौजदारी पिकरन आते हैं अंगलाय परामस दात्त्री स्चेत अधिकार है राष्ट्पदी को यह अधिकार है कि हुआ स्टार विजन एक महत्तिके वेवादों कर उच्प नियालय का परामस मांग सकता है अनुचे 143 के तर्ष नियालय के परामस को स्वीकार या अस्वीकार करना राष्ट्कति के वेवेगप नहिवा करता है अगलाय कुनर विचार सम्बंदीत छित अधिकार समीधान के अनुचेत 137 के अनुशार ते द्वारा किये गए आदेश या नेड़े पर पूनेर विचार कर सकी तथा यदि उच्छे समझे तो उस्त में आवस्च परीवेतन कर सके अभी लेग नियाले समीधान के अनुचे 139 उच्छ नियाले की अभी लेग नियाले का इस्थान पिदान करता है इसका आसा है कि इस नियाले के नेड़ा सब जगे साक्छी की रूम में स्विकार के जाएंगे इसकी प्रमाढों कीशत में प्रिसंद नहीं किया जाएं ते यह मौलिक अधिकारों आख राइत का उच्छ क्ण के मौलिक अधिकारों कर राप出 इस 32 सर्वोच न्याले को विशेश रूख से उत्तरदाई ठहराता है क्यों है मौलिक अधिकारों को लागू करने के लिए आवस्य कारवाही करें न्याले मौलिक अधिकारों की रक्षा के लिए बंदी पत्यक्षी करन फ्रहमादेश पितिसेद अधिकार प्यक्षालेश और उत्पेसर के लेग जारी कर सकता है आगे बात करते हैं ऊच्छनाला है समिधाले के अनुसे तितेक राजी के लिए एक ऊच्छने प्यक्षा नमखचे 221 कि लेकिन विदिद्वाराइथ दो या दो से अधिक राजियों और किसी संग्राजी छे 들어옼मादी सह कर सकती है अनुछे 231 किता है जैसे बात्मान में पंजाब हर्याणा का असम चंडीगर है असम नागलन मेगाला है मडीपुर तिपुरा मेजुरम का पहले एक ही था अरुनाचर पुदिश का वेकिन आप अलाग लग करती हैं महराश्क गुआ का जैसे दादनगे अविली इनका एक है प 25 उचने आलाए हो गए पहले 21 थे के अंदसासे पिदेशों में केबद दिल्ली में उचने आलाए है इते एक उचने आलाए का गठन एक मुख नयाई दीस तथा अन नयाई दीसों से मिल करव भनता है इनकी निपति कुन करता है राश्ट्वती निया दीसों की संख्या की लिए हमताव तो भारत का नाग्रेश को कम-से-कंद्स वर्स तक नियाईक पत ध्रण कर चुका हो तता किसी या अत्वा किसी उच्छ न्यालाएं में या एक से अधिक उच्छण्य लगाता दस वर्सों तक अधिवक्तर आओ अधिवक्थ म्यों को aussi अदिस को उस राज्य जिसमें उचनेयला इस्तिते का राज जिपाल उसे पद की सफ़त दिलाता है अब यहीं बात कर लें थे में लोग अदालत की लोग अदालत कानूनी विवादों के मैंत्री पूर्ण समझोते के लिए बैधानिक मंच है विदिक सेवा परादीकर्ण अद दारन के लिए इस्पायि लोग अदालतों की स्थापना के लिए परावधन करता है ऐसे पुझदारी विवादों को छोड़के जिनमें समझोता नहीं किया जा सकता है देवानी पूझदारी राजशा पादालतों में लंबिद सभी कानून विवाद मेंत्री पूर्ण समझ थिखार कर सकती हैं लोक अधाल्त रखी दिवाझी न्यालंय की सभानी दोनों फक्षों पर लागई हो। यह न्याडर अंतिव होगा, लोक अधाले दोरा दिये गए न्याडर पर कि विरुद अपीर नहीं की जा सकती हैं देश के सभी जिलों में इस्थाई ततंसात्र लोग अधालते इस्थाबित की गई है आगे बात करते हैं उच्छतम नयायदीसों का आवकास गयर करने की अधिक्तम उम्मिसीमा है 65 वर्स याद रखिए लेकिन अन्य नयायदीस की 65 वर्स है और अन सकते हैं उच्छतम नयायदीस को उसी प्रकार आपदस्त किया जा सकता है जिस प्रकार उच्छतम नयायदीस पद मुक्त किया जाता है जिस व्यक्ति ने उच्छतम नयायदीस में इस्थाई इस्थाई नियादीस के रूम में कार किया है वह उस नियालय में बकालत नहीं कर सकता है किंदू है किसी दूसरे उच्छ नियालय में बकालत कर सकता है राष्टकती आवज सकता अनुसार किसी उच्छ नियालय में नियादीसों की संख्या में बिद्धी कर सकता है अतरिक निय प्रबूत कर सकता है उच्तम नयालय एक अभिल्यक नयालय होता है जिसके डेड़ाइ अधिकारिक माने जाते हैं तथा उसके आधार पर नयालय अपना नयड़ा दिता है भारत में मुख नयादीज से प्रावस कर राठपती उच्छतम नयालय कि किसी भी नयादीज का इस्था मुंबई मुंबई की स्थापना कोई 14 अगस्त 1862 में इसका नया च्छित क्या है तो महराष्ट ग्वा दादर रा एवन नागर हवेली इसकी खंडपीट का है मुंबई की खंडपीट है नागपुर फड़जी और और औरंगाबाद में ठीक फिरे दूसरा है मारा कलकत्ता क इसकी स्थापना दो जुलाई 1862 में इसका नया च्छित्य पर्ष्यमंगाल एंध्यवान एवन निपोवार दूसरमों कोलकाता की खंडपीट है पोड़ बिलेयर में भिरमणकारी है ये तिर फ्रे तीसरा है मद्रास इसकी 5 अगस्त 1862 में तमिलनाडू फुरूचरी है इसक इसकी खंडपीट है मदूरे में ते मुख पीट इलावाद की स्थापना हुई 11 जून 18 सच्छे आ सकना उत्तर पिदेश में इसका नयाक्चित इलावाद इसका मुख पीट है और लगनव है इसकी खंडपीट आगे बात करते हैं तो कि उसके बाद आता है पंजाब इसकी उस्थापनावी 15 अगस 47 और इसका नयाक्चित पंजाब हरीयाणा चंडीगं़्य इसकी मुख पीट है चंडीगं़ कर्णाटकáfic चटठा कर्णाटकक 8- légborn 1854 में इसकी सथापना अगे कि TikTok पेन ना तक इसका नियाएक्षे इसकी मुंख पीठ बार गंगलौ इन परहें पत्तना इसकी को 12今日 सेप्टमबर उन इसाथ को पिहार है इसका नियाएक्षित पक्तना में इसका मुंख पीठrang बंस्या driftikえっ इसकी के अठाटई इस श् preciso जम्मू-कस्मीर है इसका न essence और इसकी मुहःत्य है जम्मू-कस्मीर हो है को आगए बात कर्ते हैं गौंदर इसकी इस्थापनावी एकर्ड़ एक मार्च इसका नियाक्षित ओगवाटी है इसकी मुख पीट खंड पीठ है इसकी कुहिमा आईजोल और इडानगन उडिशा उडिशा इस्थापना हुई तीन अप्रेल इसका नियाक्षित उडिशा है इसकी मुख पीठ है कटक में राजिस्थान इसकी स्थापना हुई 21 जून 1990 को इसका नियाक्षित है राजिस्थान इसकी मुख पीठ है जोदपुर में और खंड पीठ है जैपुर में तेलंगाना तेलंगाना की स्थापना हुई 5 जुलाई 1901 को तेलंगाना है इसका नियाक्षित हैदरावार इसकी मुख कर पीठ है कि अगे बात कर दें मत्विदेश मत्विदेश की स्थाफनावी दो जन्वरी 1934 में मत्विदेश इसका न्याइक चित जबलपुर इसकी मुखपीट खंडपीट है इन दौर गुवालिया केरल निस अंठाउन में इसकी स्थाफनावी केरल एवं लच्छिदीप इ कुछी में है इसकी मुखपीट और खंडपीट है पोड गुजरात एक माई 1960 में हो इसकी स्थाफना गुजरात में इसका मुखचित इसका न्याइक चित और एहमदाबाद है इसकी मुखपीट दिल्ली इसकी स्थाफनावी 31 अक्तूबर 1966 दिल्ली इसका न्याइक चित और हुस्तापना हिमाचलकिस है क्या का इसका मुख्य मुख्य नियुक्य है डिल्ली है सोलै मई 1975 स्थापना stže मैं इसका निया अग्टव इसकी मुख्य पीट है आगे बात करते हैं कि उत्त्राकंड मों नोर्ष दोजार को इसकी स्थापना हुई ऊत्रा-कंड़ इसका नियायक्षित। नैनी ताल में इसकी मुख्षपी। है जार खंड पंद्रह नमंबर दोजार कुई इसकी स्थाफना जार फ्रेंड इसका निया एक्षेत है राची में इसकी मुख पीठ धारवाड गुलबरगा में इसकी खंड पीठ है 36 गड़ एक नमंबर 2000 को इसकी स्थाफना इसका निया एक्षेत बिलासपुर में इसकी मुख पीठ है मेगाल है 23 मार्च 2013 को मेगाल है इसका निया एक्षेत इसकी मुख पीठ है सिलोंग में खंड पीठ है और अंगाबाद धानपुर पढ़जी में इसकी स्थाफनावी 26 मार्च 2013 में इसकी मुख पीठ है मड़ीपुर 25 मार्च 2013 को मड़ीपुर में इसकी मुख पीठ है आंद्र पिदेश एक जन्वड़ी 2013 आंद्र पिदेश में इसकी निया एक्षेत है अमरावति है मुख पीठ देश अभी थे उच्छतन नियालय 25 और उनके स्थापना और पीठ मुख पीठ और नियाएक पीठ चलिए हम बात कर लेते हैं उच्छतम उच्छ नियालय का छेत अधिकार सो अक्याई के ऊच्छ नियालय का सीत्त अधिकार देखते हैं श्यारम भी छितन अधिकार प्यतेक रिच्छ के कुणोर नौकाल फिकत रिट नेक्ष्ट अगर्णाय की ङमऌत पा लिए नियाख देश, आधिकार करव,ंद्दी पिठ प्रमादेश, निसद फेलें तथा अधिकार प्यक्षा कि लेक जारी करने का अधिकार है, फिर अपीली अधिकार है दूसरा, फॉर्जदारी मामलों में अगर सत्म नाधिस ने मित्यदर दिया हो तो उच्टब उच्जज नthern die में उसके विरूत अपील हो सकती है, फिर दीवाणी मामलों में उच्छ नयालय में उन सब मावलोग की अपील हो सकती है जो पांच लाग रुपया या उससे अधित संपत्ती से संबद्ध हो उच्छ नयालय पेटेंट और डिजाइन उत्तरा अधिकारी भूमी प्राक्ति दिवालियापन और संरक्षत संरक्षकता आधित मावलोग में अप विचारा दील है वगधिके किसी सारगर्वित निफिसंत से समध देत है उसे अपने या अस्तांत्रित कर अपने पास या OST나 है को देता है या विधी से संब्द्ध फिसन को निप्टा कर अधीनस्त नियालाय को नेड़ लेख के लिए बापस भीद देता है फिसास की अधिकार उच्छ को अपने अधीनस्त नियालायों में नेउक्त फदावन्यत पदुनती तर्चुट्टियों के संब्द में नियम बना हो सकती है अब बात करते हैं। राज जी की करिफाल का कि बारे मिश में देखते हैं hut संवीन आन के बहुत 6 में राज साथसर्ण के लिए प्रायोधन किया गया है , और यह प्रायोधन सभी राज्यों के लिए लागू होगा है आपको जैसा भी पता है कि जम्मू कस्मीर को 2019 में दो भागों में माट दिया वह यहां से पित्सेस अधिकार का सभी अधिकार कटम कर दिये गये हैं राजपाल दो या दो से अधिक राज़्यों का राजपाल नियुक्त किया जा सकता है राजपाल की नियुक्ति राजपाल की योगता के बारें बाक है तो राजपाल पद पर नियुक्त किये जाने वाले ब्यक्ति में निम नियुक्ताय होना निवार है वह भारित का नागरिक और 35 वर्स की उम्मिद पूरा कर चुका हो किसी पिकार के लाप के पदपर नहीं हो वर राजवी धन सबा का सदर से चुने जाने यूख हो राजवाल की नेकती राश्चपती द्वारा पाँच वर्सों की पर्मत ग पिसाथ परेंद प्तधारन करता है राजवाल का वेतन की बात करें आपको बता थे कि राश्चपती का वितन हो गया बढ़ा के फ मंसदिरग कि उप त्राश्चपती का च्मीद राजव aesthet है है साड़े तीन लाख ठीक वित्त्य बार्स 2018-2019 में यह बढ़ा दिया गया था ठीक कि तो याद रहना साड़े तीन लाख है राजपाल का वितन अब आगे बात करते हैं राजपाल का वितन एक साड़े तीन लाख है यदि लुक्ति दो याद उसे दिक राजपाल का एक ही राजपाल है तो तब उसे नियाला है तब उसे दोनों राजपालों का वितन उस अनुपात में दिया जाएगा जैसा कि राश्पती निर्दारिश करें आंगे बात करते हैं राजपाल फद्गेंद करने से पूर्व उच्छ नेन कि मूख निया जिस्ट अफवा वरिष्तक्र कि के सम्मौख अपनी पद की सबत लेता है तो राजपाल की उन मुख्तियां तो विषेददिकार 're को हुई अपने पर कि सक्तियों के वह किसी नियालय के प्रआफ यह करता कि में लिए कोई सिविल कारवाही करने से पहले उसे दो माहे पूर सूचना देनी पड़ती है राजपाल की सक्तियों की बात करें तथा कारें की तो कारिपाल का समधी कारें राजपाल के समस्त कारिपाल का राजपाल के नाम से किये जाते हैं राजपाल मुकमंत्री को तथा मुकमंत्री की सलाय पर उसकी मंत्री फशुचत के सदस्सों को नेपत करता है तथा उन्हें गव्ष दिलाता से राजपाले जैसे महादी विक्ता राज लोग से वायोग कि अध्यव्ष तथा सदस्यों की नियुक्ति करता है कि नियुक्ति के सबंदे में राश्पणी को परामस दिता है राजपाल का दिखा रहे हैं कि वह राज की साथन के संबंद में मुकमंत्री से सूचना पराप्स करें जब राज का पिसासन सम्मिधान इक तंत के उसा ना चलाया जा रहा हो तो राजपाल राश्पती से तो राजमें राश्पती साथन की सेफारिष करता है राश्पाल केन्तरकार के अभीकलता के रुम में राश्पाल बिधानमंदल का अभिनण औंग है राश्पाल बिधानमंदल का सक्थावसान सत्तावसान तथा उसका विगिटन करता है राजपाल विधान सवा की अदिवेशन तथा अथवा दोनों सदनों की सयुक्त अदिवेशन को संबोधित करता है वह राजपाल विधान परिशत की कि राजपाल विधान परिशत की कुल सदस संख्या का एक वटेच्छे कितना एक वटेच्छे भाग सदसों को न्यूक्त करता है जिसका संबन्द विग्ञान साहिद कला समाज सेवा या सहकारी आतनोलन से सब होता है याद रखिए राजपाल में राशपर्ती 12 सदसों को मनु करता है विधान परिशत में विग्ञान साहिद कला समाज सेवा सहकारी शित से राज विधान सभा किसी सदस पर आयोगता का फिसन उत्पन होता है तो आयोगता संबन्दी विवात कर निर्धारन राजपाल चुनाय की परावर से करता है अंगला कारे राजपाल मंदल द्व प्रियाप्ति निदित नहीं होता है तो राजपाल वो संब्दाय के एक व्यक्ति को विधान सभा का सदस्मन उनीत कर सकता है ठीक है अंगला है जब विधान मंदल का सत्त नहीं चलना आओ और राजपाल को ऐसा लगे कि तदकाल का रवाही की आवस्ता है तो यह देहा कि इस्थान प्रापत है जो व्यक्ति को से अधिनिय है के बीधान मंदल बौरा च्छहा जाए को राजपाल मांदल ऑर्काति के पास विचार के इन आ के इदिकार तो राजपाल पितिक बित्तिय वर्ष में बित्मंत्री को विधान मंडल की समुख वार्षिक बित्तिय विवरण पिस्तुत करने के लिए करता है। विधान सपा में धन विद्हयक राजपाल की पूर्म अनुगोंती से ही पेस किया जाता है। ऐसा कोई विध्यक जो राज की संचित ने दिया सिखहईट निकालने की ये व्योस्ता करता हो। वो समय तक विधान मंडल द्वारा पारित नहीं किया जा सकता है जब तक राजपाल इसकी संस्चिति ना कर दे। राजपाल की संदुती के मिला अनुदान की किसी मांग को विधान मंदल के सम्मुक नहीं रखा जा सकता है राजपाल विध्यक के अतरिक्त किसी विध्यक को पुनाहा विचार के लिए राजपाल के पास पेश सकता है परंटु राजविधार फंडल दौरा इसे दुबारा पारद किये जाने पर उस पर अपनी सहमेती देने कलिए बाद होता है अब बात करते हैं नियाय का दिकार तो राजपाल को उस बैसे समबन दी जिस बैसेपर उस राजजी की कारिपाली का सक्तित का विश्तार है किसी भी की सिरोंत एक से एक रात के लिए से दोश्ट यहराए गये किसी विएक्ति के दंड को दमा कु छमा उसका प्रमिली नम्वन देरां प्रिहार करने की अध़ा दंडा राजपाल की स्तती के बाद बारेवी बात कर लें यदि राजपाल के ओपिक्तारों पर दुरिष्टी बात करें तुए ऐसा लगता है कि राजपाल एक बहुत सक्तिसाली अधिकारी है किन्तु वास्फिक्ता में इसका सरवर्ता बिन्य है घर हमने संघ्य संधियниц और जिसे मंतरी मंदल मंदल के इंप पर्षाध मेजित हैं, मंत्री परिशत को प्राफट होती हैं ना कि राजञपाद को राजपाल एक समिनानिक विर्बोख के रुप में कार करता है किन्तों आशाधारण उस्तिधियों में उसे ही एक छानुसार करने के औूसर प्राफट हो सकते हैं अब राज पाल दिल भी, पुदुचरी, अन्वानेक वार, दूइब समूर में लिखत किये जाते हैं, रियाद रखी है, अब जम्मु कस्मीर में भी उप्राज पाल लिखत किये जाते हैं, जाएगा, पिसासक दादाननागर अगर अफिली, लक्चिरी, दवंदुई, और विधान परिशत की घंज राजि विधान मंदल काहँ जब हाँ उच्छी सदन होता है यदि राजिस की तरह है, यदि किसी राजी की विधान सभा अपने को सधस्सों की पूर महम्मत करने Jug Six सदस्तों के दो तेहाई वहमत से पिस्ताव पारित करें तो संसद उस राज्य में विधान परिशत इस्थाबित कर सकती है अत्पा उसका लोग कर सकती है वरतमार में केवल 6 राज्यों में बची हुई है पिने अत्पिशत में ब्मार में रहे लेकिन 2 ऑ्रैन 2009 में अस्तित आई और पिद्देश विधान परिशत का सजन": संतावन में किया गया था किंदू 1985 में वहां समाप्त कर दिया गया था विधान फरिशत की कुल सदस्रों की संख्या उस राजी की विधान सभागी कुल सदस्रों की संख्या के एक तेहाई से अधिक नहीं हो सकती किंदू किसी भी अवस्था में विधान फरिशत की कुल संख् 40 से कम नहीं हो सकती है अब बाद जम्मू कस्मीर था 36 थी है लेकिन भटा भी रागया दो जाए उन्लेश में विधान परिशत की सदस बने के लिए नियुमतमाई तीस बर्स होनी चाहिए विधान परिशत के पितेक सदस का कांकल 6 बर्स होता है किन्तु पिते पिती दूसरे वर्स एकतेहाई सदस अवकास गहण करते हैं तत्ता उस परिशतान नभीन सदस से निरवाचित होते हैं राज सवा की तरह विधान परिशत के सदसों का निरवाचन अनुपातिक पिती निदित की एकल सग्मणिये मद कदेथी द्वारा होता है विधान परिशत के को सदसों के एकतेहाई सदस राजी की स्थानिय सोसासी के साथ एकतेहाई सदस संस्थाओं के एक निर्वाचक मंदल द्वारा निर्वाचित होते हैं और एक तिहाई सदस राजी की विधान सवाओं के सदस्थन द्वारा निर्वाचित होते हैं एक बटे बाराई सदस उन इसना तक द्वारा निर्वाचित होते हैं जिन्होंने कम से कम तीन वर्स पूर इसना तक की उपादी प्राप्त कर लिए और एक बटे बाराई सदस उन अध्यापकों के द्वारा निर्वाचित होते हैं जो कम से कम तीन वर्सों से मार्दमिक पार स साला अत्वा उनकी उसी कच्छाओं में सिक्चन प्राप्त कर रहे हुए एक बटे च्छे सदस्वों का राजपाल उन व्यक्तियों में से मनुनित करता है जैने साहित कलाब ग्यान सहेकाईता अंदोलन या सामाजिक सेवा की संबन्द में विशाग्या ग्यानों विधान परि में क्रमसा भी जब्यदान पिरिशाद के अपने सदस्वों में से दो को कर्मसा सभापति और ऊफसभापति क्षिप्षावदान द्वारा निरवायत थे निरधारित विदा वीधान वेत वय्तिक रातत होते हैं कि सभापति उपसभापति को संभूधित का सभापति सभापति को संभूधित का त्यादपत दे सकता है अत्वा परिशत के सदस्रों के बहुत से पारित पिस्ताव द्वारा उसे आपदस्त भी किया जा सकते हैं किन्तु यह ऐसी किसी पिस्ताव का लाने के लिए 14 दिन की बीधान अब बात करते हैं बीधान सभा के बारे में बीधान सभा के कार्टाल कितना होता है पांच वर्स का किन्तु विशेश परिस्तिती में राजपाल को यह दिखा रहे हैं कि वह इसे पूर्वी पेक्टिद कर सकता है बीधान सभा के सथ्ता उसान के आदेश राजपाल के द्वारा दिये जाते हैं बीधान सभा में निर्बाचित होने के लिए नियुम्तमाई 25 वरस है पतेक राजीगी विधान सभा में कम से कम साठ और अधिक से अधिक 500 सदस होते हैं गुआ अपबाद है गुआ में चालीस मिजूरम में चालीस सिक्किम में बतीज इसे अनुचे 371 के तरह विसेश राज की दर्जा देकर यह विवस्ता किया गया है विदान सभा की अध्यक्षता करने के लिए अध्यक्ष का चुनाओ करने का अधिकार सदन को पराते इसकी बै सदन की बैटकों की अध्यक्ष्स का किसी विद्यक को धन्मिद्यक माना जाए इसका विवस्ता अब हम बात कर अग्यां किवाए तो अधा चल पर दिश्म साठ्थ है अधा चल पर दिश्म साठ्थ है और याद रखिए अधार चल पर दिश्माइ साठ्थ है और फिर असम्, असम् में किदनी है, 126, ठीक, असम् में फिर आन्द पिदेश, याद रखिए, आन्द पिदेश में, आन्द पिदेश में पहले 294 सीटे थी और विधान परिशत में थी 100, आन्द पिदेश में विधान सभा में पहले थी 294, विधान परिशत में थी 90 सीटे, लेकिन जब तेलंगा ना राज अलग हुआ, तो आन्द पिदेश में कितनी बची, बइधान परिश्चाट बची अंडाओं सीटें विधान सभा की बची एकतौच्व क्यांड़ सीतें, याद रखिए आन्पिदेश से तैलंगाना 2중 2014 को अलग हुगा तो, 2014 की पहले आंड़त्वी देस में सीटें थी कोल विधान स महा कें थी due सठोषारहन में वर विधान परिशत थी नतवे लेकल देजिन तैलंगाना के अलग होने के बाद कि तनी सीट एंबची? विधान साबनापे 1500136 16 16 विधान परिशत में अंद्र पिदेश में सीट है कितनी मची अंठाउं 58 ठीक है जैसा कि आपको पता है राजसभा में सीट है यहां 11 और लोगसभा में 25 सीट है अंद्र पिदेश में पिर यहीं बात कर लेते हैं हम लोग तीलंगाना की तो तीलंगाना में कितनी सीट होगी विधान परिशत की 40 सीट है और विधान सवा की 119 सीट है राजसभा की 7 सीट है लोगसभा की 17 सीट है तीलंगाना में परिशत की 40 विधान परिशत की विधान सवा की 119 राजसभा की 7 सीट है और लोगसभा की 17 सीट है ठीक है याद रखता में और यहां कि 2017 में यहां कि मुख्पंत्री है कि जन्द सीखर लाउब कुए आगे बात करते हैं अडु Xavier की बात करें तो डिशा की 147 सीट है विद्हानसबा में और उत्तर कदेश की कि बात करें, 52 क 35 हैं केदल के बात करें, 140 है है विटए सबहां में rou崇ए के बात करें घुए सब्यासि क्ता चाली कि बात करें 14, FOR14 के बैल है । गर में नब्य सीट है। जम्मु किस्मीन में पहले थी 36 और 16 36 सीटें 36 थी विधान सबावें और विधान परिस्तत में 36 थी लेकिन थ्याद है जैसे का आपको पता है जैसा कि में जमुकस्मीर से विशेष राजय का दर्जाचथा दिया गया तो अभी सीटों का द्र hö आजधारन नहीं होँ वहां दो भाववें वाट गया जमुकस्मे लग्णाप और जमुकस्मी तो भी सीटों का कोई द्धारम नहीं हुआ जैसा ही पता चलेगा बता देगी उसकी बाद में जहार खंड की बाद करें तो 81 सीट है या तमिलाडू की बाद करें तो यहां तमिलाडू में दो सो 34 सीट है और 78 है विधान फरिशद में नागा लेंड में 60 सीट है पंजाब में 117 पश्चे मंगाल में 294 विहार में बाद करें तो 243 सीट है मड़ीपुर की बाद करें तो 60 मद्यपिदेश में 230 महराष्ट में 288 और 78 है विधान पैचत्थी मिल्यूरम में 40 मेगाले में 60 विधान सबब राजिस्तान में 200 सिक्किम में 32 हर्याना में नप्पे य 60 तिफुरा में 60 दिल्ली में 70 और पूरुचेरी में 30 याद रखे जम्मू कंद्मीर विधान सबा में 100 सीटे दी गई है इंतो 24 सीटे पाकिस्तान अधिकित कस्मीर के लिए है यह 2019 के पहले की बात है कि 2019 में बटवारा हो गया जम्मू कस्मीर को दोबावों में बाट दिया हो गया है तो अभी सीटों का द्धारण नहीं कर दो बात कर दें लोग आंगे विधान सभा के एदिकार और उनके कारे चलिए अब बात कर दें विधान सभा के एदिकार और कारे बिधी निर्माड इसे राज सूची से सम्द्धित विस्याओ पर बिधी निर्माड का अन्यमन दिगार है संपड़ती सूची सिस्संबदे बेसयाओ पसंसत की तरह राज वीधार मंडल भी विधी निर्माड कर सकता है किन्तु यदि दोनों द्वारा निर्मित विधियों में परस्पर विरूद की सीमा तक संसदिये विधी बढ़नी है अगर दोनों कि द्वारा निर्मित विधियों में परस्पर विरूद होता है तो कैंस सरकार की जो विधी बनाई है वो मान हुई दूसरा है विधिये विषयों से सम्मदित फित्क्रिया तो राज विधार मंडल राज सरकार की विधिये अवस्ता को पूरता नेंतित करता है फितेग करता है जिसमें सासन की आय और बे का विवर्ण रहता है बजट बित्मंदिवी द्वारा रखा जाता है कोई धन-विधियक फ्यारम में विधान परिशत में पिस्तोर नहीं किया जाता है जब विधान सवा किसी धन-विधियक को पारिट कर देती है तब विधान सवा परिशत के पास भेट दिया जाता है वीधान परिशेद को 14 दिनों की भीता है वीधान सभा को लोटाना पड़ता है वीधान परिशेद उस विधेयक के संबंद में संसुधियां तो दे सकती है किन्तु वह ना तो उसे आस्विकार कर सकती है ना ही उसमें संसुधन कर सकती है बीधान सभा द्वारा पारित किये जाने के चौदे जिनों के बाद विधेयक को दो सबनों द्वारा पारित समझ लिया जाता है तथा राजपाल को उस पर अपनी सहमती देनी पड़ती है कारीपालिक आपा नेतर तो मंती परिसद शामोई ग्रूप से बीधान सभा के पिती उंतरदाई होते हैं जब कभी मंती परिसद के ब्रोध आविस्वास विस्ताव पारित हो जाता है तो समुची समुची मंतीरी परिसद को त्याग पत्य देहा पड़ता है समिर्धन एक संसोदन संसदिये संगीये सरुक इस्तावित करने वाला कोई समिर्धन संसोदन के द्वारा पारित हो जाता है तो आधिर से अधित राज्यों के विधान मंदलों द्वारा उसकी कुष्टिया हों देखे निर्वाचन सर्मंदी अधिकार राफपदी के निर्वाचन में जितना मताधिकार संसत को दोना सदनों के सदस्तों को प्राफते उतना ये राज की विधार सभाव के निर्पाचिस सदस्तों को प्राफते अब बात करते हैं मुखमंद्री के बारे में किसके मुखमंत्री के बारे मुखमंत्री की निपती कौन करता है राजपाल करता है मुखमंत्री की निपती राजपाल करता है साधार्त और वैसे व्यक्ति को मुखमंत्री किया जाता है जो विधाल सभा में पहुमत बलकानिता होता है राश्टी ये राध्धाने दिल्ली की चुनाव परश्चाद मुखमंत्री की निफ्ति राश्पती द्वारा होती है याद रखना बाकी के देशों के राजपाल निफ्त करता है मुखमंत्री को लेकिन दिल्ली चुनाव परश्चाद मुखमंत्री की निफ्ति राश्पती द प्रवक्ता होता है और मंत्री फरसत की बैठोंगी अध्यक्षता करता है मंत्री मंत्री फरसत के नेड़ाओं को मुख मंत्री ही राजपाल तक पहुंचाता है जब कभी राजपाल को कोई बाग मंत्री फरसत तक पहुंचाता चाहता है तो यह मुख मंत्री के द्वारा ही कार करता है राजबाल के सारे अधिकारों का प्यों मुख मंत्री ही करता है बात करते हैं भारतिय राजवस्ता में वरीता अनक्रम भारतिय राजवस्ता में बिविन पदादिकारियों का वरीता अनक्रम इस पेकार है पहले राष्टपदी पहले नमबर पर उसके बाद रोप बूद्धपूर राश्टपती पांच में नमबर पर उप्पधान मंतरी छटवे नमबर भारत का मुख्णयादी तता लोग सवाध्याच, साथ में नमबर पर कैविनिट मंतरी राज के मुख्धान मंतरी अपने अपने राज्याच, यह उजना आयुपका उपाध्याच, जाते हैं भारत रतन सम्माल की धारत, आठवी नमबर पर राज्टूर, नौबे नमबर पर उच्छ तम्नियाले के नहादी और नौ कापर, मुख्ध निर्वाचन आयुप, भारत का न्यंतक महाले का परिक्षर, और दस्मे नमबर पर राजसभा का उपसभापती, भारत रतन एकमात ऐसा पुरुषकार है, जिसे परित्या अनकरम में इस्थान दिया गया है, मुख्ध चुना आयुप, श्री सैसन के आप ग्रफ, और सरकार में, मुख्ध चुना आयुप, नौ का किस्तिती पिदान की, यानि उत्तम नियाले कि नियादी इसके समकष बाट करते हैं, या सनसुदन अगस्त 1903 में किया गया, केंद राज सम्मंदों की बात करते हैं, राज में केंद राज सम्मंद संगबाद की उनमों हैं, और संगबाकी इस परिणाली को करनारा के सम्मिधान से लिया गया, भारतिय सम्मिधार में केंद तथा राजी के दिधाई फिसासनिक वित्तिय सक्तियों का विभाजन किया गया है लेकिन नियायपाल का विभाजन की फरिती से बाहर रखा गया है के भारतिय सम्मिधार की साधवियन सूची में कैंद एवं राजी की सक्तियों के वटबारे से संभनें तीन सूची आया है संग सूची राजी सूची और समवर्ती सूची संग सूची संग सूची में उन वेसेयों को सामिल किया है जो राष्टिय मत्त के हैं तथा जिन पर कानुख बनाने का एक मत्त अधिकार केंद्रिय विधाईका के पास है अर्था संसत को है इस सूची में खुल 98 वेसे सामिल थी जिनमें प्रमुक है रक्षा विदेशी मामले योद्ध अंतराक्ष्टिय सांती अडूसक्ति स्थीमा सुल जनगर्ना विदेशी रिड डाग तार पिसारण टेलीफॉन विदेश प्यापार रेल बायू जल परिणान राज सूची की बात करें तो इसमें उन विसेयों को सामिल किया है जो इस्थानिय मत्त के हैं तथा ज इस सूची में सामिल विसेयों की बता दें तो 62 के लगवग हैं जिसमें फ्रमोक हैं लोग सिवा किर्ष्टी बन कारागार भूड आजस्क लोग विवर्स्ता पुलिस लोग स्वास्त इस्थानिय सासन क्रय विक्रय सिचाहिए सम्भत्ति सूची की बात करें तो इसमें सामि विधार मंदल दौनों द्वारा कानूर बनाया जा सकता है और दौनों कानूर मैं विरोध तुसंसत द्वारा निर्मत कानूर लागू होगा इन्हें में विसेयों की बात करें तो बावन विसेयों के को सामिल किया अगर लगवा इसमें प्रम के रख्तिय जलमार फरिवार जन संख्या नियंतर समाचार्पत कार्थाना सिंच्छा आर्थे तथा सामाजी के उज्ड़ आउसिष्ट पिदाई सक्तियों की बात करें जिन विसेओं को संग सुची और राज सुची और संभत्ती सुची में नहीं सामिल किया गया उन पर कानून बनाने का अधिका संसत को संभत्त किया गया है राज सुची के विसेओं पर कानून बनाने की सकती संसत की सकती संभीदान के अनुचेद कि दोसो और अन्चास में यह प्यावदान किया गया है कि यदि राज सवा अपने उपस्तित तथा मद्दान करने वाले सदस्थों के दो तेहाई संसत को राज सुची में बारदित कैसेओं पर कानून बरात हो जाती है संसत द्वारा इस पेकार बनाया कानून एक वर्स के लिए प्रबञत नहीं होता है लेकिन राजिसवा जो आदर पारित से बार-बार कई वरसों के लिए बढ़ाया जा सकता है राजियों की सहमती से ही संसद राजिसूची पर कानूर बना सकती है तो राश्टी ये अपाद येवब राश्टपती सासन के समय भी संसत को राजसूची पर कानूर मनाने का जिकान होता है संक के प्रमुक राजस सरोतों की बात करें तो निगम कर सीमा सुल निर्या सुल किरसी भूमी को छोड़कर अन संपती पर संपता सुल विदेशिर रेल रेजर बेंग सेयर वाजार राज के प्रमुक राजस सासन की बात करें तो बैक्ति कर किरसी भूमी कर संपता सुल भूमी केंद राजी के वीज मद्द विबात को सुल जाने के लिए चार आयो गटित किये गए जो इस पकार है तिसासनिक सुधार आयो राजमनार आयो भगवान सहाय समिथी और सरकारिया आयो सरकारिया एक गटन 1983 में किया गया था जिसने अपनी 1600 प्रेश्टे वाली रेपोर्ट 1987 में कैंसर कार्षों कि थी फिर बात करते हांगे हैं अंतराज्जिय परिशत की बारे में कौनसी अंतराज्जिय परिशत समिधान के अरुचे 263 के अंतरगत कैंद एवं राज्यों की राटपती एक अंतराज्टिय परिशत की स्थाफना कर सकता हैं पहली बार जून 1990 में अंतराज्जिय परिशत की स्थाफना की जिसकी पहली रेटक 10 अक्टूबर 1990 को भी थी इनमें सदस होती हैं पिधान मंत्री उसके द्वारा मनोनी 6 कैबिनिट इस्तर के मंत्री सभी अंतराज्जिय परिशत की बैठक वर्स में तीन वार की जाएगी जिसकी अध्यक्षता पिधान मंत्री या उसकी अनुपस्तित में पिधान मंत्री द्वारा नियुक्त कैबिनिट इस्तर का मंत्री करता है परिश्यत की बैठक के लिए आवस्यक है कि कम से कम 10 सदस आवस्य पार्त में योजना योग के संब्ध में कोई संम्मीदानि प्रावदान नहीं है एक बात राद रखी है हारत में योजनायोग के संबंद में कोई सम्मिधाने प्रावदान नहीं है 15 मार्च 1950 को केंद्री मंत्री मंदल द्वारा पारेत पिस्ताव के दोड़ा योजनायोग की स्थापना की योजनायोग का द्यक्च पिधान मंत्री होता था और आँको बताने. यह उजना आयक की एक जन्वरी 2015 एकजन पंद्रयक को नीथी आयोगा गया. अब यह उजनायक को खत्म कर दी है गया. नीथी आयोगा गया कमल knock, जन्वरी 2015 को इसका मुख्याल है नई में वह स्क्चाथ्धेख्क्स कौन नहीं हो undersideect şidd ven अगला है राष्टिये विकास परिश्द ये उजना के निर्मार में राज्यों की भाकिजदारी होनी चाहिए इस विचार को स्विकार प्रते हुए सरकार के एक पिस्तादवारा 6 अगस्त 1922 को राष्टिये विकास परिश्दत का गठन किया है याद रुखिए 6 अगस्त 1922 फिधान मंत्री परिचत के अध्यक्ष होते हैं यह उजना आयक का सच्चे भी इसका सच्चे होता था भातिये संग्री के सभी राज्यों के मुख मंत्री यह उजना आयक के सभी सदसित के पदायन वित्तायव में राष्पती द्वारा एक अध्यक्ष और चार अन्सदस निव्ट किया जाते हैं राज्य वित्तायव का गठन भारतिय समिधान के रुचे 243 एक की द्वारा किया जाता है तो याद रखिए वित्तायव का केंद सरकार के दिम रहता यो 280 अन्चेत किता है और राज्य वित्तायव का गठन अन्चे 243 एक के द्वारा किया जाता है राष्पती करता है 280 किता है वित्तायव का गठी है अब बात कर लेते हैं अब तक गठी वित्तायव की ठीए वित्तायव जो पहले वित्तायव में और अध्यक्त हो गए और अवधी होगी तो पहला वित्तायव मना 1901 में पहला वित्तायव का बना 1909 में इसके अध्यक्ष को थे केसी नियोगी इसके अध्यक्ष थे इसकी अध्यक्ष थे 1902-1907 तर फिर दूसरा है 1956 में इसके अध्यक्ष थे केस संथानम 1907-1962 तर फिर आए तीसरा बना है 1960 में इसके अध्यक्ष थे एके चन्दा 1962-1962 तर चोथरा बना 1964 में डॉक्टर पीवी राजमर्नार थे इसके अध्यक्ष थे 1966-1969 तर इसका कारेकाल रहा है और छे पाच वायए उननीससो और सट में भना महावी इद्यागी थे इसके अध्यक्ष निसससाट से 1989 तर रहे जोटतर दर रहे हो थी चल्टावण उनिस वात्र से उनिस वात्र में इसके अध्यक्रति पी बनामानद रेटी उनिस वात्र से उननात्र दर थे फिर है साथ भा है उनिस वात्र में जेटी सेलट तेज के अध्यक्रति उनिस सो नियासी से चौरासी तक फिर है आठवा है उनिस सो ब्यासी में मना बाई भी बाई की चोहन तेज के त्यक्रति पचासी से नवासी त्यक्रति नौवा उनिस सो नड़ीश सेासी में एनकेटी सालवी थेश के चल्च दर निस सो फंचानमे तर दस बपना अगे उनिस सो बााउंवे में के सी पंचि prophets के च थेश्क्रति उनिस सो पंचानवे से दो हजाहर तक रही चिसक्रति ग्यारे में 1905 में प्रोफिसर ए एम खुष्रोग दो जार से हुसरों दुलार जार तर बाराई वार थे है डोक्टर सीद रंग राय जैंथी सकते दो जार पासी दो जार तर तेरह क्लच साथ में डोक्टर विजें लाट किलकर 2010 से 2015 तक आप बता दें आपको विजय केल कर ओप 14 वे थे वाई वी रेल बी कौन थे वाई वी रेटी तो याद रखिए इनका रहा है समय कब तक 2015 से 2020 तक और फिर बने पंद्र वे हैं N के सिंग N के सिंग का कब रहा है N के सिंग का है 2015 से 2020 से 2025 तक पंद्रवे है N के सिंग 2020 से 2025 तक चोदर वे कौन थे हैं डॉक्टर वाई वी रेटी 2015 से 2020 तक वो पंद्रवे है N के सिंग 2020 से 2025 तक छिए है चीए आगे बाते आते हैं लोक सिवा आयोग के वारण बहारत में सन 1919 में भारत सरकार द्वारा, भारत सरकार अधिनियम किय serapintam 1926 में लोक, सिवा आयोग की स्थापना ल? लोग सेवा आयों की स्थापना के लिए 1924 में विद्य आयों में से फारिश की थी संग लोग सेवा आयों के अध्यक्ष और सदस्यों की निक्ति राश्पती द्वारख की जाती है संग लोग सेवा आयों के सदस्यों की संख्याने दारित करने की सकती राश्पती हुए संग लोग सेवायोग के अध्यक्च वा सदस्चों के निफती छहवर पुरी कर لे गाल ऊब्सेंगों को जाते हैं राजलोग सिवाइब के सदस्य अध्यक्ठ्ण पर सदस्यों के निती राजपल करता है तर्मत भी न की अदिकार राजपाल राक। पिंदर की अध्ययक्त दधा सदस्यों की निपती तो राजपाल कर कर देता है लेकिन फटाने आधिका राजपाल की पाहा है dan राज़ कि अध्यक्त कोठसर आई को मुझी और श्वो पूरा होता है इन난 कारकाल के वीच उस्थ पइस तुर उन्हें पर सम्मिधान के अंतरगर राश्पती हटा सकता है आगे बात करते हैं निर्वाचन नायोग सम्मिधान के भाग 15 में अंचे 326 से 329 में निर्वाचन संबंदी उबंद दिये हैं निर्वाचन नायोग का गठन मुख निर्वाचन नायोग अन निर्वाचन नायोगतों से किया जाता है जिनकी निकती कौन करता है राश्पती मुख चुनायोगत का कारिकाल होता है छे वरस या 65 वरस की आयो जो पहले हूँ और अन चुनायोगतों का 6 से 62 छे वरस या 62 जो प करें तो पर रीस στην कि चुनाव चेत का परिषीमान मदाता सुचियों को दियार करना दर्शहा का नेjakनेटिक दलों मान्रे का पिधान करना या bottle स्व됐। और्माइन रावों से खता है इसका निर्माद समयिदान में किया गया है। श्रायूप्त एबं अन् चुनायोकत की न्युक्ति राश्पति करता हैा। मुख्छणायोकत महा वियोग जसी रिट्रिया सर्भू侥ा आचे समण होता है। नियुक्ति के परश्चाथ मुख चुनायो। अन यवक की सेवा सन्टों में कोई आफलाव करीवतन नहीं किया सकता। कि शुनायों चुनायों का भारत की संचितमीनासे जाता है। अब बात करते हैं हम लोग बरतमार में माननांता प्राहत राष्टीय राहिने दिकदनों की तो को है पहले भारतीय चत्व पाईटी इसका चुनाओ चन्य कबल भारतीय राष्टीय कौंग्रेस इसका चुनाओ पार्टी पार्टी हांती है माक्सवादी साम्यवादी दल हसिया हतोड़ा इसका तार आपको बता दें क्या राष्टवादी कि राष्टिये कॉंग्रेस पार्टी भारतिये कम्यूनिस्ट पार्टी भी राष्टिये पार्टी याद रखना है और भारतिये कम्यूनिस्ट माक्सवादी पार्टी देखी लिया सर्फ भारतिये तरणमूल कंग्रेस भी ये नेशनल पार्टी ये नेशनल पार्टी ये आठ हो गई याद रखना कौन को सी भारतिय जहन्ता पार्टी, भारतिय राष्टिय कॉंगरेस, राष्टबादी कॉंगरेस पार्टी, बहुजन समाजबादी पार्टी, भारतिय कम्यूनिस्ट पार्टी, भारतिय कम्यूनिस्ट पार्टी, मार्क्स पार्टी, सर्ब भारतिय त्रणमूल कांगरेस और नेशनल फीपल्स पार्टी इसे दोजार कि लाश्ट में सबसे बाद मिला हुआ है नेशनल फीपल्स पार्टी उसको को मिला कितने हुगे आठ ठीक है कि बात करते हैं राश्टिय दल खज़र्जा हासित करने के लिए आवस्सक्त सर्पों की लोग सवा के आम चुनाओ miejsc राजिस विधाल सवा की चराव किसार कि लुद्ध है किनी चार अधिक राज्यों में पुल डालाएक का 6-6 किसारफ करना ज्रूइं होता है इसके लावाँद से किसी एक राज्य राज्य इन से विधाल सवह big कभ से कम चार सीट हैं जीतनी होगी अथवार लोगसवा में दो कितीसा सीट हों और एक कम से कम तीन राज विवन है राज्यों से हांसिल की हूँ चौवीस मार्च उनिशन इन्यारवे को कि जारी यह दी सूचना के अंसाथ 6-3 दनों की संक्या 36 थी जनमें यह सामन थे तेलगू देशम पार्टी साइकल आंद्पिदेश समाजबादी पार्टी साइकल थी इसकी उतरपिदेश में असमगड़ पार्टी हांती असम में जाहर सब्सक्ति पार्टी वंगला भिहार में कैंतर्स पार्टी साइट्र जमुकस्मीर नेशनल कॉंट्रेंस हल जगुकस्मीर में सिपसेना तीरकमान महराष्ट में मुसलिम लीग सेडी केरल में ओल इंडिया फॉर्व बड़ ब्लोग सेर पश्चमंगाल अन्ना दरविड मुने सब्सक्राइट कड़गम उक्ता सूर्थ तमिलानू पोड़ोचेरी में नागालेंड फीपल्स कॉंसिल इमुर्गा नागालेंड में अकाली दल बादत तीरकमान पंजाब में तीर जंता लल यूग तीर थी विहार और ज्याकट में एलेक्ट्रोनिक वोटिंग मसीन का फ्र पुरा राय चुनाव कराने वाला पिद्धमराज एग्वा ठीर चलिए अवं बात करते हैं कि अब परीसीमन आयोग के सम्मिदान में परीसीमन आयोग के सब्सक्राइब कोई इस पश्ट निर्देश नहीं दिया गया अनुच्छेज ब्यासी वें पितेक जंगरना की समाप पर लोकसवा एवं राजसवा के निर्वाचन चेत्रों के विभाजन एवं पुना समाय विजन का कार संसर द्वारा वित अधिकारी द्वारा किये जाने का प्रावधान है 42 में संसोधन अधिनियम द्वारा संमीदान के अनुच्छेद 82 में संसोधन कर फरेशीमर परबर 2000 तक के लिए रोक लादक लगा दी गई थी 84 में संसोधन अधिनियम 2001 के द्वारा संमीदान के अनुच्छेद 82 और 173 की सरतों में संसोधन किया गया जिसके अधिक साव देश में लोकसभा एवं विधात सवा की सीटों की संख्या में पर 2026 तक कोई बिद्धी अध्वा कोई कमी नहीं की जाएगी परीसीमन 2002 का बटन 12 जुलाई 2002 को निया मुर्थी खुल्डीव सिंग की अधिश्ता में किया गया गया तो इस आयू की सिठाल को केंदी ये मंती मंदल ने 10 जन्मरी 2008 को मंजूरी दी नए परीसीमन ने से लोकस सबाब में आरक्ष सीटों के संख्यात बढ़ जाएगी नया परीसीमन 2000 एक ती जैन गणुना की अध्रान पर किया गया है अब यहीं बात कर लेते हैं हम लोग अब तक गटे चार परीसीमन आयोग के बारों में पहला परीसीमन आयोग बना 19 के बाद परीविस सीमन के बाद पचासी हो जाएगी अनुसूचित जन जाती मतलब एश्टी 41 हैं अभी बाद में और 48 हो जाएगी नई परिमीशन के बाद आना रक्षी सीटों के संख्या 410 है परीविस सीमन आयग में देश के मुख निर्वाचन आयग सहिर सभी राज्यों बख्केंद सासित प्रिदेशों के निर्वाचन आयग इसमें आयग कि सदस होते हैं वैसे राज जिनका परीव सीमन आयग 2002 के द्वारा परी में परी सीमन नहीं हो सका असम मडीपुर्ण अटनाशन के दिस नागालेंड जारकन पूर्वत्र के चार पूर्वत्र के चारों राज्यों में इस्थानिये विरूर्ण इभम अधालतों के स्थगर्म आदेश के कार परीव सीमन नहीं हो सका अब बात करते हैं लोग राज भासा के बारे में राज भासा संगी की राज भासा हिंदी और लिफी देवनाली यह जाद रखे सम्मिधान के भाग 17 के अंचे 343 के अंचार संगी की राजभासा इंदी ओनी और लिपी क्या ओनी देवनागरी भारतिय सम्मिधान के अंचे 344 में राष्टपती को राजभासक से सम्मंदित कुछ बिसाय में सलाय देने के लिए एक आयो की निक्ति की गई थी इप्रावाने राष्टपती ने इस अधिकार का प्योक करते हुए 1955 में स्री बीटी ठरे की अधिमस्ता में तित्थम राजभासा आयो को कगठन किया था इस आयो ने 1956 में अपना पिती वे इतन दिया था सम्मिधान की आठवी अंसूची के अंसार निमलिकित भासाओं को राजभासा की र नड कस्मीरी मलयालम मराथी वोडिया पंजाबी संस्कित सिंधी तमिल तेलगू पुर्दू कॉंकडी मडीपुरी मैपाली मैतिली संथाली डोंगरी बोडो 22 भासाओं को मानता मिली गुई है ते आठवी अंसूची में तो इनिस्तो सरसट में संभीधान के 21 संसुदण द्वारा सिंधी को आठवी अंसूची में सामिल किया गये ते है और 1992 में सम्मीधान के 71 संभीधान संसुदण द्वारा मरीपुरी कॉंकडी एब नैपाली को आठवी अंसूची में चुड़ा गया सब्सक्राइब के द्वारा सम्मिधान की आठवी अनिसूची में मैथिली, संथाली, डौंगरी, बोडो भासाओं को जोड़ा गया था राज भासा की बात करें सम्मिधान के अर्चे 345 के अधिम पितेक राजी की बिधान वंडल को यह अधिकार दिया गया है कि वह आठवी की अधिसूची में अंतरविष्ट भासाओं में से किसी एक या अधिक को सरकारी कारियों के लिए राजी की राजभासा की रूम में अगिकार कर सकता है किन्तु राजियों के परसपर संबन्द में तथा संग तथा राजियों के परिशवर संबन्दों की संगी की राजभासा को ही प्राधी करत भासा माना जाएगा उच्छितम और उच्छने आले तथा वीधान मंडलों की भासा संवीधान में प्रावधान किया गया कि जग्त तक संसत्र द्वारा कानूर बनाकर अन्नेता क्रावधान न किया जए तक तक उठिसतर न्यालाय सब्सक्रादन द्वारा संसत्ध धराज भिधान मंटलों द्वारा कानून पांट्च्थ καनूर विधानुरs अंग्रेजी होंगे अभ बात करते हैं लोग आपातकाल उब्बंद के बारे में भारती सम्मिदार में तीन पेकार की आपातकाल की दस्ता की है राश्टी आपातकाल अनुचे तीनसो बावण के तैं बायाकमर और ससक्त बिंदो राष्टी ये अपात्काल की घोष्णा राष्टपती मंत्री मंडल की लिकित से फारिस पर करता है राष्टी ये अपात्काल की घोष्णा को न्यालाई में प्रिश्ण निगत किया जा सकता है चवाली से में समिधान संसोदन द्वारा अनुछे तीन सो बाउन के दिन उद्ग्योसना संपून भारत में या उसके किसी भाग में की जा सकती है राष्टी ए अपातकाल की समय राजसरकार नीलम्बित नहीं की जाती है अब तो वह संगे की कारिपालका की पून नेंतर में आ जाती है राष्टी द्वारा की गई आपातकाल की गोशना एक माहे तक पिवर्तन में रहती है और यदि इस दोरान इसे संसप के दो तेहाई बंबर से अनबोधित मोधित करा लिया जाता है तो वह 6 माहे तक पिवर्तन में रहती है संसद इसे पुनहा एक बार में 6 महीने तक बढ़ा सकता है यदि आपातकाल की गोशना तक की जाती है जब लोकसभा का विक्टन हो गया हो या लोकसभा का विक्टन एक मास के अंतरगत आपात उद्गोशना का अनबोधन की एविना हो जाता है तो आपात उद्गोशना लोकसभा की विथम बैठक की तारीख से 30 दिन के अंदर अनमोधित होना चाहिए अन्तर 30 दिन के बाद ये फिवर्तन में नहीं रहेगा यदि लोकसभा साधान वंबस से आपात का विक्टन को वापस लेने का फिस्ताव पारित कर देती है तो राश्पती को वक्टन वापस लेनी पड़ेगी पड़ती है आपात वोद्बोषना पर विचार करने के लिए लोकसभा का विसीर अधीविसन तब आहूत किया जाता है तो लोकसभा की कोल सदसंख्या की एटपटे तरस बाद सदस्वारा लेकि सूचना लोकसभा अध्यक्ष को जब सत्त चल रहा हो ये राश्पती हो तब सत्त नहीं सक्त, आहूत करता है आपात काल की बोष न पिरभाव की बात करें जब कभी समीदान काने रचीत 352 कि अंतलफ आपात पंड़ की बोषणा होती है तो इनने मेर पिरभाव होती है थी की कारिपालका सकती संग ये कारिपालका की अधीन आज हो जाती है संसत की विधाई सकती राजसूची से संबन विश्यों तक विस्त्त हो जाती है समिधान के अनुचेद 19 में दी गई सतंताय इस्तित हो जाती है राश्टपती को यह अधिकार पर आप दोता है कि समिधान के अनुचेद 20 और 21 में उल्लेकित अधिकारों के त्रियान मान के लिए नियायपालका की सरण लेने के अधिकार को इस्तित कल दे अमुचेद 302 के दिन 22 आकमड के आधार पर आपात की फित्थम घोष्णा चीनी आकमड के समय 26 अक्टूबर 1962 को की गई थी या ओद गहस्णा 10 जन्मरी 1960 को बापस ली गई थी दूसरी वार अपात काल की गउष्णा 3 दिशंबर 1970 को पाकिस्तान से युद्ध के समय की गई थी बाजय आकमड के आधार पर तीसरी वार राष्टीय अपात काल की गउष्णा 26 जून 1975 को आप्रिक गरवडी की असंखा के आधार पर की गई दूसरी तथा तीसरी खोसणा को मार्च 1977 में बापस लेजी कर गया है अब बात करते हैं राज्ज में राष्टपती सासन अनुचे 356 अनुचे 356 के अधिन राष्टपती किसी राज्ज में यह समाधान हो जाने पर कि राज्ज में सम्मिधानिक तंतिविफल हो गया है तथा राज्ज संगी की कारिकाल का कि किनी निर्देसों का अनपालन करने में आसमर्थ रहता है तो आपातकाल की स्थिप्ती की गोशना कर सकता है राज्ज में आपातकाल की गोशना के बाद संग ने आये कार छोड़कर राज प्रिसासन के कार अपने हाथ में ले लेता है राज में आपात काल गोशना क्या होदी दो मास होनी चाहिए इसके अधिक के लिए संसर से अनुवती लेनी होती है तब यह च्छह माहे की होती है अधिकतम तीन वर्स तक यह एक राज में विवर्तन में रह सकती है इसके अधिक के लिए समिधान में संसुधन करना पड़ता है सरफितम पंजाब राज में अनुचे 356 का फियोग किया गया 1901 में भारगाव मंती वंडल की पतन के कारण सरवादिक समय अनुचे 356 का फियोग पंजाब राज में जी रहा है सरवादिक समय तर ग्यारे मई 1987 से 25 परवरी 1992 तर बात करते हैं विद्धिया पादकाल तो अनुचे 360 अनुचे 360 के तहिए विद्धिया पादकाल की उद्धोशना राटकती द्वारा की जाती है जब उससे विश्वास हो जाएगी कि ऐसी श्थिति विद्धमान है कि जिसके पारण भारत के विद्धिया स्वामित्य या साथ को खद्रा है विद्धिया पादकाल की घोशना की दो महीने की वीदा संसत के दोनों सदनों की सब्मुक रखना तथा उनकी स्वाकिती प्राप्त करना आवसक होता है वित्तिय अपात्काल की गोशना हो संबह की जाती है जब लोगसभा Dhikton वे he तो दो महीने के वीतर राजसभा की स्विक्ति मिलने के उपरांथ कोई आंगे भी लागू रहेगी, किन्तु नव निर्माचित लोकसभा द्वारा उसकी पित्थम पेठक के आरम से 30 दिन के वीतर पैसी गोष्णा की स्विक्ति आवच सके, राश्पती वित्थी आपात्की ग और संगत तथां राजसरकारों के अधिकारियों के बीत पेठन में कमी की जा सकती है, राश्पती आर्तिक दिरुष्टी से किसी भी राजसरकार को निर्देश दे सकता है, राश्पती को या अधिकार पराफ हो जाता है कि वह राजसरकारों को यह निर्देश दे, कि राज किस सामने थी कि तो राशपती कि से की, मुक ने मकुख निया जा आधीज के सामने उपर राशपती, मुखनयादी राष्ट्पती के सामने सपत लेता है और राष्ट्पती को त्यागपत देता है पिदान मंत्री राष्ट्पती के सामने सपत लेता है और राष्ट्पती को सपत त्यागपत देखता है लोग सब अत्यक्ष की बात करें तो सपत नहीं होती है अत्सदस के रूम म पॉपात्यक्ष को एक ट्याग पत्र दे सकता है चलिए बात करते हैं लोग भारत के राष्टिय चेन्नों के बारे में भारत के राष्टिय चेन्न देखते हैं तो सबसे कहले बात करते हैं राष्टिय पिति नैस्नल सेंबल भारत का राष्टिय पितिक सारनात इस्तित असोक के सिंगिस्थम के सीजवाग की अनुकृति है भारत सरकार ने इसे 26 जन्वरी 1950 को अपनाया फितिक के नीचे बुंडोक ने सत में लखाया सत में हो जायते देवनागरी में लखा देवनागली लिपी में हम के थे सास्किय कारियों में प्योग लाए जाने वाले पितिक राष्टिय पितिक चन अलालाग रंक के होते हैं नीला राष्टिय पितिक भारत की मंतिरियों द्वारा लाल राष्टिय पितिक राजसवा के सदस्तों अधिकारियों द्वारा हरा राश्टिय पिति लोग सबाके सदस्थों के द्वारा फ्यों में लाए जाता है तो याद रखे राश्टिय पिति साथ असूब के साना तिस्तिक असूब के सिंग में स्थम किस्ति साकती है इसे भारत सरकार रेक अपनाया 26 जन्वरी 1950 को पिति के नीचे मुंडो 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 मुंड को निसर्थ में लखाया है सत्त में हो जैती देवनागरी लिपी में और आपको बता दें नीला की अग् सब्सक्राइब नेहरा बहुत करें तृट्य फाला और गहरा के सरिया उपर सखेद बीच में गहरा हरा रंग सबसे नीचे सखेद पट्टी के बीच में नीले रंग का चक होता है जिसमें 24 तिलिया होती है याद रखे 24 तिलिया होती है तो याद रिखना 24 दिल्यां होती है इसे सारनात मैसोग के सिंग स्थम्भ परवने चक्त से लिया गया है दोज की लंबाई चोणाई कानपाथ 392 है बहारत के समिधान सवान राठ दोज को कप्यारू 22 जुलाई 1947 को अपनाया राष्टिय द्वज कक्केशरिया रंग जाक्रिती और सौर तथा त्याप का है सफेद रंग सत्यका पवित्ता का और हरा रंग जीवन की संब्रिती का है भारतिय द्वज सहिता 2002 के अनुसार सभी भारतिय नागरिकों एवं निजी संस्थाओं त्वारा आधिकों भी प्यदर्शन का अधिकार है जन्बरी 2004 को एक मत्कून पी नेड़े में पोच्टम नेलाएके मुक्न नायदी इस बी एन खरे किया दिक्स्ता में यह बोशना की गई कि समिधान के अर्शेद 1901 का 1901 आके अधिन राष्टिय द्वज भैराने करनागरे को कमूल अधिकार है भ बात करते हैं राष्टिय गान की नेशनल एंथम रवेणनाट टेगो राष्टिय गान रवेणनाट टेगो द्वारा रचित चनगर्मन को समिधान रवा ने 24 जनबरी 1950 को भारत का राष्टिय गान फ्रीकार किया इसे गायन का समय वावन सेकंड तथा संचिप्त में आव द जाती है यह सरब कि था 27 दिसंबर 1911 तो भारतिये कॉंग्रेस की कॉलकाता दीवेशन इसके अध्यक्षता पे पंडित किसंग नालाय नारायन दत्त में गाया गया था इसे रवेणनाट टेगो ने 1912 में तक्त बोधनी में भारत भाग विदा था सीसेक्षित कासित किया था इसके नाम से अंग्रेजियन बात किया गया इसका राष्टगान के बलतमान संगीत मैद्धुन को बनाने का से केप्टम राम सिंग ठाकुल आई एने कि सिभाई हो जाता है ठीक है हांगे बात करते हैं राष्टिय गीत के बारे में नेशनल सौंग वाकिम चैन्द चटरजी के पर्यास आनन्दमट से अनन्दमट में उनी के द्वारे नचित बंदे मात्रम को राष्टिय गीत के रूम में 26 जनवरी 1905 को स्विकार किया गया इससे सरफ रितम 1896 में भार्दिय राष्टिय कॉंग्रेस के अधीवेशन में गया था इसके अध्याश्टिय से अधीवेशन के रहीम तुल्ला सयान कोल काता में हुगत है इस गीत को गाने के समय एक मिनिट है एक मिनिट और पांस सेकिंड है किसी भी प्यक्ति को राष्टिय गाने के लिए बाद नहीं किया जा सकता है भार्दी संस्यत के अधीवेशन में त्यारम में जंगर्मन से और समापन बंदिमात्रम के साथ गायल से होता है फिर बात करते हैं राष्टिय क्लेंडर के साथ देश भर के लिए सक संबत कौन सा सक संबत पर आदा रहे राष्टिय पंचांग की सरकारी प्योग के लिए 22 मार्च 1967 को अपनाए गया यह देट याद रखिए 22 मार्च इसका पहला महीना चैत है कि या सामनता वर्ष यह सामनदा सामान वर्ष थिर्ष में 21 मार्च को एवं ली वर्ष में 22 मार्च को प्यार्ण होता है उस ट्रए अंगला है राष्टिय कुस्प भारत का राष्टिय कुस्प कमल है ने लंबो न्यूसि फेराव गायर्टण भारत का राश्टिय पक्ची मयूर है फाहो किष्ट टिंटस भारत का राश्टिय पसू तो बाग है पैंत्रा टाइगिस लिन्ना एस राष्टिय फाल केहले मिनीगी फेरा इंडिका ह्रत का राष्ट्य फाल का जिए तेस भरगद है थाइकस बैंंता लेंजिल भारद का राष्टिय वेक्छ है राष्टिय जीव है माच अक्तूबर 2009 को डॉल पिनको राष्टिय जिल केए संसत की बित्तिय संतियां संसत की संतियां बात करते हैं देखते हैं सबसे पहले बात करते हैं तराकलन समिति इस सम्ति में लोगसभा के तीस सदस होते हैं इसमें राजसेभा के सदस्वा क सामित किया गया तीस सदस्वा के सदस्वा के फित्ते एक बर्स अनुपातिक पितिनिदित के अंसार एकल संक्मडियें मत की मध्यम से उतिया जाता है। इसके सदस्वों का कारफ़ एक बर्स होता है, यह समती सरकारी ख़र्च में कैसे कमी लाया जाया। संगाठन कैसे कुसलत लाई जाए तथा पिसासन में कैसे स्थार किये जाए आधी विश्णों कर रेपूट देती है प्रावकलन सम्ती की पिती वेधन पॉल सदन में बहस नहीं होती है तरंत विए समिती अपना कार वर्स भर करती है अपना दिश्टिकों सदन के समक्च रखत समती है दुख्ष्री है लोग लेखा सम्ती सराके इन सम्ती की जुडवा वहन के रूम में जानी जाती है लोग लेखा सम्ती इस सम्ती में 22 सदस होती है जिनमें 15 लोग सभा से और साथ सदस राज सभा से और एक बरस के लिए निरवाचित होती है इस सभी नीज सरसठ में इस ठाकशिष पित्ता के अमसार इस सम्ती के अध्यक्ष के रूम में विवक्च कि किसी सधस को निवत किया ज जाता है लोक लेका सम्ती ने मेराज सभा के सधसों को यह तै के को तै सथ माना जाता है सह सदस माना जाता है तो उन्हें मत देने का दिकार राप्त नहीं होता है लोक लेखा समिती का मुख कार की बात करें तो यह समती भारत के नियन तक महाले का परिच्छक द्वारा दिया गया लेखा परिच्छ सम्मंदी फिती वेदनों की जाच करती है भारत सरकार के वय की गई सदन द्वारा प्यदान की गई रासियों का बीनियोग दर्साने वाली लेखाओं की जाच करती है संसर द्वारा प्यदान की गई धन्रासी के अत्रिक धन्रासी को वय किया गया हो तो संटी उन परिस्तितियों के जाध करती है जिसके कारण अत्तिरिग्त व्यै करना पड़ा संटी राश्पती के विद्थीये मामलों के संचानल में अफवय व्यष्ट आठ आको संटा में कमीके किसी द्रमा copies करती है अलिए सरकारी उपकृरमों की संटी सरकारी उक्रमों की सम्ती में 22 सदस होते हैं जिसमें से 15 लोगसभा की और 7 सदस जराजसभा द्वारा अनुपातिक पिती निदित्य की एकल संकमडिय मद्पदिती मद्पदिती द्वारा निर्वाचित होते हैं सम्ति का अद्यक्ष लोगसभा अध्यक्ष द्वाना नभजत किया जाता है इस सम्ति का निम्नेकार है सरकारी क्रमों के पिती वेधनों पर लेखाओं की और उन पर नेनतग महलेका परिचत के पितीывает रथमक्रत्रमाश जैसे बेसे हों कि जाश करना जो सदन या अध्यक्ष द्वारा निर्दिष्ट किये जाए कुछ मुख सम्थिया जैसे कार मंत्रना सम्थी लोकसभा की कार मंत्रना सम्थी में अध्यक्ष सहथ 15 सदस होती है लोकसभा का अध्यक्ष इसका पधैन अध्यक्ष होता है राजसभा के मंतिना ना ती मैं सभा का सभाफती इस्क पध्येंग इसका पध्येंग सभाफती होता है शैन कहीं मत समाथ티 समझंधी सम्ती इसका गठन लोग्सभा चाहिए इसम्ती में 15 सदस होती सिर लोग्सभा की नियम सब्सक्राइब लोग सभा की नियम सम्ती में लोग सभा अध्यक्ष सहित 15 सदस होते हैं जब कि राय सभा को नियम सम्ती में सभापती एवं ओप सभापती समें सहित 16 सदस होते हैं लोग सभा अध्यक्ष था राज सभा के सभापती अपने-पने सदन की सम्तियों की पदें अध्यक्ष होते है ततां अनुसूचिट जातियों कि कल्यांड संभन्दी समति तो इसमें 30 सदसु सामिल किया जाते हैं इसमें 20 लोक सवा से 10 राज सवा से प्रहे गत थाला संति, इसमें नौ सदस दे, लोकसभा देख्स द्वारा मनुली 6 लोकसभा सदस, तथा राजसभा की सभापती द्वारा मनुली 3 सदस सामिल किये जाते हैं, इस समथी का गठन-पितेक बल्स किया जाता है, अब बात करते हैं लों पंचयाती राज के बारे में पंचयाती राज का सुबारम सोतंत भारत में दो अक्टूबर 1969 को भारत के पित्थम प्यधान मुंत्री पंडित जबाहालाल नहरू द्वारान राजिस्थां राज की नागौर जिला में अपुए था ग्यारेक्ट उवर 1969 को पंडित नहरू ने आधनकदीस राज में पंचयाती राज का फ्यारम दियो तेहत्रवे समिधान संसुधन की बात करते हैं तेहत्रवा समिधान संसुधन पंचयाती राज से समधित हैं इसके द्वारा समिधान के भाग नौ मैं अनुछे तीनसो अनुचे ग्यारेक्ट प्रादन किया गया भाग नौ मैं अनुचे 243 कासे राज तक अनुचे ग्यारेक्षं क्प्रादन किया गया तीहत्रवा समिधान संसुधन की बात करें तो इसके द्वारा पंचयाती राज की कासे दान तक इसके तवह पंच़ाति राज के त्री इस्तरी यह ढार्चे का प्राधन किया है ग्राम इस्तर पर ग्राम पच्छाथ, त्रिखंट इस्तर पर पंचाय सम्थी, तथा जिला इस्तर पर जिला परिशत की गठनी की वेवस्ता की गिए पंच्याती राज संच्था के प्रिद्य के स्थर में एक तिहाई इस्थानों पर महलाओं के लिए आरक्षन की विवस्ता की गए इसका कालकाल पांच बर्श निर्दारित किया गया पंच्यात भंग होने पर 6 माई के लिए निर्वाचित होती है राज की संच्थेत निदीर में से इन संस्थाओं को अनुदान देनी की विवस्ता की गए है तिहत्तरवे समीधा संसदा के बास पंच्याती राज अधिनीनियम का निर्माण करने वाला पित्थम राज का नातक है बात करते हैं मो कि यहीं पंचेरी राई विवस्ता में सुधार हितु गठेष संस्म्तियों के बारे के तुबलभंत राये मिःता संथी कवाई अब बात करते हैं चोत्रवा समिधन संसु थे इसका पुरावदन भागनों का अजिद। 243ी ता सिया च्छा तक हैं है मैं इसमें बार्वी अनिसुची का प्रावदन पारवदन किया है है और तो निनकिर पौछ तेन भागनों में महलाओं के लिए की वह बटीक तीन भाब इस्था आरक्षा थे इस्थान आरक्ष थे नगर पालिकाउं में अन्सूचे जाती जन जाती हो प्लिए आरक्ष्ण की वेवस्ता किए नगरी ये संस्थाओं की खार्काल पांच बरस्का होगा बिक्टन किस्थिती में छहभाय के लिए अंदर चुन 1993 से फिरुवत हुआ नगर बंच्षाह तो नगर फालकाओ के पैकारों की बात वे तो नगर बंच्षाथ ऐसा ग्रामिट चिथ जो नगर चिथ में किप्रिवर्टित हो रहा हो नगर परेशाथ छोटे नगर चिथ के लिए नगर नगर बड़ी नगर चित के लिए नगर निगं की स्थाफ्ना सरफितं मद्राष में 667 में की गई थी ती नगर निगं की स्थाफ्ना शरफितं कहा हुई मद्राष में 668 में थे थे का चलिए तो ucking लोग बात करते हैं महत्पून अ व Almost 10 तो सब्धावलियों के वारे लुशन संब्दार की कुछ मात्तुन सब्दा वली देखते हैं तो सबसे पहले बात करते हैं लोग integral की वारे αइया चंसत के दोनों सब्म में ठीग बात के समय कृश्ड म्न कहते है ये 12 बजी कि बारा वली किमात्स फ्यारम होता और एक बजे दिन तत चलता है पिसे सुन निकाल यहीं है छुननकान फिर दूसरा सदन का सबहुत सदन के कामकाज को नियूद्ष्ट समय के लिए रोक दिया जाता है या कुछ गहंटे कुछ दिन सफटाय का भी हो सकता है कि तरे विक्टण के ऊब लोक्सभा का ही हो सकता है इससे लोक्सभा का अंत हो पिर अनुपूरक विसन सदन में किसी सदस्त द्वारा अध्यक्षकी अनुवती से किसी विसाइं जिसके व्बंद में उत्तर दिया जाता हो कि इस पस्टीकड़ रिद्व अनुपूरक विसन पूछने की अनुवती होगी फिरह तारांकित फिसन जिन पिसनों का उत्तर सदस से तुरंद सदन में चाहता है उसे तारांकित फिसन कहा जाता है तारांकित फिसनों का उत्तर मौक्त दिया जाता है तथा तारांकित फिसनों के अनपूरक फिसन ने भी पूछे जा सकते हैं इस फिसन पर तारा लगा कर अन ऐसन कहा जाता है आतारिंग शौक फिस्नों का उत्तर सदं में नहीं देया जाता है और इन पिसनों के अन्पूरत के लिए निरिधारे दस दिन की अवधी से कम सूचना देकर पूच्छा जा सकता है उन्हें अल्ब सूचना का पिसन करते हैं फ्रे इस्तगन प्रिस्थाओं कि इस्तगन प्रिस्थाओं प्रिस करने का मुख्ष देश किसी आवल अभी लंग में निये लोग मत के मामले की और सदन का ध्याना करशित करना है जब इस प्रिस्थाओं को सुईकार कर लिया जाता है तब सदन आवल में निये लोग मत के निश्चित मामले पर चल्चा करने क के लिए सदन का निवितकार रोग देती है इस पिस्ताओं को पेश करने के लिए नियूंतम 50 सदस्वों की सुईकिती आवस्तक होती है फिर है संचित निदी कि सम्मिधान के नुछे 266 में संचित निदी का प्रावधन है संचित निदी से धन संसब में पिस्तुत कि अनुदान मागों की द्वारा ही ब्या किया जाता है राज्यों को करों एवं सुलकों में से उटका अंस देने के बाद जुद्धन बचता है निदी में डाल दिया जाता है राश्टपती राज उफ राश्टपती नियंतक एवं मालेखा परिच्छत आधी के बेतन बत्ते इस निदी प्रभारित होते हैं तो रहे आकस्मत निदी सम्मिधान के अंचे 266 के अंसार भारत सरकार एक आकस्मत निदी की स्थावना करती है इसमें जमाधन रासी कवे विधी द्वारा इस्थावित पिक्रिया के अंसार किया जाता है संसत्स की स्विकिति के विना इस मद से धन नहीं निकाला जा सकता है। विशेश परिस्तिदियों में राष्ट्पती अग्यम्रोव से इस निधी से धन निकाल सकते हैं। फिर आधे घंटे की चर्चा, जिस पिसन का उत्तर सदन में दे दिया गया ह। उन पिसनों से उत्पन वोने वाली मामलों पर चर्चा लोक सवा में सत्ता में तीन दिन सौंबार, बुद्धवार, सुक्वार की बैठक की अंतिम घंटे, आधे घंटे में की जाती है। राजसभा में ऐसी चर्चा किसी दिन जो से सवाबबती नियत करें सामनता 5 बजे से 5.30 बजे 35 तर के बीच की जा सकती है। ऐसी चर्चा का विसाय परियाप्त लोक महत्य का होना चाहिए। तथा विसाय हाल के किसी तारंकित, आतारंकित या अग सूचना का फिसन रहा हो। और जिसके उत्तर के किसी तथ्यात्मक मामले का इस परश्टी करन आवसक हो। ऐसी चर्चा उठाने की सूचना कम से कम तीन दिन पूर दी जानी चाहिए। फिर है अल्वकालीन चर्चा है। भारत में इस पिथा की सुरुवायत 1903 के बाद भी। इसमें लोक सभा, इसमें लोक महत्य के फिसन पर सदन का ध्यान आकर्चित किया जाता है। ऐसी चर्चा की इस पर्ष्ट कारणों से सदन के महासंचित को सूचना देना पर आवस्यक weitा है। इस सूचना पर कम से कम में दो एंद्य सदस्व के अस्ताप्छन होना भी आवस्यक हुता है। फिर है विनयोग गधियक। विनियोग विधियक में भारत की संचित निधी पर भारत वय की पूर्थी के लिए आप एक्षे धन तथा सरकार के खर्षे दू अनुदान की मांग सामेल होती हैं, भारत की संचित निधी में से कोई धन विनियोग विधियक के अधी नहीं निकाला जा सकता है, फिर लेखा अ ने कि पहले भी रुपया रुपयों की आवसकता हो सकती है तो अंचे 116 का कि अंतरवत लोकसवाल लेखा अनुदान पारित कर, सरकार केली एक अक्योंwriting मंजूर कर सकती है जिसके बाधे में बजट विबरत देना सरकार केली समभ हो नहीं part तरहें वित्ति विधियक, समिधान के इनिशेद 112 वित्ति विधियक को परिवासित करता है, जिन वित्तिये पिस्ताओं को सरकार आगामी वर्स के लिए सदर में पिस्तुत करती है, उन वित्तिये पिस्ताओं को मिलाकर वित्ति विधियक की रचना होती है, सामन का वित्त विद्ट्न विधियक धनविदियक हैं या नहीं इसी प्रमाविधित करने का अधिकार कीवान लोक सबहा अध्याग्षर को है you फिरे धनविधियक संसद में राजियस्टो एकत्तित करने अथवा अंपेकार सिंध मिद्येक को धनविधियक कहती संमाध işte 110 एक क्योंकषंड काशच्छ तकमें लिकिद विश्यों से समंदित विद्ह犬 धन में किया जाता है bisher Bunun मुण लूखसवा में कि पेस किया जाता है दन विद्हेम को पुना पर ती पुला विचार के लिए लोटा नहीं सकता है अब बात करते हैं अनुपूरक अनुदान यदि विनेयक यदि विनेयों विधियक द्वारा किसी विशेश सेवा पर चालू वर्स के लिए व्या किये जाने के लिए प्राधिकत कोई रासी आपरयाद पाई जाती है या वर्स के वज़न में उल्लिकित ना की गई और किसी नई सेवा पर खैज की आवच्चता उत्पन हो जाती है तो राश्पती एक अनुपूरक अनुदान संसत के समक्ष पिस करवाएगा और अनुपूरक अनुदान और विनेयों विधियक दोनों के लिए एक ही पिक्रिया भेद की जात गई है अंगला बजट सत्थ यह स दीजरे सकता है कि सौमार को आरम होता है इसे बजट सत्थ इसलिए कहते हैं कि इस सत्थ में आगामी वित्त्रियवस का अनुमानत बजट पिस्तुद विचारित और पारित किया जाता है अब बात करते हैं सामुरिक उत्तरदायत अनुछेट पचत्तर तीन कर मंत्री फरिश सदन अर्था लोग सभा में बहुंबत का समंद्थनुपयात प्राप्त हैं लोग सबा का विश्वास होती ही मंत्री परसत तरंथ पत्याय करना होगा मंत्री फरिश प्रेक कटवती फिस्तान सत्ता पक्च्च द्वारा सदन की स्विकिती के लिए फिस्तुत अनुदान की मा प्रेया एक रुपया की कटोदी का प्रिस्ताव किया जाता है जिसका अरत कुदा है कि प्रिस्ताव मांग के मुद्दों का इश्पट उल्ले किया जाए तरह आविश्वार फिस्ताव हाथ सौटा सधर में विफक्षी दल की किसी सदस्यु द्वारा रखा जाता है फिस्ता के पक्ष में कम से कम 50 concepts का होना आवस्त करने तथा फिष्त्यु विस्तfill जाने की दस दिन के अंदर इस पर चर्चा होना ही यह आवज सके चर्चा के बाद अध्यक्ष मद्दान दारा नेड़र की गूजना करता है पर मूल पिस्ताव मूल पिस्ताव अपने आप में संपूर पिस्ताव होता है जो सदन के इनोधन के लिए पेस किया जाता है मूल पिष्थाओ को इस तरह से बनाए जाता है कि उस सदर्ण के पैसले की अभी विक्ति को बो Enter निम्लिकित पिस्ताओं मूल पिस्ताओं होते हैं राश्ट्पती के अभीवासट पर धन्रबाद पिस्ताओं आविस्वास पिस्ताओं इस पिस्ताओं की माद्यम से सदर का कोई सदस्त मंत्री पर्षद में अपना आविस्वास करता है और यहीं पिस्ताओं कर दिया जाता है तोसे तो मंद्री पर्शत को त्याग पत्र देना पड़ता है फ्रहें लोक सभा के अद्यक जोपाद्यक या राज सभा के हुआ और सभाद्रपती के निर्वाचन के लिए या घट भटाने के लिए पिस्ताओ इसे सदिकार पिस्ताओ यह पिस्ताओ संसत के किसी सतस्त दौर है पीश किया जाथा है जब उसे यकटीद होता हैнजिहीं मंद्री परिशत की किसी सदस्त में उर्णा पिस्तुत करके सदन के विसेश अदिकार का खूलगyears कि अ फृहरे स्थाना इस्थापन इस्थान पंद शृत जो पिस्था मूई सथान पर और उसके विकलब् की रुम में पेस् सिया जाते हैं उस्थाना पंद पिस्थाओ कर न्म शkes पुर्णयी पंद श्र Потом को विर्रख करके कारें की ऐंगली कारवाही के लिये नेमित को पाए कि रूम में पेस किया जाता है फिरें किती स्थाफन पेस्थाओं यह किसी अन्य पिस्थिन पर विचार मिमास की दौरान पेस्थ किया जाता है कोई सदस किसी विल्यक पर विचार करने के पिस्थाओं समद में किती स्थाफन पिस्थाओं पेस करते हैं फिरें संसोध अनिमित दिन बाले पिस्ताओं जस पहशता डिफार के लिए कोई समय नेयमित नहीं किया जाता है उसे अनिमित बाला कि रिजाता है अध्या डिप राश्टप्ती एत्वा राजपाल संसत अत्वा विधान मंदल के सत्तावसान की इस्तिती में आवस्यक विश्यवप से संबंदित अध्यादेश का प्रक्षापन करते हैं अध्या देश में नगेत विदी संसेथ अत्वा बिधार मंडल के अंगले सथ की सुरुबात के छह सब्ता हrics बार विवल्टन योगद नहीं रहे जाती कि यदि संसत अत्वा विधान मंचल द्वारा उसका अनुगूदन नहीं किया जाता है तो तरहें अगला है निंदा पिस्ताओ कुन निंदा पिस्ताओं निंदा पिस्ताओं मंत्री कर्चत अत्वा किसी एक मंत्री के विरत उसकी बिफलता कपल खेद अत्वा रोज ब्यक्त करने के लिए किया जाता है निंदा पिष्टाव में निंदा के काड़ों का उल्लेक करना आवश्य है, होता है। निंदा पिष्टावर नेमानुसार है या नहीं इसका नेड़े अंतिर्च करता है। धन्यवाद् पिश्टावक, राष्ट पती के अभीवासर के बात, संसथ की कार्ण मंत्रा सम्ति की सिफारत पर तीन चार देनों तक धन्यवाद् पिस्तावक पिस्तावक अरम होथीए ततना इसके बाद का शमर्थ के बूलता है इस पर इस चर्चा पिर राषमती के नाम का अहीं नहीं किया जाता है क्योंकि अविबासरकि दिशेबस्तू के लिए सर्कार उत्तब्दाइवाइः अंध्वन कि दियгоरय है उन्वार TV मैद्दान के लिए रखा जाता है उसे सुईक्रिद किया जाता है रे विश्तवाश बहुमत के संदेयरकों की स्थिति में सरकार गता विश्वास पृस्ताव के पारित ना होने की दसाँ में सरकार को त्याग्पत्र देना आवश्य हो जाता है कि वेक वेंचर में आगे इस्थान मंत्रियों संसदिय सचुहों तक बिरोधी दलों के निताओं के लिए आहरक्षित रहते हैं गयर तरकारी सदस्तों के लिए तीछे कार्स्तान नियत रहता है, पीछे बैठने वाले सदस्तों को ही वैक बेंचर कहा जाता है गुलेटिंग, गुलेटिंग वय संसदी है फ्रिक्रिया जिसमें सभी मांगों को नियत तिती तक ना निप्टाई गई हो, बिना चर्चा के ही मद्दान के लिए रखा जाता है काकस, किसी राजनितिक दल अथबा गुट के पिरमुक सदस्तों की बेटक को काकस करते हैं, इन पिरमुक सदस्तों द्वारा तै की गई नीतियों से ही पूरा दल संचालित होता है त्री संकू संसत, त्री संकू संसत, आम चुनाओ में किसी राजनितिक दल को इश्पष्ट बहुमत ना मिलने की इस्तिती में, त्री संकू संसत की रचना होती, त्री संकू संसत की इस्तिती में, दल बदल जैसे, वो प्रिवित्तियों को प्रोतसान मिलता है, देश में यारवी वारवी लोकसवा की यही इस्तिती रही है नियम 193 में इस नियम के अंतरकर सदस्य अत्यावस्चक एबंग आवेड लम्मिनिये विशय पर तुरंत अल्ग काली चर्चक की मांग कर सकते हैं यह नियम 1903 में बनाए गया था इससे सदन की नियमावली में अवी लम्म च सदस्यों के पास ना था इसलिए यह नियम बनाए गया इसके इंतरकर सदस्य किसी भी सारविजनिक मत के आवेड लम्मिनिये विशय पर अल्पकालिक चर्चक लिए नोटिस दे सकते हैं यह चर्चक किसी विश्टाओं की मांद्यम से नहीं होती है इस कारण चर्चक यंत्म सबस्य विशर के विज्चार विगर्ध करने का अएसर पीछ फिर अंगलाए नियाएक पुनरव भीलोगन की सक्ति why the नियालाय को यादिकार प्राप्त है कि यदि विधार मंदल द्वारा पारित की गई विधियों अत्वाप कार्युगाल का द्वारा दिये गए आदेश समिधान के पित्रीकूल है तो वे उन्हें निरस्त गोशित कर सकते हैं गड़पूर्थी सदर में किसी बैटक के लिए गड़पूर्थी अध्यक्ष सयद कूल सदस्चन क्यागा दस्वा भाग होती है बैटक सुरू होने के पूर्व यदि गड़पूर्थी नहीं है तो गड़पूर्थी धंटी बजाई आती है अध्यक्ष तभी फीटा सिंग हो गंटे तब पिसन किये जाते हैं और उनके उत्तर दिये जाते हैं इस पिसन इसे पिसन काल पाया जाता है पिसन काल के दौरान सदसों को सरकार की कारेयों पर आलोचना वित्यालोचन का समय मिलता है इसके दो लावे, एक तो सरकार जंदा की खठनाईयों एवं आफेक्चाओं की पिति सजग रहती है, दूसरी इस दोराद सरकार अपनी नेतियों एवं कारक्रमों की जानकारी सतन को देती है, दवाव संगूर, व्यक्तियों के ऐसे संगूर जिनके हिद समान होते हैं, सत, एक बिधान मंडल के कार, काल की समापती तथा, दूसरे बिधान मंडल के, काल-काल की शुरुआत के बीच के काल में संपन्न होने वाले सत्त को पंगूर सत्य कहा जाता है, यह विवस्ता कि वद अमेरिका में है, सचे तक, रातिनितिक दल में अनुसासन बनाये रखने क सचे तक कि निबतेख संसदी है दलदौारा की जाती है किसी विस्धाव से इस फर मद्दान होने की च्थिती मैं सचे तक अपने दलपे सदस्दों को मद्दान विस अब नर्देश देता है सचय तक updated सों के डरोध मत्दान करने वाले सदस्वों के विरोद दल वदल विरोद निरोद कानून के इंतरगत कारवाही की जाती है कि चलिए बात करते हैं सम्मिधान के कुछ मत्पूर अनुचेदों को दिखते हैं सम्मिधान के आटी कर देखते हैं तो अनुचेद एक यह गोशना करता है कि भारत राज्यों का संग है अनुचेद तीन संसद विदी द्वारा नए राज बना सकती है तथा पहले से अवस्थित राज्यों के छेत्रों सीमाओं एवन नामों में परिवत्न कर सकती है अनुचेद पंद्रह सम्मिधान के प्यारम होने की समय भारत में रहने वाले वे सभी व्यक्ति यहां के नागरिक होंगे जिनका जनम भारत में हुआ हो जिनके पिता या माता भारत के नागरिक हों सम्मिधान में प्यारम के समय से भारत में रह रहे हो कि रहे अनुच्छे त्रेपर संगे की कालिका सम्मिन दी सकती राष्टपती में नहीं त्रहेंगी अनुच्छे चौसट ओप राष्टपती राजसभा का पदेन अध्यक सुथ होगा सभापती अनुच्छे चोहत्तर एक मंत्री परसद होगी जिसके सीज पर पिधार मंत्री सब स्कुर्ण ऑबश्यक्तपती अधार करेंगा मंत्री सच के सलाइगे पुर्णरविचार को सबचस्द करेंगा इसे भी अनुच्छे अर्टिकल 73 शांवति ही निव्क्ति पर ने में की जाएगी फिर Pharise Ground राष्टति-द्वारा महानियवादी की कि निव्क्ति की जाईगी फिर एच अठतर फिदाहर मंत्री का यह करता पोगा कि वद्देश के पिसासनिक पंत विधाई मावलों तथा मंत्री परिशत के नेड़ेयों के संब्द में राष्ट्पती को सूचना दे यदि राष्ट्पती इसमेकार की सूचना प्राफ्ट करना अवस्थक समझे अनुचे च्यासी इसके अंदर राष्ट्पती द्वारा संसत को संब्दित करने तथा संदिश्द भेजने का दिख्यार उप लेख है इसमें अनुचे 108 यदि किसी विदेयक की संब्द में दोनों सदनों में विगती रोध उत्पन्द हो जखेया हूँ तो सैव तदीवेशन का प्रावधाना 108 में अनुचे 110 धन विदेयक को इसमें परिवासित किया गया है अनुचे 110 में संसत के दोनों सदनों द्वारा फारिग विदेयक राष्ट्पती के पास जाता है राष्ट्पती उस विदेयक को संबत्ती पिदान कर सकता है या आस्रीकित कर सकता है वह संदेश के साथ या बिना संदेश के संसत को उस पर फोनर विचार की भी सकता है पर यदि दुबारा विद्यक को संसत्वारा राश्ठपती के पास भीजा जाता है तो वह उसे आज सीकित नहीं करेगा अनुचेद 112 पित्यक विद्धी वर्सेतु राश्ठपती द्वारा संसत के समख्ष बज़क देश किया जाता है अनुचेद 123 संसत के आउकास सत्त नहीं चलने की स्थिति में राश्पती को अध्यादेश जारी करने का दिकार है आर्टिकल 123 के तर्गत अनुचेद 124 इसके इंतगर सर्वुच नियालाइकी गठन का बर्डन है अनुचेद 139 सर्वुच नियालाइकी एक अभी लिएक नियालाइक का बर्डन है अनुचेद 148 नियन तक एवं महालेका परिष्टक की नियुकती राश्पती द्वारा की जाएगी अनुचेद 163 में राजपाल के कार्यों में सहायता एवं सुझाओ देने के लिए राजपाल के स्वविवेग संबंदी कारयों में वह मंत्री वरिष्टक के सुझाओ लेने के लिए बात नहीं होगा तरह अनुचेद 179 राजपाल के राजपाल के सबक प्रिष्टक किया जाएगा वह इस पर अपनी सम्मत्ती के दे सकता है या इसे आध स्विक्रित कर सकता है वह इस विद्यक को संदेश के साथ किया बिना संदेश के साथ पुनर बचार रहे तुँ विधायका को वापत दे सकता है पर पुनर बचार के बाद दोबारा विद्यक आ जाने पर उसे आशिकर नहीं कर सकता है इसके अत्रिक्त वह विद्यक को राजपाल के पास विचार क कर सकता है कि 100 है कि 123 के तहट याद रखना राश्ट्पती को यह अधिकारे दिया दिश जारी करने का और 213 के तहट कि 213 के तहट राशपाल को यह अधिकार है कि अनुचे 214 सभी राज्यों के लिए उच्छ नियाल है कि वेवस्ता की होगी अनुचे 226 मूल अधिकारों के फिवरतन के लिए उच्छ नियाल है को लेख चारी करने की सकती है अनुचे 233 जिलाने अधिसों की नितित राजपाल द्वारा उच्छ नियाल है कि फरामस्त की जाई अनुचे 235 जिलाने अधिन अधिनस्त नियाल है अपर रहेगा अनुचे 249 केंद सास्थ के देशों का पिसासन राश्पती द्वारा हुगा वह यदि उच्छ समझे तो बगल कि किसी राज्य की राजपाल को इसके पिसासन का दायत सोप सकता है या एक पिसासक की नियूपती कर सकता है अनुचे 245 संसथ तंपून देश या किसके किसी हिस्से के तथा राज विधाय का विद्वानपाल का अपने राज या सकी किसी हिस्से के लिए कानून बना सकती है अनुचे 248 गिदी निर्मान सम्मदी आउसिर्ष सक्तियां संसंद में नहीं थे अनुचे 249 राजसभा विसेश भवमत द्वारा राज सूची कि किसी विसाय पर लोगसभा को एक बास के लिए कानून बनाई लें के लिए अधिकरत कर सकती है यदि उसे वह ऐसे राष्ट्रि अनुचे 266 भारत की संचित निदी जिसमें सरकार की सभी मौत दिक अविश्ट्राइब लें नियुक्त द्वारा विदी द्वारा नेड़े कर सकती है अनुचे 263 के निराज सम्मंदों में विवादों का समाधान करने एवं परस्पर सहयों के चित्रों के विकास के अनुचे 266 भारत की संचित निदी जिसमें सरकार की सभी मौत दिक अविश्टियां 31 रहेंगी विदी सम्मंद पिक्डिया के बिना इससे कोई भी रासी नहीं निकाली जा सकती है अनुचे 266 संसद विरी द्वारा एक आकस्मत निदी इस्थावित कर सकती है जिसमें आकस्मात उत्पन परिक्तियों के लिए रासी तक की जाएगी अनुचे 275 केन द्वारा राजियों को सहायता अनुदान दिये जाने का प्रावदान इसमें अनुचे 280 राष्पती हर पा तथा जो राष्पती के पास केंद यों राज्यों के बीच करों वितरन की संब्द में अनुचे 300 का राज किसी भी व्यक्ति को उसकी संपत्ती से बंचित नहीं करेगा पहले एक प्रावदान मूल अधिकारों के अंतरगत था और सम्मिधान के 24 बे सम्मिधान संसुदन 1978 के अनुचे 300 का में एक सामान वैधानिक अधिकार के रूम में अवस्तित किया गया है अंगला है अनुचे 312 राज सवा विसेश बहुमत द्वारा नई अकिल भारतिय सेवाओं की स्थापना की अनुचे 315 संग एवं राज्यों के लिए एक लोग सेवाय की स्थापना की अनुचे 326 लोग सवा एवं विदान सवाव में चुनाओ वैस्क मता दीकार की आधार पर होगा अनुचे 331 आंगले भारतिय समुदाय की लोगों को का राश्पति द्वारा लोग सवा में मनों ने संभव है यदी वैस समझे कि उनका उच्छित फितित निदित नहीं है त अनुचे 332 अनुचे 332 जातियों एवं जजातियों का विदान सवाव में आरक्षन का प्रावधान है याद रखिए 331 के दैट आंगले भारतियों समुदाय की लोगों का लोग सवा में मनों होता है और अनुचे 332 में अनुचे जातियों एवं जन जातियों का विदान को 233 अंचिन आंगलिन भारत्य समुदाय के लोगों का बिधान सब्वाव में मनुनेन होता है इसके तरह, 31 में लोग सभा में मनुनेन होता है आंगल भारतियों का राष्टती करता है, 332 में बेधान सभा में है, ST, ST के लिए आरक्षन, 33 में आंगल भारतियों समडाय के लोगों का बेधान सभा मनुने, अब बात करते हैं, 335, अनुसूचे जाती हों, एवं जन जाती हों, एवं पिछड़े बरगों के लिए विभिन सेवाओं में आरक्षन का प्रावदाने समें, अनुचे 343, संग की अधिकारिक, कारिक भासा देवल नांगली लिपी में लिखी गई, हिंदी होगी, अनुचे 347, यदि किसी राज में परयात संख्या में लोग किसी भासा को बोलते हों, और उनकी आकांचा हों कि उनकी दोवारा बोली जाने वाली भासा को मानता दे जाए, तो इसकी अनुवती से राश्पती दे सकता है, फिर है अनुचे 352, यदि वह समझता हो कि भारत या उसके किसी भाग की सुरक्षा, योद्ध, वाय हाक्मण, या सैन बित्व, बिद्रोवे के फल सरूप खत्रे में, अनुचे 356, यदि किसी राज के राजपाल द्वारा, राश्पती को या रिपोर्ट दी जाए, कि उस राज में सम्मीदानिक तंत, असफल हो गया है, तो वहां राश्पती सासमन लागू किया जा सकता है, अनुचे 366, यदि राश् किसी भाग की बिद्रिये इस्तिता एवं साथ धपरे में, तो वहां बिद्रिये आपा इस्तिती की गोश्टा कर सकता है, अनुचे 365, यदि कोई राज केंद द्वारा भेजेगे, किसी कारेकारी नेजदेश का पालन करने, मैं आसाफल रहता है, तो राश्पती द्वारा य किया जा सकता है, अनुचे 365, संसत्को समिधार के विसी भी भाग में, कसंसुदन करने का दिकार इसकता है, अनुचे 370, इसके तक चमू और कस्मीर की विशेश स्थिती का बड़ ओन है, अनुचे 371, कुछ राज्यों के विशेश स्थित्रों के विकास के लिए राश्पती बोर्ड इस्थाफिश कर सकता है जैसे महराथ गुज्राथ नागालेंड मड़ी को अनुचे 394 का राश्वति अपने अधिकार के अंतगस इस सम्मित धार का हिंदी वासा में अनुबात कराएगा अनुचे 395 भारती इस अधिनियम 1947 भारती अधिनियम 1923 तथा इनके अन्य कि चलिए हम बात करते हैं सम्मिधान के सम्मिधान में किये गए संसुधनों की बारे में तो पहला सम्मिधान संसुधन हुआ इसके मात्यम से सवानता एवं संपत्ती से संबंधित मौलिक के अधिकारों को लागू किये जाने संबंधि कुछ विवारी कर्टनाईयों को दूर करने का प्रियास किया जाने महासर एवं अभिव्यक्ति के मौल अधिकारों पर इसस उचित्पती बंदी की विवस्त की गई साथ ही संसुधन द्वारा समिधान में नौभी अनसुची जोड़ी गई जिसमें स्कूल लिकित कानून को सर्वुच नहले कि नैक पुनर विलकन की सक्तियों के अंतर्गत परीच्छा नहीं की जा सकती है फिर दूसरा समिधान संसुधन गई उन्नीस सो बाबन में इसके अंतर्गत उन्नीस सइंक्याउन की जटगरुणा की आधार पर लोग साथ भी एन सूची को संबर्ती सूची की तैंतीस भी और शिष्ट की ट्रिकिस्तान पर खाद्यान परसुगों के लिए चारा कच्छा कपाश जूट आधी को रखा गया जिसके उत्पाधन एवं आप पुर्थी को लोग हित में समझने पर सरकार उस पर नेंतर लगा सकती ह सौथा संबीदान संब्सोदा के वाँ 1955 में इसके उन्तगत विक्तियत संपत्ती को लोग हित में राज द्वारा हस्तफात किये जाने की स्तिती में नियारे इसकी चतिपूर्ती के संबंद में परीच्छा नहीं कर सकती है फिर हुए छटा चटवा संब्सान संब्सोदान उ चयंद को कर लगाने का दिकार दिआ गया हुए फिर हुए सात्वा संसुदान 1956 में ही इस संसुदान द्वारा भासाई आलाए पर राज्यों का पुननद गठन किया गया जिसमें पहले कि तीन सेडियों में राज्यों की बगीकर्ण को समाप्त करते हुए राज्यों एवँ केंदसासित फिरेशनें उन्हें वीवाजित किया गया साथ ही इनके अनुभी केनेद एवं राजी की वीधान पालकाओं में सीटों को पूर विवस्तित किया गया आठवा शन सुधन 1967 में इसके अंतरपत केंद एवम राज्यों के निम्न सत्रों में अनुप सूचित जाती अनुप सूचित जन जाती आंगल भारतियों के आरक्षन समंधी तरावधान को दर्स परसों के लिए अर्थात 1970 तक बढ़ा दिया गया नौवा समिधान संसुदर 1960 में हुगा इसके द् परिवद्बन करके भारत पाकिस्तान के वेज 1908 संधीक की सर्तों के अनुसार बेरुबादी खुला आदी छेथ पाकिस्तान को दिये गया दसवा संसुदर ने उन्नी सो एक सट में इसके अंतरप्यत भूदपूर पुर्दगाली अन्त अधिता छेत्रों जैसे दादर एव वारायवा संसुदर हुआ 1961 में इसके इंतरप्यत अपराश्पती के निर्वाचन के परीवत्र कर इस संदर्म में दोनों सदरों के सच्ट दीवेशन पूलाया गया साथी यह भी निर्दारित किया गया कि निर्वाचक मंदल में पदी की रिक्तित्ता क्यानार पर राश्पती या उपराश्पती के निर्वाचन को चुनोती नहीं दी जा सकती है कि वर्फड्यवास 57 डम इसके दर्वास अंचो सदर्म इनबconom अनुसूची में अपना कर उसे राशे का दोर्जा दिया गया चोदा इबा संसदन होई एक पिदेशों के Savior From वे ल Пदेश के न्याज़ी देशी मड़ी को तिप्पुरा गोई धमन और दुई सफे ज collected इसके इंतरगत उच्छ नियालय की नियादीसों की सेवा मुक्ति कियाई 60 से बढ़ा कर वासट कर दी तथा आउताक प्राप्ट नियादीसों की उच्छ नियालय में निपती से सम्मंदित प्राहदार बनाएगे 16 संसुधन हुआ 1963 में इसके द्वारा देश की संप्रभूता एवं अखंडता के में मूल अधिकारों पर कुछ पिती बंद लगाने के प्राहद ना कि गए साथी तीरी स्री अन्सुची में परीवतन कर स्तरपत ग्रहन के इंतरगर में भारत की चुत्ता एक एवं अखंडता को बनाए रखना जोड़ा गया इसमें संप्ति के अधिकारों में और भी संसुधन हुए संसुधन करते हुए कुछ अन्रपूनी सुधार फ्रावधान को नौभी अन्सुची में रखा गया जिनकी बैदेता की परीच्छा सर्वुच नियाले द्वारा नहीं की जा सकती अठारवा संसुधन हुए 1966 में इसके अंतरगत पंजाब का वासाई अदार पर पुनरे गठन करते हुए पंजाबी वासाचित को पंजाब एवा मिंदी वासाचित को हर्याडा के रूम में गठित किया गया फर्वतिय चेत हिमाचल के देश कुद्धी दे दिये गया तथा चन्डीगर को केंद सास्कित पिलिष बनाएं उन्नीजवा संसुधन 1966 में इसके अंतरगत चुनाओ याजक्त की परीवतन किया गया उचने आलएं पूचनाओ याजकाय सुनने की अधिकार दीया गया 20वा समिदाथ संसुधन 1966 में ही हुए इसके अंतरगत आदे में इस्क् है कि समीधार्ण की आठीजंची में 15 भी भाषा की रूम में सामिल किया गया याद रखे 2021 धीस भाषा हम समीधार 29 Euro में होगा इसके द्वारा सिन्धी भाषा को समीधार की आठीजंची में के मतारी थे सामिल किया गया त्रेव 21 में के बाद 22 वा संसुदन इसके द्वारा आपसम से अलग करके नया राज मेगालाय बनाया गया तेज़वा संसुदन इसके अंतरगत बीधान पालिकाओं में अनुसूचित जन जाती के आरक्चन अंगल भारतिय समुदाय की लोगों का मनोनन और दस बर्सों के लिए बढ़ा दिया गया संसुदन इस संसुदन के इंतरगत संसद की इस सकती को इसपश्ट किया गया कि वह समिधान की किसी भी भाग को जिसमें भाग तीन के इंतरगत आने वाले मूल अधिकार भी है संसोदेत कर सकी है साथी यह भी नगधारित किया गया कि संसोदन समंदी विद्यायक जब दोना सदनों से पारित होकर राष्पती के समख से जाएगा तो इस पर राष्पती द्वारा सम्मती दिया जाना बात दिखारी होगा फिरेट 24 वेगवर का 25 बार संसोदर 1970 में इसके इंतरगत घुद्पूल देशी राज्यों के सास्कों की उपादियों और की प्रिवी परस को समख्त किया गया 27 बार संसोदन कि इसके इंतरगत मिजूरां और अव्णाचर्पिश को कंसासित देशों की रूम में स्थापित किया गया 29 बार 1972 में हुए इसके इंतरग केरल भूसदार संसुदन अधिनियम 1979 तथा केरल भूसदार संसुदन अधिनियम 1971 को सम्मिधान की नौवी अनसूची में रख दिया गया जिससे उसकी सम्मिधानिक वेत्ता को नियाले में चुनोती ना दे जा सके 31 बार संसुदन इसके द्वारा लोगसभा की सदसों की संक्याद 525 से बढ़ागर 545 कर दी तथा कैन 733 का पितिजनियम दी 25 से गटागर 20 कर दिया गया 32 बार संसुदन 1974 में हुए इसके द्वार संसद एवं बिधान मकपालिकाओं की सदसों द्वारा दवाव में या जवर्जिस्ती किये जाने पर इष्थीपा देना अभैद गोस्त किया गया एवं अध्यक्ष को यह अधिकार दिया गया यह वह सिर्फ स्वैक्षा से ही दिये गये एवं उश्यत्याग्पत को सुईकार करे चोंत परिक्षान से मुप्त किया गया 35 वा संसोदन 1974 में हुगा इसके अंतर कर सिक्क्यम को भारत का 22 वा राज बनाए गया तो याद रखे 35 संसोदन द्वारा सिक्क्यम को संक्षित राज का दरजा देख संसोदन राज बनाए गया था चैनल सासत के देश माना जाएगा और 36 में सिक्क्म को 22 वा राज बनाए गया 37 वा संसोदन इसके इंतरगर इसके ताहिए आपाद इस्ती की गोष्णा और राठकती राजबाल इवं केंसास देशों के प्रिसासनिक प्राद्धानों द्वारा अध्या आने की आ विवादित बनाते हुए नियायक पुनर्विचार से उन्हें मुक्त रखा गया 49 वा संसुदन 1975 में इसके द्वारा राष्टपती उपराष्टपती पिदार मंत्री एवं लोग सभा अध्यक्ष के निर्वाचन संबंदी विवादों को नियायक परिच्चन से 60 बर्स कर देगी पर संगल लोग सेवायों कि सदसों की सेवा नवित की अधिक्तम आयों 65 बर्स रहने की 42 वा संभीधान चांसुदन 1976 में इसके द्वारा संभीधान में व्यापक परीवात्न लाए गये जिसमें से मौक्ष थे संभीधान की पिस्तावना में समाजबादी ध सभी नीती ने देशक से धांतों को मूल अधिकार कर सर्वुच सुनेश्चित की गए इसके अंतर कर समीधान में 10 मौलिक कर दप जुड़े गये थे अंचेद इंक्याउन का में भाग चार का जोड़ा गया इसके द्वारा समिधान को निया एक तरीक्षा से मुक्त रखा गया सभी विधान सभाओं एवं लोग सभाओं की सीटों की संख्या इस सताथी के अंतर इस्तर कर दिया गया लोकसवा एवं बिदान सवाओं कि अवदी 5-6 वर्ष इसके दोआरा ही नियदारित किया गया कि किसी केंदिय कानून की बैदता पर सरुच नियाला एवं राज्च के कानून की बैदता पर उच नियाला ही परीचन करेगा साथ ही यह भी नगधारित किया गया कि किसी सम्मिधानिक वैदिता के विसन पर पांस से अधिक नियादीशों की बैच द्वारा दो तेहाई वहमत से नेड़ज देना जाना चाहिए और यदि विन्यादीश की संख्या पांत तक वो तो नेड़ज सरफ मेती से होना चाहिए इसके द्वारा बंसंबदा सिक्षा जनसंख्याने अंतर आधी विसन को राज सूची से संबर्ती सूची में रखा गया इसके अंतरगती चाहिए निर्धारे किया गया कि राजपती मंती परिशत प्रमुख प्रिदार मंत्री की सलाय के इनुसर कर गया अंगला इसमें का गया कि इसके संसत इसने संसत को राष्ट विरोदी गती विदीश्यों से नपठने के लिए कानुन बनाने के अधिकार दि इस्थापित की फिरायर चावालीस बाद संसुद उनिस वठत्र में इसके अंतरगे राष्टी आपात इस्तिती लागू करना के आंतरिक असान्ती के स्थान पर सेंड विद्रों का अवदार रखा गया एवं आपात इस्तिती संबंदी अन्द करावदार में परिवत्र ला लोक सबात राज विदान सबाओं की अवदी छे वर्स से कटाकर पांच वर्स करती गई उच्तम नियाले को राष्ट्पती और राष्ट्पती की निर्वाचन समंदी विवात को हल करने का की अधिकारता पिदान की तरह 85 वाद 44 वाद तरह 50 वाद 1984 में इसके द्वारा नुक्षित 33 में संसुदर निकर सैने सेवाओं की पूरक सेवाओं में कार करने वाले के लिए आवस्षक सूचना एकरत्तित कर्म देश की संपत्ती की रक्षा करने कानून और विवस्ता से संबदी दायत भी दिये हैं साथी इन सेवाओं द्वारा राज्ते दल वदल पर आपस लगाने का लक्ष रखते हैं इसके इंतवर संसद या विधान मंडलों में उस सदसों को आयोग कोशित कर दिया जाएगा जो उस दल को छोड़ते हैं जिसके चुनाव चिन्न पर उन्होंने चुनाव लणा था यदी पर यदी किसी दल की संसद अधानों को समिधार की 1020 सूची के इंतवर रखा गया है तरह अंगलाए 1325 संसदन 1986 में इसके इंतवर संसदन की दूसरी अनुच्छी के भाग डी में संसदन काल नया जीसों के वेतर में विध्धी का अधिकार संसद को दिया गया है थरह 55 संसदन 1986 में इसके इंतवर अधान चल पिदिश को राज बनाए गया 56 संसदन 1987 इसके इंतवर गवा को एक राज एका दरज़ा दिया गया दमन और दुप कहने सासे पिदिश के रूम में ही रहने दिया गया है अधिश की विधान सभाव सीटों पर परिशिवन सताप्ती के अंतर तक के लिए ले लिए गया है अगला है हमारा अंठाउनवा अंठाउनवा संसदन संसदन 1987 हुगा इसके दवार राश्ट्पती को संसदन का तरमाडिक हिंदी संसकंट प्रिकासित करने के लिए अधिक रिद किया गया तो रहे साथवा संसदन 1989 में हुगा इसके इंतर वे विवसाय करकी सीमा 250 रुपे से बढ़ा कर 25 रुपे फिती वर्स कर दी गई थी अंगलाए 61 संसदन 1989 हुगा इसे याद रखना बहुत ही मत्तुन इसके द्वार मत्दान के लिए आयू की सीमा 21 वर्स से घटा कर 18 वर्स लाने का पिस्ताव था याद रखी पह अठारह साल की आयू कर दीगे 61 समीधान संसुदन 1989 फिर आया 65 समीधान संसुदन में इसके द्वार में इसके द्वारा अनुचित 338 में संसुदन करके अनुचित जाती जन जाती याई के गठन की विवस्ता की गई थी फिर आया 69 संसुदन 1991 में दिल्ली को राज टीय रादधानी छेत बनाया गया तथा दिल्ली संगराज चेत के लिए विधान सभा और विध संसुदन 1992 में दिल्ली और पुडूचरी संगराज चेत्रों की विधात सभाव के सदस्तों को राष्टपती के लिए नेरबाचक बंदल में संब्लित किया गया फिर आया 71 संसुदन 1902 में आटवी अनसुचि में कॉंकडी मडीपुरी और नैपाली भासा को संब्लित किया फिर आया तैर्वा संभार संसुदन 1992 मेंikkah 3 इसके इंतरवा संभार संभन सेंन 21 वी अनसुचि जोड़ी गई इसके पंच्याती राच समंदीत रावधन को संदब्लित किया गया फिर आया 54 संसुदन 1993 इसके इंतरवा संसुदन 12 वी अनसुचि साविल की गया जिसमें नंग से संबंदित फिरावदार किये गए थिराया चहत्रवा संसुधन 1994 में इस संसुधन अधीनियम द्वारा समिधान की नौवी अनुसुची में संसुधन किया गया तमिलालू राज द्वारा फारित पिछड़ी वर्किस के लिए सरकार में नौकियों सरकारी नौकियों में गुनतर पिदीसत आरक्षन का उबंद करने वाली अधीनियम को नौवी अनुसुची में समर्किया गया तिराय अठात्रवा संसुधन 1995 में इसके द्वारा नौवी अनुसुची में विभेन राज्यों द्वारा फारित 27 भूनी सुधार विदियों को समाविष्ट किया गया इस पेकार नौवी अनुसुची में समलित अधी नहीं मोखिक्वल संख्या 284 होगी फ्राय उन्नीस वा संसुधन उनत्रवा होगा यहां शोरी उनत्रवा समिधान संसुधन इस संसुधन के मात्यम से विवस्ता की गई इब राज्यों को पितेक्ष केंदिये करों से फिराप्त पुल दामरासी का 29 पितीसर खिस्था मिलेगा थिराया 282 वा समिधान संसुधन 2 धाल में इस संसुधन के द्वारा राज्यों को सरकारी नौंपीयों में आरक्षित रिख इस्थानों की भनती ही तू प्रुनननती के मामले में अनुसुचित जातियों एवं अनुसुचित जन्जातियों के अब भ्यारतियों के लिए निहुनुतम प्राभधांगों में च्शूट पतान करने की उनूदी पतान की गई सुराय तेरासवीवा संस्थान 2000 में इस संस्थान दोरा पंच्याती राजसंस्थाओं में अनुसूचित जाती के लिए आरक्चन का फिराउधान ना करने की छूट पतान की गई अरुनाचन पिदेश में कोई भी अनुसूचित जाती ना होने की कारण उसे अच्छूट पतान की गई फिर आया 84 वासंवीदान संस्थान 2001 में इस संस्थान अधिनियव दोरा लोग सभा तथा विदा सभाव की सीटों की संख्यात बर्स 2026 तक कोई परिवातन ना करने का पत्राउधान की गई फिर आया 85 वासंथान 2001 में सरकारी सेवाओं में अनुसूचे जाती जन जाती के लिए के अभियारतियों के लिए पदोनती में आरप्चन की वरस्ता की गई पर 86 वासंभीधान संसुधान 2002 में आया इस संसुधान अधिनियम द्वारा देश में देश के 6 से 14 वरस तक के बच्चों के लिए अनिवार एवं निसोल्ग सिक्षक के कुमोलिक अधिकार के रूम में मानता देने संबंदी प्राउधान किया गया इसे अनुचे 21 का केंतर क संसुधान में जुड़ा गया इस अधिनियम द्वारा संसुधान के नुचे 45 तता नुचे इंक्याउन का में संसुधान किये जाने का प्राउधान है फिराया 87 संसुधान 2003 में फरी सीमन की संख्या का आधार 1991 की जंगरना जंगरना के अधिसान पर 2001 कर दी गई फराया 88 संविधान संसुधान 2003 में सेवाओं पर करका प्राउधान लगाएगा 89 संसुधान हुगा 2003 में अनुचे जातियों के पित्थक राष्ट किये आयों की स्थापना कि वोस्ता किये फराया 90 संसुधान 2003 में असम विधान सभा में अनुचे जातियों और गयर अनुचे जातियों का फित्थी निदित बरकरा रखते हुए बोडो लेंड टेरिटोरियल कॉंसे छेट गयर जन जातियों के लिए लोगों के अधिकारों की सुष्चा के लिए फराया 91 संसुधान 2003 में दल बदल विवस्था में संसुधन केवन संपूर दल की विले कुमानता केंद दता राज में बंतीवी परिशदी की सदसे संख्या का क्रमसा लोकसवा तथम फिधान सभा में 15 फिती सत होगा जहां सदन की सदस्तंख्या 40-40 है वहां अधिक तंबारा होगी फिराया 92 संसुधन 2003 में संसुधन की आटवी अनसुची में बोडो, डौगरी, मैथिली और संथाली भासा जोड़िए फिराया 93 संसुधन 2006 में सिक्षा संस्तानों में अनुसुचित जाती, जन्जाती और अन्नत पिछड़ा परगों के नागरेकों के दाखिले के लिए सीटों के आरक्षण की वेवस्ता समीधान के अनुचित पंद्रायद की धारा चाय के चार के प्रावदान की तहत किए तराया 94 संसुधन 2006 इस संसुधन की कल्यार मंत्री नियुक्त करने के उत्तरदायत से मूर्त कर दिया गया तथा इस प्रावदान को जारकंड वाच्छप्टिसगर राज में लागू करने की विवस्ता की है मत्विदेश एवा गोडिशा राज में यह प्रावदान पहले से ही लागू था तो 94 संभीधान संसुधन है आप लोगों को यहीं बता दें कि 95 संभीधान संसुधन हुए 2010 में यह था लोकसभा में और विधान सभा में राजविधान सभा में से जन जाती और अनसुच जन जाती और अनसुच जाती कि सीटों के आरक्षन से संभन देख पर 96 संभीधान संसुधन 2011 में हुगा इसमें उडिया कुपी इस्थापत करके उडिया ले आए तरह 97 में हुगा 2012 में 97 संभीधान संसुधन हुगा 2012 में इसमें सहकारी सम्तियों से संभन देख था 99 संभीधान संसुधन हुगा 2015 में राष्टिय न्याय कायोग से संभन देख सोबा 100 संभा संभीधान संसुधन हुगा 2015 में के भारत और बंगलादेश के बीच भूमी वेवास से संभन देख चलसे हम दों गई जिम्झा इए बाहता में सी नुटर नित्हा हmäßडात नुट्व परवर की फिच्छडा हम लोक्सभा और 15 में जनरल्वह को 1090 साथ आरक्षण देने से संबन और इं inh id201 लोक्तभा अरज्भा में अनुसोचित जाती और जन जाती की सीटों की संख्या से संबन देता थे तो 104 वा समिधान संसुदन हुए लास्ट 2019 लोकसभा और राजसभा में लोकसभा और विधान सबा की सीटों में अनुसोचित जाती और जन जाती की सीटों का रक्षन से संबन देता तो चलिए दोस्तों यह थे हुमारा संभीधान अब अंगले लेक्चर में बात करेंगे हम लोग लूसेंट के अंगले चेक्टर अंगले सब्जेक्ट के विबारे में ते